नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का Bankers Hub YouTube चैनल पर अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे Academy पर follow कर सकते हैं Academy Plus का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हैं तो Iconic या Plus कोई सभी सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं दोस्तों इसमें आप लोगों को अभी 20% का discount भी चल रहा है तो ये 20% का discount आप लोगों को मिल जाएगा अगर आप AL10 ये code लगा लेंगे चलिए तो start करते हैं पहला D.I. एक बार देखिए जल्दी से बनाने की कोशिश करिए मतलब पहले data समझो उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे चलिए उम्मीद करता हूँ data समझ लिए होंगे तो question मनाईए पहले question का answer दीजिए लिए करते हैं आगे नहीं आ रहा है, आवाज आ रही है कि नहीं दोस्तों एक बर बता दीजे, अजए में रहा है, उते हैं झाई दोस्तों आवार के में रहा है लंग। झाल झाल चलिए दोस्तों बी लिख रहे हैं कुछ लोग देखते हैं डी भी लिख रहे हैं देखिए दोस्तों इसमें सबसे पहले तो डेटा को समझते हैं तो यहां क्या बोला गया है पाई चाट शोज अपको किता दिया है मतलब इस पाई चाट का टोटल हमको वैल्यू बता दिया है कि कौन से स्टेट से कितने कितने स्टूडेंट्स हैं जो एक्जाम दे रहे हैं ठीक है अब इसके बाद आप लोगों को आगे गर्ल्स और बॉइस का भी रेशो दे दिया है मतलब जो भी हम यहां पर निकालेंगे आप question देखते हैं भी question में क्या है तो question में देखे क्या बोर है total number of boys writing exam in Kerala and Manipur total number of students writing exam in Kerala and Manipur तो Kerala और Manipur की अगर हम बात करें तो Kerala में 15% है, Manipur में 14% है ठीक है is approximately how much percent more or less than number of girls writing exam in Assam and Punjab together तो Assam और Punjab की girls निकालना है आपको तो ये दो जगा की आपको girls निकालना है और ये दो जगा की आपको boys निकालना है और फिर उसका percentage calculate करना है कैसे निकालेंगे दोस्तों, simple है, देखो ध्यान से सुनते जाईए भई 13,500 तो अगर मैं 13,500 का 15% निकालना चाहता हूँ तो 2,0 से percentage तो पहली कड़ गया तो मैं direct 135 into 15 करूँगा तो केरला के total आ जाएंगे, तो ऐसा कर सकते हैं 135 into 15 ये केरला के total आ गया, सेम चीज़ अगर मैं मनीपूर की बात करूँँ, तो मनीपूर में हम क्या कर सकते हैं, 135 into 14 कर सकते हैं तो ये total से divide करते हैं और जो निकालना है, उससे multiply करते हैं तो इस total को ratio के total से divide कर दो और जो निकालना है, हमको क्या निकालना है भई? हमको boys निकालना है, तो 4 से multiply कर दो सेम चीज़ यहाँ पर total को total से divide करते हैं और जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो हमको boys निकालना है तो 5 से multiply कर दो तो ये हमारे दोनों जगह के boys निकल कर आ जाएंगे अब girls अगर निकालना है तो girls के लिए भी same वही चीज प्रोसीजर बिल्कुल same रहेगा भई 135 इंटू 26 135 इंटू 17 फिर girls निकालना है तो क्या करोगे total को करेंगे तो इस total को अगर मैं total से divide करूँ तो यानि यह कितना 17 वाल है न यह तो यह divide हो जाएगा 17 और निकालना क्या हमको girls निकालना है तो 8 से multiply करते है तो बस अब इसको solve करना है आपको आपका answer आ जाएगा तो आपको more or less पूछा है more or less वैशाली जी और कितना direct करोगे इसके अलावा और क्या direct कर सकते हो हाँ तो cut तो करेंगी न भी cut तो आपको करना है न यह देखो 13 दुना 26 हो गया इधर 17 से 17 कट गया इधर 9 से काटेंगे तो 9 1 9 5 45 इधर भी 9 से काटेंगे तो 45 अब आप इसको multiply करके जो भी value आ रही है तो कितना percent जादा है वो आप निकाल सकते हो एक बार calculate करके बताओ 299 27 याने 2700 इतना ही आएगा यही आया है इसका calculate करके देखो भई मैं orally किया हूँ तो थोड़ा गलती हो सकती इसले बोर रहा हूँ 14 5 70 70 याने 13 500 1350 आयगा इसका पंद्रा होगा कहां पर पंद्रा होगा मैं कुछ गलत पढ़ लिया हूँ क्या रहा हूँ अच्छा ठीक है यह 45 नहीं होगा पंद्रा होगा यहां भी काटाओ 15 लिखो यहां 45 लिख दियाओ गलती से ठीक है तो इसको हटा देता हूँ 9 से काटे इसको तो 15 आएगा ठीक है यह गलती थी मेरी तो कितना हो जाएगा भी 15 चौक 60 60 और यह कितना हो जाएगा 60 15 चौक 60 60 को अगर 15 से डिवाइट करें 900 आना चाहिए अब सही है कि अभी भी गलत है सही है ना ठीक है यह वाला देखो 1350 सही है क्या 14, 5, 70, 70 और इसको करोगे तो 703, 1050 आएगा यह ठीक है यह भी गलती किया था मैं इस वाले को देखते हैं दोस्तों तो अब इस वाले को देखो कितना हो जाएगा भी यह 2 हो गया 135 इंटू 2 करेंगे तो 270, 270 इंटू 6 करेंगे तो 6, 2, 12, 6, 7, 42, 12, 42 यानि कि 16, 20 1620 आएगा चेक करते जाओ भाई मैं और ली कर रहा हूं गलतियां होती है और ली में लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि और ली कैलकुलेशन करना छोड़ दो इसी से स्पीड बढ़ती है एक्जाम में 135 इंटू 8 करना है तो 135 इंटू डबल करेंगे 270, 270 का 4 गुना यानि कि 7, 24, 28, 800 यानि 180 तो यह आगया अब आपको क्या करना है दोस्तों यह वाली वेल्यू यह वाली वेल्यू यह कितना जादा या कितना कम है आपसे पूछ रहा है मतलब 1950 दोनों को एड़ करोगे तो 1950 आ रह 2700 से कितना कम है हमको कम दिख रहा है कितना कम दिख रहा है साड़े 700 कम दिख रहा है किस से 2700 से multiplied by 100 फिर से बता रहा हो जिनको नहीं समझ में आया यह बॉइज है दोनों निकल गए भी बॉइज कहा के केरला और मनिपूर के थोड़ा कैलकुलेटिव है कि पी ओ लेवाल है तो यह 900 और 1050 जो निकले यह बॉइज निकले केरला और मनिपूर के तो यह दोनों बॉइज को पहले एड़ कर दो, टोटल बॉइज कितने हो गए 1950, उसके बाद हमने इन दोनों जग़ा कि गल्स निकाली, तो गल्स हमने निकाली 1080 और 1620, दोनों को एड़ करोगे तो हो ज दिख रहा है, 2700 से कम दिख रहा है, multiplied by 100, तो ये 2 0, ये 2 0 कटके, इसको divide करो, आपका answer आजाएगा, तो ये दोस्तो 2 की line में आएगा, यानि कि 27% less होना चाहिए, मेरे हिसाब से answer B, बिना काटे-पिटे, क्योंकि 27 into 3 करते हो, तो 27 into 3 करके 80 बनाता है, ये तो 810 से कम दिख रहा आपको 27.8, ये वाल, आपका answer बनेगा, चलते हैं, next question पर जल्दी बनाईए, थोड़ा calculated है दोस्तों, but calculation करेंगे, तभी आपकी speed बढ़ेगी exam के लिए, अगर पहले ही calculate कर ले, data को तो कैसा रहेगा, कर सकते हो अग्जदीप, लेकिन घर पे ये चीज़ मत करो, आप exam में करो ये चीज़ को कि पहले से पूरा data calculate कर रहे हो, क्यों इसका बीचे का reason बताता हूँ, आप घर पे बार-बार calculation करोगे न, अब आप बार-बार multiplication करोगे, बार-बार 135 से multiply करो, तो वो कही न कहीं दिमाग में रह जाता है, in future कभी भी आपको 135 से किसी को multiply करना होगा न, तो आपक इस दो में कर लो, पर आठ में आप हर question में अलग-अलग data निकाला करो, करे सकती होगे अपक कर वो यूरा, कर सकती है ऑलग-पक होगे, तो रे अपको पर आपके सही पल даль्वाद़ चलिए, तो काफी लोगों के answer आ रहे हैं, देखते हैं, इसको solve करते हैं, तो यहाँ क्या बोर रहा है, find the ratio of number of boys writing exam in Delhi to the total number of student writing exam in Delhi and Kerala together, तो भई, यहाँ पर देखो number of boys writing exam in Delhi, तो Delhi का अगर आपको boys निकालना है, तो कैसे निकालोगे भई? वही चीज़ करेंगे, 135 into 28, तो यह तो दिल्ली के total आ गए, अब total को total से divide करते हैं, तो 7 से divide कर लो, जो निकालना है उससे multiply करते हैं, तो boys से multiply कर लो, तो boys निकल जाएंगे, तो आपको बोला है कि दिल्ली के boys का ratio किसके साथ निकालना है, इसका ratio निकालना था, total number of student writing exam in Delhi and Kerala together, तो Delhi और Kerala, दोनों का मिला कर देखो भई, कितना दिख रहे हैं, 28 और 15, तो 28 और 15 मिला कर कितना percent हो गया भी, 30, 40, 45 में दोखम याने 43, तो 135 इंटू 43, यही आएगा, यह total आगया, तो solve करने की जरुवत नहीं है, अब इसको आपको क्या करना है, आप बस सीधा इसको काट दो, यह 7 चोग, 28 हो गया, 135 से 35 कट गया, 4 तिया 12, तो 12 और 43 यह आपका answer, 12 और 43 यह आपका answer, उमीद करता हूँ दोस्तों समझ में आया होगा, सभी का same answer आया होगा, 12 is to 43, next question, जल्दी इसको बनाईए, करopardy वा प्रतों समझ करू होगा, सर आप 135 क्यों ले रहे हो वो direct भी तो हो गया शालू जी देखिए ये आप समझ सकते हो लेकिन वो student जो एकदम नया है जो beginner है उसको नहीं समझ में आता ना तो वो क्या है जब मैं 4 बार 135-135 लिखके उसको कार्ड दूँगा तो उसको खुदी समझ में आ जाएगी ये चीज की यार 135 तो बार-बार कड जा रहा है तो उससे उसको याद हो जाएगा कि भी जब भी ऐसा कुछ रहता है तो direct कड जाता है झाल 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 प्रश्चन तो उम्मीद करता हूँ पढ़ लिया होगा आप लोगोंने तो जिन्होंने पढ़ लिया बनाई है और जिनका बन गया है वो ये नेक्स्ट करता है प्रश्चन को बनाई है फिर मैं दोनों एक साथ एक्स्प्लेइन करूंगा झाल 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 झाल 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 पीटू ट्यूब जी ये चैनल मेरा नहीं है ये अनकैडमी का चैनल है और दूसरी बात जितना यूट्यूब से निकलता नहीं उससे चार गुना जादा तो मेरे एमपलॉईस की सेलरी है खैर ये सब चीजे आपको मैं समझाना नहीं चाहूंगा क्योंकि आप समझोगे नहीं करते हैं हो गया सॉल चल ये दोस्तों तो पिछले question में काफी सारे students पहले तो मुझे ये बता कितने लोग हैं इस question को नहीं बनाए या छोड़ दिये या नहीं बना जल्दी से no लिख दो एक बार जिन्होंने ये question नहीं बनाया नहीं solve हुआ एक बार no लिख दीजे जल्दी से आप से क्या पुचा है? तो देखिए simple सी चीज़ है दोस्तो अगर आपको यहाँ पर difference निकालना है तो आपको यह पता होना चाहिए कहाँ पर boys निकाल देंगे तो पता चल जाएगा तो जहाँ जहाँ पर girls ज्यादा है पहले तो वह अले को data को हम निकाल लेते हैं तो केरला में है तो भी केरला 15 divided by 9 उसके बाद आप देखो और कहाँ पर girls ज्यादा है तो और girls ज्यादा दिखरी दिल्ली में तो दिल्ली में कितना है भी 28 divided by 7 और girls कहां पर ज़्यादा दिख रही है पंजाब में नहीं है यहां भी नहीं है बस तो बाकी की यह जो तीन जगा दिख रहा है हमको यहां पर boys ज़्यादा है ठीक है अब boys देखो बाई कितने कितने ज़्यादा है तो मनिपूर में अगर देखें तो 14 divided by 9 इसके अलावा अगर आसाम की बात करें तो आसाम में कितना दिख रहा है आपको आसाम में दिख रहा है 6 6 12 13 है ना तो आसाम का 26 divided by 13 और पंजाब की अगर बात करें तो पंजाब का कितना दिख रहा है 17 divided by 17 तो इसमें boys ज़्यादा है इसमें girls ज़्यादा है जल्दी बताओ, क्या करना है अब, क्या करेंगे अब जल्दी से बताईए, जो कट रहा है उसको काट देते हैं, तेरा से ये दो हो गया, सत्रा से ये एक हो गया, साथ से ये चार हो गया, इसको और काट देते हैं, छोटा कर देते हैं, ये तीन हो गया, ये पांच हो गया, ये तो कटेगा नहीं, इसको छोड़ देते हैं, मैं तो 135 से किया, 135 भी लगा लेंगे, उसमें कौन सी बड़ी बात है, अब देखा, अगर मैं इन दुनों को एड़ करना चाहूँ, और ये तीन को एड़ करना चाहूँ, तो क्या करेंगे, बड़ा सिंपल है भी, देखो, 3 है, LCM ले ले लेते हैं, 3, ये तो वैसा का वैसी ही रहेगा, 4, 3, 12 हो जाएगा ये, मतलब टोटल अगर हम बोले तो कितना हो गया, 12, 5, 17, बटा 3 होगा ये, 17 by 3 होगा, हाँ या ना, जल्दी बताइए, फटा-फट बस बताते जाओ, हाँ या ना, होगा या नहीं होगा, आंसर कैसे आएगा, कब आएगा, कितनी देर में आएगा, वो सब चीज़े बाद में पता चल जाएंगे, अब यहाँ पर देखो, अगर इनको सबको एड करना है तो हम क्या करेंगे भी, LCM आग या 9, ये तो वैसा का वैसे ही रहेगा, 9 टोल आपका कितना हो गया भई, 10, 20, 30, 32, 41, 41, 41 बाइन, होगा, अब ये वैल्यू बड़ी है या ये वैल्यू बड़ी है ये value बड़ी है या ये value बड़ी है देखके बता सकते हो कि ने जो beginners है उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ जो एकदम beginner हैं अभी अभी start कियें उनको नहीं भी समझ में आए कोई दिक्कत नहीं है उनको समझाएंगे अलग से लेकिन जो पुराने students उनको तो पता चलना चीए बैदेखो 9 से अगर divide करो 9,4,36 याने लगबख 4 इसको 3 से अगर divide करोगे तो कितना हो जाता है भी 3,5,15 मतलब 5 तो मतलब ये value बड़ी है minus कर दो minus करेंगे तो LCM कितना आ जाएगा 9 आ जाएगा आएगा अब देखो ये तो 41 ही रहेगा क्योंकि 9 था तो ये 40 ही रहेगा ये 3 से 9 कैसे बनता है into 3 करके तो इसको भी into 3 कर दो याने 51 sorry तो 51 में 41 गया याने 10 by 9 ठीक टोटल पाईचाट कितने का था 3500 3500 का अगर मैं इतना परसेंट निकालना चाहूं तो 2 0 परसेंटेज से कर जाएगे 135 इंटू 10 by 9 15 इंटू 10 ये आपका आंसर कितने लोगों ने इस तरीके से बनाया था कितने लोगों ने इस तरीके से बनाया था इस question को एक बार यस लिख दीजे नो चलिए तो सिखाते हैं दोस्तों इस technique को सिखिए technique क्या है यार ये simple सी चीज है हमने पूरा काम जो भी किया है न वो हमने सिर्फ और सिर्फ परसेंटेज और रेशो में किया है देखो करना क्या है आप सबसे पहले तो ये समझो कि 13500 का ये चार्ट है भूल लो 13500 हमको नहीं पता कितने का चार्ट है हमको सिर्फ दिख रहा है percentage और ratio तो हम क्या करेंगे percentage और ratio में पहले निकाल लेते है number of boys और number of girls का difference कहां girls ज्यादा है कहां boys ज्यादा है पहले हम ये निकाल लेते है ठीक है तो अब ध्यान से सुनते जाईए अगर मैं केरला की बात करूँ तो यह देखो यहां पर girls ज्यादा दिख रही girls पांच है और boys चार है तो यहां girls ज्यादा है ना यहां के अगर मैं बात करूँ तो यहां boys ज्यादा है यहां के अगर बात करूँ तो girls ज्यादा है यहां boys ज्यादा है यहां भी boys ज्यादा है तो हम से तो difference पूछ रहा था तो हम direct difference निकालते हैं direct difference girls और boys का difference यहाँ निकालेंगे, यहाँ निकालेंगे, यहाँ निकालेंगे, यहाँ निकालेंगे, यहाँ निकालेंगे, यहाँ निकालेंगे, अब difference जो है भई, वो girls ज्यादा है तो भी difference बोल सकते हैं, और boys ज्यादा है तो भी difference बोल सकते हैं, तो अगर जहाँ पर girls ज्यादा तो यहाँ पर तो girls ज्यादा है, तो difference कितना है आपई, यहाँ पर अगर girls ज्यादा है, तो girls और boys का difference देखो, 10 और 5 में 5 का difference आया, जो कि girls ज्यादा है, 20 और 15 में भी 5 का difference आया, जो कि girls ज्यादा है, यह girls है, ठीक है ज्यादा, अब अगर boys की बात करते हैं, तो यह 10 है और यह 25 ह तो अब boys ज्यादा कितने हो रहे हैं भी ये देखो 10 और 25 में 15 boys ज्यादा दिख रहे हैं और यहां देखो 15 से 35 हैने 20 boys ज्यादा है तो ऐसे में अगर अब मैं ये boys को एक साथ total कर लो 20, 30, 35 और ये girls को भी total कर लो तो मुझे 25 overall difference मिला girls और boys का अब आप चाहो तो इनको total करके देख लो total करके देख लो भी 20, 30, 40, 50, 55 35, 25, 30, 40, 50, 60, 70, 80 अब माइनस करके देख लो भी boys कितने ज़्यादा दिख रहे हैं 55 से 25 ज़्यादा है है ना तो वही चीज है मैंने इसलिए example दिया आपको कि आप example से समझो उसमें समझने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत problem आएगी तो पहले इस example से समझो एक random कुछ भी numbers मैंने ले लिए इसका इससे कोई लेना देना नहीं यह सिर्फ example है कि अगर 10 girls है 5 boys है 20 girls है 15 boys है मतलब इन दोनों में girls ज़्यादा है तो इसको आप ऐसे girls और girls लिख लो girls ज़्यादा है और difference जो आ रहा था वो हमने निकाल लिया अब यहाँ पर देखो boys ज़्यादा है 10 girls 25 boys यानि इसमें boys ज़्यादा है इसमें भी boys ज़्यादा है तो यह दोनों में आप चाहो तो ऐसे boys और boys लिख लो फिर आप boys boys को add कर लो girls girls को add कर लो और दोनों का difference निकाल दो तो overall पूरा का पूरा difference आपका एक साथ आ जाता है तो वही चीज़ को हम यहाँ पर करेंगे इस question में तो वह कैसे करेंगे दोस्तो ratio का formula तो सबको पता ही है भी total को total से divide करते हैं निकालना है उससे multiply करते हैं तो केरला में देखो total 15 दिख रहा है केरला में total 15 दिख रहा है तो total को total से divide करते हैं तो 5,4,9 और जो निकालना है हमको क्या निकालना है हमको इन दोनों का difference निकालना है तो difference कितना है भी 5 और 4 का difference कितना होता है एक होता है, हमको एक निकालना है, हर जगा यही हो रहा है, देखो, चार और पाँच का डिफरेंस भी एक है, चार और तीन का डिफरेंस भी एक है, छे और साथ का डिफरेंस भी एक है, आठ और नौ का डिफरेंस भी एक है, तो अगर एक ही डिफरेंस है, तो multiply करने क्या ज़र तो जहां-जहां girls ज्यादा थी, यह girls वाला मैं section यहां पर बना देता हूं, boys वाला section यहां पर बना देते हैं, ठीक, तो जहां-जहां girls ज्यादा है, वो आप यहां पर लिकलो, तो केरला में girls ज्यादा थी, 15 divided by 9, निकल गए difference, अब दिल्ली में भी girls ज्यादा है, तो दिल्ली म अगर मालो ये दिल्ली में 5 क्या बोलते हैं दिल्ली में अगर 5 girls होते और 2 boys होते तो difference आपको 3 का दिखता तब आप 3 से ऐसे multiply करते बट यहां तो single single एक difference दिख रहा है तो करने की ज़रूरत नहीं है ठीक है ये 9 है नीचे कुछ नहीं है मतलब कि 9 LCM आ गया तो ये तो वैसा का वैसे ही रहेगा और इधर 1 था तो 9 4,36 वैसे इसको काट सकते थे छोटा कर सकते थे अब काट लो कोई दिक्कत नहीं है पहले काट के भी कर सकते थे तो इसको काट लोगे तो ये 3 हो गया ये 5 हो गया तो अब LCM निकाल लोगे तो ये 3 हो गया ये 5 का 5 ही रहेगा और 4,3,12 तो 12,5,17 by 3 ये गल्स निकल गई ठीक है गल्स का डिफरेंस निकल गई है जिसमें गल्स जादा है अब सेम चीज बॉइस के लिए करेंगे भई तो बॉइस के लिए देखते जाओ मनिपूर 14 divided by 9 14 divided by 9 प्लस उसके बद देखो कहां पर असाम में भी बॉइस जादा है मतलब की 26 divided by 13 प्लस एक और कौन सा बज़ गया पंजाब पंजाब में भी बॉइस जादा है तो पंजाब देखो भई कितना है 17 divided by 17 तो ये ये कट गया 1 आ गया ये कट गया 2 आ गया अब ये तो कटे गया नहीं तो इसमें LC हम ले ले लेते हैं ये 9 ये 14 प्लस अब देखो 9 दुना 18 9 एकम 9 ये कितना होगे 10, 20, 30, 32, 9, 41 41 by 9 तो ये निकल गया भी boys ये निकल गया girls अब ये दोनों में देख के आपको ऐसी पता चल रहे हैं कि ये value जादा है डिवाइट करके देख लो न भी 3 से एकर डिवाइट करोगे 3, 5 is a 15 15.66% एप्रोक्स इसको अगर देखें तो 9, 4, 36 मनलब साड़े 4 के एप्रोक्स तो साड़े 5 जो है वो साड़े 4 से जादा होता है तो इन दोनों का डिफरेंस कैसे निकलोगे भी अब ये सब को हटा दो ये सब की जरुवत नहीं है अब डिफरेंस कैसे निकलोगे देखो 17 by 3 माइनस 41 by 9 तो LCM लेना अगर आता है तो 9 LCM हो गया 41 वाला तो वैसे ही रहेगा 3 से 9 कैसे बनता है इंटू 3 करके तो इसको भी इंटू 3 कर दो 173 इंका 1 अब निकाल लो 10 by 9 आया अब एकदम last में आप 135 का ये था 13500 मतलब 135 क्योंकि 20% से कट जाएंगे 135 से आप इसको multiply कर दो तो 9 15 15 इंटू 10 150 आपका answer तो ये है दोस्तो method जिससे solve करना चाहिए अगर आप इसको value ले लेके निकाल निकाल के अगर करोगे तो आपको बहुत समय लग जाएगा अगर आपके पूरा data निकला हुआ है तो आप जल्दी कर सकते हो वरना अगर आप data से करोगे तो बहुत time लग जाएगा तो इस method की practice करिएगा थोड़ी सी next question दोस्तों उमीद करता हूँ बनाया होगा आप लोगों ने इसको भी explain कर देता हूँ तो इसमें क्या पूरा है the number of boys writing exam in Goa is 16.66% more than number of girls writing exam in Delhi ठीक है and the ratio of number of girls writing exam in Goa to boys writing exam in Assam is 4 is to 15 then find the total number of students writing exam in Goa तो भई आपको Goa का total निकालना है तो Goa का total निकालने के लिए Goa के boys Goa के girls आपको पता हूँ ने चाहिए कैसे निकालेंगे चलो देखते हैं आपको बोल रहा है number of boys writing exam in Goa is 16.66% more than number of girls writing exam in Delhi तो सबसे पहले तो डेली की girls निकालना पड़ेगा तो डेली की girls निकालने के लिए क्या करोगे भई टोटल को यह क्या आगया टोटल को टोटल से डिवाइड करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते है तो 28 डिवाइड बै 7 girls निकालना है याने 4 7 चौक 28 4 चौक 16 यह 16 आ गया अभी 135 को अगरा भूल जाओ अभी जरुवत नहीं है बाद में देखेंगे 16 आ गया अब उरा इससे कितना जादा है इससे कितना जादा है 16.66% जादा है 16.66% की fraction value कितनी होती है जल्दी बताइए 1 by 6 होती है 16.66 की fraction value कितनी होती है 1 by 6 होती है याद कर लो भी जिनको नहीं याद है तो आपको बोल रहा है 16 से 1 by 6 जादा भाई 1 by 6 जादा इसका मतलब क्या होता है 6 में 1 जादा तो 6 में 1 जादा मतलब कितना हो गया 7 by 6 हो गया न भी 6 में 1 जादा करोगे तो 7 by 6 हो गया पहले 6 था आप 7 होने वाला है 6 से divide करोगे 7 से multiply करोगे तो ये आपका आगया क्या अब चाहो तो यहाँ पर 135 आप लगा लो तो actual value आजाएगी अब चाहो तो आप 135 यहाँ पर लगा लो नहीं भी लगाओगे अभी तो जरुवत नहीं है लगा लो तो ये total exact value आपकी पता चल जाएगी कि number of boys जो है गोवा में वो कितने हैं तो यहाँ से आप total निकाल सकते हैं ठीक यह निकल गया अब दोस्तों अब क्या निकालना है हमको अब दिखते हैं आगे and the ratio of number of girls writing exam in Goa to boys writing exam in Assam तो भई boys आपको निकालने पड़ेंगे पहले कहां कि Assam के तो Assam के boys निकालते हैं Assam के boys कैसे निकालेंगे total को total से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो साथ दुना 14 ये आगए boys ठीक है ये boys आगए अब चाहो तो आप इसको 135 से multiply कर लो चाहो तो क्या करना ही पड़ेगा क्योंकि 15 ratio दिया हुआ है तो अगर यहाँ पर boys जो है वो 15 unit है फिर से ratio का काना लगेगा ये boys है ना कौन से boys? Assam के boys तो जो दिया है उसको उसी के ratio से divide करते है ये देखो यहाँ पर बोला है ना girls writing exam in Goa to boys writing exam in Assam तो boys writing exam in Assam कितना है? 15 है ना? और यहाँ पर हम निकाला boys writing exam in Assam तो अगर ये 15 unit है तो 4 unit कितना? ऐसे निकलेगा 15 से इसको काट ओगे 9 हो गया अब इसको multiply कर दो आपके boys पता चल जाएंगे इसको भी आप solve कर दो आपको girls पता चल जाएंगी तो आपको total निकालना है दोनों को total कर दो आपको answer आजाएगा कर दो भी कितना हो जाएगा ये 14 चौक 56 56 into 9 560 में 56 कम कर दो यानि 504 54 आ रहे हैंगे यवाला देखो एक बर और ये वाले को multiply करते हैं तो पहले इसको काट देते हैं तो काटेंगे तो कितना हो जाएगा भी 6 2, 12 नहीं 6 से तो नहीं कटेगा 3 से कट जाएगा 3, 2, 6 तो 2 से ही 8 हो जाएगा और 3 से इसको काटेंगे 4, 3, 12, 5, 3, 15 तो 45 45 इंटू पहले 8 कर लेते हैं 9, 36, 36 इंटू 7 तो 7, 3, 21, 6, 7, 42 21, 42, 25, 20 25, 20 और 504 4, 2, 0, 3 3, 0, 2, 4 3, 0, 2, 4 यह आपका आंसर तो उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा थोड़ा लेवल हाई है दोस्तों क्योंकि एक्जाम PO लेवल का है तो PO प्री लेवल में questions इस टाइप के देखने को मिल सकते हैं आपको जरूरी नहीं है कि इतना ही hard आएगा लेकिन आ सकता है, यह hard नहीं है एक तरीके से बोला जाए तो, calculated है थोड़ा सा hard नहीं है कुछ भी, हाँ यह घुमा फिरा के तो देता ही है, वो तो हमेशा सही रहा है IBPS का, कि IBPS हो चाहिए SBI हो घुमा फिरा के ही question आपको देगा चलिए, last question है दोस्तों, इस DI का इसको जल्दी से बना लीजे, फिर चलेंगे next DI पर प्हाँ दोस्तों, इस दोस्तों आपको झाल झाल के चली दोस्तों स्वाल हो गया होगा लगकर ते झाल स्टार्ट करें प्लिस के लिए आपको अने याओं पर कॉल करना पड़ेगा क्योंकि ये चीज उनके जो टीम है वही समालती है आपको एक रिसिप्ट आई होगी आपके मेल में इन्वाइस आया होगा उसी में आप रिप्लाई कर सकते है चलिए तो उमीद करता हूँ दोस्तों तो यहाँ पर बोल रहा है तो केरला और पंजाब का अगर हम देखे तो केरला 15% पंजाब 17% दोनों को एड़ करके आधा कर देते हैं भई 10, 20, 30, 32, 32 का आधा 16% तो दिल्ली और मनिपूर की अगर हम बात करें तो 28 और 14 तो 20, 30, 40, 42, 42 का आधा 21 तो यह आपको निकालना है 16 is what percent of 21 तो निकाल लो भई इसको देखो अगर 21 से आप इसको काटते हो तो कितने time जाएगा 5 times से थोड़ा कम तो 16, 85, 80, 80 से थोड़ा कम तो 80 से थोड़ा कम 76.2% यह आपका answer कैसे किया फिर बता रहो देखो 21 से इसको अगर काटोगे तो 105 होता तो 5 आता मतलब अगर यहाँ 105 लिखा होता तो यह ऐसे 5 time कटता पर अब यह 105 नहीं है न मतलब थोड़ा कम है थोड़ा कम है मतलब यह 5 से थोड़ा कम होगा तो 16, 85, 80 हो रहा है तो 80 से भी थोड़ा कम होना चाहिए तो 80 से थोड़ा कम में आपको एक option में क्या दिख रहा है 76 दिख रहा है यह आपका answer चलिए next di बनाते हैं दोस्तों इस data को देखिए जल्दी से इस data को जल्दी से देख लीजिए उसके बाद start करेंगे इसका पहला question चलिए तो उमीद करता हूँ data देख लीए होंगे पहला question बनाईए जल्दी से इसका answer दीजिए करेंगे झाल झाल 546 आंसर आ रहा है यहाँ पर काफी लोगों का चलिए देखते हैं दोस्तों सबसे फ़ले तो डेटा को समझते हैं कि डेटा में क्या बोल रहा है तो डेटा में आपको बोल रहा है आंसर दा question based on the information given below ठीक है दा line graph given below shows the percentage of males out of total participants and number of females who participated in six different games during the function in Gokul Dham Society यह question में शायद करवा चुका हूँ पहले तो Gokul Dham Society में percentage of males out of total participants आपको दिया हुआ है and number of females who participated in six different games ठीक है तो यह बड़ा simple सा question है simple सा question इसलिए है क्योंकि देखो अगर आपको पता है 28% जो है यह number of males है percentage of males है तो इसके अलावा बचा कितना 72 तो यह 72 क्या हो जाएगा 72% हो जाएगा female तो यह 216 72% है बस लेटा निकालना है समन में आया की नहीं सभी को फिर से बता रहा हूँ देखो अगर 81% male है बढ़ी कोई भी value खुद में 100% होती है उसमें से 81% male है तो बचे हुए 19% जो होंगे वो female होंगी तो female का number तो दिया हुआ है तो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं निकालना है उससे multiply करते हैं बस गाना लगाना है और गाना लगाना है और question solve समझ में आया क्या हो गया भई ऐसा क्या कर रहे हो comment के क्या देखना क्या है देखो यार मैं इसलिए ध्यान नहीं देता है ये सब चीजों में कि जो बच्चा पढ़ाई करने आ रहा है माबाप ने mobile खरीद के दिया laptop खरीद के दिया net लगवा के दिया या recharge करवा के दिया कि बच्चा पढ़ाई करेगा या कुछ अच्छी चीज करेगा और वहाँ पर भी अगर बच्चा गलत चीज कर रहा है तो इसमें गलती किसकी है उसकी खुद की है अब उसको अपने parents के बारे में मतलब इतना value ही नहीं है उसके दिमाग में अपने parents की value नहीं है कि भी मेरे माबाप मेरे लिए क्या सोच रहे है क्या कुछ अच्छा करेगा हमारा बच्चा बेटा हमारा बड़ा नाम करेगा और बच्चा यहाँ पर ऐसी सब हरकते करेगा बताओ अगर मैं यह बोलता हूँ यार उसके parents को अगर यह चीज पता चल गई in case इस चीज का अगर ऐसे recording या उसका message अगर उसके parents देख ली तो क्या बीतेगी उन पर तो यह सब हरकते करने से पहले अपने parents के बारे में सोचा करो यार main चीज यह है मैं यहाँ पर आपको बोल दूँ, block कर दूँ उससे मुझे कुछ नहीं मिलने वाला, ना आपको कुछ मिलने वाला है आप यहाँ से जाओगे, दूसरी जगा जाके कुछ करोगे पर अपनी values बनाओ आप एक अच्छे इंसान बनो यार लोग आपको याद रखें इस तरीके से याद कोई नहीं रखता आपको ब्लॉक करके लोग भूल जाएंगे तो अपनी पहचान बनाइए ताकि लोग याद रखें और कुछ ऐसा काम करिए कि माबाप का नाम रोशन हो यह सब चीज़े करके कुछ नहीं मिलता है कुछ भी नहीं मिलता आपको अभी बड़ी हसी आ रही है बड़ा आपको ऐसा लग रहा है कि मजाक चल रहा है मजाक नहीं चल रहा है आपको एक भाई के नाते में समझा रहा हूँ यह चीज़े कोई समझाता नहीं है तो आपको समझा रहा हूँ अगर आप समझ जाओ तो अच्छी बात है जिन्दगी आपकी जीवन आपका है भी आप आज समझोगे कल को कुछ अच्छा करोगे आज नहीं समझोगे आठ साल बाद, दस साल बाद खुद को कोसरे होगे कि यार क्या कर रहा हूं काश मैं उस समय कुछ कर लिया होता अभी सुधर जाओ बाकी आपकी चोईस है भी नहीं सुधर मेरा क्या जाना है, मेरा कुछ नहीं जाना है आपका लाइफ बरबाद होगा मेरा क्या है चलिए तो बनाते हैं दोस्तों इस question को इसमें देखो क्या बोल रहा है if number of participants in table tennis is 30% more than total number of participants in tennis तो tennis के जितने भी participants हैं आपको बोल रहा है कि number of participants in table tennis जो होंगे वो 30% जादा होंगे 30% जादा होंगे मतलब भई ये पूरा आपमान के चलते हैं कि पूरा tennis जो है वो 100% है यहाँ पर लिख लेते हैं पूरा tennis जो है ये 100% है तो आपको बोल रहा है table tennis जो है participant is 6 to 7 अब इसमें table tennis में male और female का ratio आपको क्या बोल रहा है भई 6 to 7 मतलब हम बोल सकते है 60 और 70% ये भी मिला कर आपका 130 होता है न तो अगर इसको 6 और 7 के ratio में आप divide करोगे तो ये 60% ये 70% हो गया then find the number of male participant in table tennis तो आपको table tennis के male participant निकालने है मतलब आपको 60% निकालना है भई अगर ये 50% की value 455 है क्योंकि अगर male 50% है तो ये भी तो 50% होगा हमको क्या निकालना है हमको 60% निकालना है तो हम ये बोल सकते हैं कि भई ये total जो भी दिया है इसको 50 से divide करो 60 से multiply करो 455 divide by 50 multiplied by 60 00 कट गया 5 से काटोगे 91 6 से multiply करो 546 आपका answer समझ में आया ये 50% है तो ये भी 50% है तो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं और जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो बस गाना लगाना है answer आ जाएगा next question जाएगा जाएगाादायना है रोहिनी जीक समझ में नहीं आया और कितने लोगों को पिछला क्वेशन समझ में नहीं है। एक बार repeat लिग दीजीए। एक बार repeat लिग दो अगर ज्यादा लोग रहेंगे तो मैं एक बार repeat कर दूँगा। अगर कम लोग रहेंगे तो आप लोग उसको back करके फिर से देख लीजेगा। काफी लोग है चलो देखो फिर से बता रहा हूँ पिछला question ये जिन बनाते रही है इसको जो भी बना रहे है इसमें देखो दोस्तो आप question को पढ़ो पहले if number of participant in table tennis is 30% more than total number of participant in tennis tennis में total कितने होंगे कोई भी value खुद में 100% होती है तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अगर tennis अपने आप में 100% है और आपको बोल रहे हैं कि table tennis में इससे 30% जादा है total participant तो 100% से 30% जादा मन्दब 130% हो गया अब इसमें male और female का आपको ratio दे दिया है 6 is to 7 का दे दिया है तो जब आप 130% को 6 और 7 के ratio में divide करोगे तो 60% और 70% आजाएगा करके देख लीज़े इसको divide total को total से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो 60% 70% आजाएगा आप से पूछ रहे हैं कि table tennis के male कितने हैं यह देखो male दिख रहे हैं तो male कितने हैं यह आपको निकालना है यह आपको निकालना है अब एक गाना मैंने बताया हुआ है भाई आपको जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं लेकिन उससे पहले यह चीज़ समझिए कि अगर tennis में पूरे 100% लोग हैं जिसमें से 50% male हैं तो बाकी जो बजगे वो 50% female होंगी तो यह 455 जो दिया हुआ है 455 यह 50% होगा भई क्योंकि 50% male हैं तो यह जो female का number दिया है यह भी तो 50% होगी रभी 50% male 50% female तो यह 50% अब गाना लगा दो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो 455 डिवाइड बाइ 50 multiply it by 60 00 कट गया 5 से इसको काटोगे तो 91 6 से multiply करोगे 6 कम 6, 9 6 54 यह 500 देखो इसमें क्या बोरा What is the difference between number of male participant in football and chess तो football और chess के male participant का आपको difference बताना है तो football के और chess के male participant का difference आपको बताना है फिर वही गाना लगेगा भई अगर 81% male है तो 19% female होंगी अगर 44% male है तो 56% female होंगी तो बस गाना लगा दो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं आएगा इतना 1620 जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं 8.32, 8.32, 32 याने की 3, 5, 2, 0 आएगा 3, 5, 2, 0 फिर से कर लेते हैं 8.32, 8.32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, 32, चीक है सही है ना? calculate कर लो भई एक बार तो यह आपका, मैं 0 ज़्यादा लगा दिया कि हाँ, 0 ज़्यादा लग गया है दोस्तों 352 होगा तो अब आपसे इन दोनों का difference पूछा है यह mail आ गए कहां के भई, football के यह mail आ गए कहां के, chess के अब दोनों का difference पूछा है आपसे तो 352 इसमें आप divide कर दो 8, 11 में 5 गिया, 6, 15 में 3 गिया, 12 12, 16 आपको answer कैसे किया कुछ समझ में नहीं आया, कैसे कर दे रहे हो भई ध्याल नहीं दे रहे हो क्या कैसे कर दे रहे हो या पूरा बता रहा हो, समझा रहा हो, फिर भी बोलते हो नहीं समझ में आया भई, आपको क्या बोला है, football के mail निकालना है, और chess के mail निकालना है, मैं अई दब simple तरीके से बताता हूँ, पहले एक बार लिखो, कितने लोग को नहीं समझ में आया है A to Z समझ में आजाएगा और वो तरीका है, flow chart बना के solve करना उस तरीके से तो definitely एकदम अच्छे से समझ में आजाएगा देखो दोस्तों, यहाँ पर यह football दिख रहा है ना football मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है? यहाँ पर यह chess दिख रहा है कोई भी value खुद में 100% होती है यह football पूरा अपने आप में 100% है chess भी अपने आप में पूरा 100% है ठीक है? यह अपने आप में 100% वो अपने आप में 100% उसका इससे कोई लेना देना नहीं है वो 100% उसका है, यह 100% इसका है ठीक? अब अगर हम बात करें 81% अगर male है, यहाँ दिया हुए ने देखो percentage of male 81% तो इसमें दो लोग है भई, male है और female है तो male अगर 81% है तो female कितनी percent हो जाएंगे? 19% होंगी? इसमे देखो chess में chess में अगर male 44% है तो female 56% होंगी? ठीक? अब दोस्तों यहाँ पर देखो number of female भी बता दिया है कि female कितनी 380, यहाँ पर 380 female बता दिया है और यहाँ पर कितनी female है, 448 तो आपको इस males निकालना है, यहाँ के और यहाँ के तो गाना क्या बताया था मैंने, जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते है जो निकालना है उससे multiply करते है तो यह 380 को अगर 19 से आप divide करोगे 19, 2, 38 होता है और 0, यानि 20 जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते है तो 380 को जब आप 19 से divide करोगे आएगा 20 जो निकालना है उससे multiply करते है तो 81 को अगर मैं 20 से multiply करो तो पहले 81 को 2 से multiply करो कितना हो जाएगा 162 और जो 20 का 0 था उसको लगा तो यह आगया तो यह males पता चल गया सेम चीज यहाँ females निकालने करें फिर वही गाना जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते है तो भाई यह देखो 6 से यह 8, 6, 48 होता है 8, 6, 48 होता है मतलब यह 8 से divide हो रहा है अगर आप 4, 48 को 56 से divide करोगे तो 8 times में यह divide हो रहा है तो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते है तो कितना यह 8 अब जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो 44 को आप 8 से multiply कर दो तो कितना हो जाएगा भी 8, 4, 32 याने 320 फिर 8, 4, 32 याने 320 में आप 32 add कर लो तो कितना हो जाएगा 352 तो यहां के भी mail आगे अब आप से ये दोनों mail का difference पूछा था तो 1620 में आप 352 को माइनस कर दो 8, 6, 12 12, 16 आपका आना सर अब देखिए यहां पर क्या बोले है what is the average number of mail participants in tennis, hockey and badminton तो tennis, hockey और badminton के आपको क्या निकालना है average number of mail participants तो tennis और क्या बोले होकी और badminton तो tennis के तो आजाएंगे 455 और badminton के आजाएंगे 46 से इसको divide करेंगे तो 9 times 9 बंचे 45, 9.36 45 और 36 मतलब की कितना हो गया 486 और hockey की बात करेंगे तो 165 डिवाइड बाए 5 यानि की 3 33 से अगर 95 को multiply करेंगे तो 3300 3300 से थोड़ा कम 95 इंटू 33 9 या 27 285 285 3135 ये सब को add करो दोस्तों और 3 से divide कर दो इसको तो 3 से ऐसी डिवाइड कर लेते हैं 2, 6, 5, 11, 8, 5, 13, 14, 9, 3 से डिवाइड करो दो 3, 3, 3, 3, 3, 3, 1, 3 इसमें आड कर दो 1, 3, 5, 8, something, something 1, 3, 5, 8 ये वाला आपका आंसर बनेगा इसमें कुछ करना नहीं था दोस्तों बस ये जो values निकालना था तीनों को और तीनों को 3 से मतब add करने के बाद 3 से divide कर देना था तो इसमें कुछ समझाने वाली चीज नहीं है इसको आप लोगों बना सकते हैं easily What is the ratio of number of female who participated in football and chess together? female who participated in cricket and badminton together तो डाइरेक्ट गयार एड़ करना है रेशो निकालना है देखो क्या बले what is the ratio of number of female who participating in football and chess तो football की female और chess की female तो यह दोनों को आपको add करना है तो भी total कितना हो जाएगा 448, 828 ठीक है और क्या बोल रहा है female who participated in cricket and badminton तो cricket और badminton यानि 414 को इसमें add करना है तो 456, 630 तो यह इसका निकालना है आपको 414, 315 अब यह किस से कटेगा और 448, 9, 9, 3 से कट जाएगा 3, 1, 3, 3, 3, 9, 8, 8, 24, 3, 0, 5, 8, 9, 12 यह कट जाएगा फिर से 3, 3, 3, 9, 5, 3, 15, 4, 3, 12, 6, 3, 8, 14, 35 यह आपका अंसर आप डारेक्ट 9 से भी काट सकते थे इसको इसको डारेक्ट 9 से भी काट सकते थे आप यह देखो 800, 826 और 630 है तो 9, 7, 63, 9 से इसको काट ते 9, 9, 81, 9, 12, 18, फिर इसको आप 46 कर दो और इसको 35 कर दो तो यह डारेक्ट आ जाता चलो, खतम करेंगे दोस्तों अब बस होगी आज के लिए काफी इतना वैसे DI तो और है लेकिन मैं थक गया slow-slow पढ़ा बढ़ा की इतना slow पढ़ा लिका आदत नहीं है पर नए student से बोलके चलो ठीक है थोड़ा slow-slow ही करेंगे next अप करेंगे है अपन कल कोशिश करते हैं कल या Wednesday को कर लेंगे सुमिद जी मैं एक साथ ही डलवा दूँगा पूरा मेंस का PDF उसमें कल ही Wednesday है क्या बात कर रहे है कल Wednesday है हाँ तो कल कर लेंगे कल साथे दस बजे से करेंगे लेकिन टाइमिंग कल साथे दस बजे रहेगी निव एडिटोरियल ठीक आज डलवाते हैं नमर ओफ पार्टिसिपेंट्स इन होकी होकी में जितने भी पार्टिसिपेंट हैं is how much percent more or less than number of participants in cricket तो cricket वाले से वो कितने कम या जादा हैं तो 72 से इसको डिवाइड करोगे 38 से 300 हो गया ना होकी वाले का अगर निकालेंगे हम तो कितना हो जाएगा 33 तो 33 जो है 300 नमर ओफ पार्टिसिपेंट्स इन होकी इस how much percent more or less 3000 जादा है 300 से जादा है 1000 परसेंट आंसर देखें यहाँ पर क्या बोल रहा है graph shows the number of person using iPhone in five different states in January तो graph में पाँच लोगों के बारे में बताया है पाँच different states में कितने लोग iPhone यूज करते हैं उसका data आप लोगों को यहाँ पर दिया हुआ है अब बोराद the number of male using iPhone in Manipur iPhone जो Manipur में यूज करते हैं तो कितने लोग है भी यह देखो यह 100-100 का gap दिख रहा है यह 3000 है यह 3500 है बीच में 5 gap है मतलब यह 100-100 की gap है total ठीक तो अगर बोल रहा है मनipur में iPhone यूज करने वाले लोग तो कितने हो गए भी यह देखो 3000 से 200 जादा याने 3200 हो गए is 1728 तो बोराद the number of male using iPhone in Manipur is 1728 तो 3200 टोटल है मनिपur में जिसमें से male कितने है 1728 तो female कितनी हो जाएगी माइनस करके निकाल सकते है माइनस करके निकाल सकते है उसके बाद क्या बोल रहा है and the number of kids using iPhone in Manipur is 152 अच्छा यहाँ पर kids भी है तो kids कितने है भई 152 kids है find the number of female using iPhone in Manipur तो भई सिंपल सी बात है 1728 152 दोनों को add कर दो और 3200 में माइनस कर दो आपका answer आ जाएगा तो यह तो SBI clerk level का लग रहा है तो दोनों को add कर देते हैं भई 152 इसमें add करोगे तो 1880 इसको आप 3200 में माइनस कर दो तो अगर 3200 में 1880 को माइनस करेंगे तो 31 में 18 गया 12 और 13 तेरा सो बीस आपका answer बनेगा सिंपल था हलवा एक्दम next question चलिए इसको बनाई है यह है PO level घुमा फिर आके देने वाला question 325 भी है ना कहां है 325 चार 25 है उसके अगले पेज में यहाँ पर फिर 525 है फिर यहाँ पर 625 है तो कितने बार लोगे भई उसको वो पेज नंबर है कैसे कर दे रहे हो लुक्जा ay कितने हमा आके Hay कितने है कितने हमा चारा प्रूघ कर दे वां झाल झाल solve हो जाए तो answer लिखिएगा 198 लिखाया है शिवांगी जी ने झाल झाल चले 198 काफी सारे लोगों का आ रहा है answer तो देखते हैं यहाँ पर करना क्या था question में बोल रहा 65% of the person using iPhone in Bihar is above 90 years तो भई बिहार में सबसे पहले तो देखो कितने लोग दिख रहे हैं आपको 2400 लोग दिख रहे हैं ठीक है तो टोटल 2400 लोग हैं बिहार में इसमें से 65% लोग जो हैं यह above 90 वाले हैं मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं 80 to 90 80 year to 90 year फिर से पढ़के देखो कि तो समझ में आ जाएगा कि यही बोल रहा था 80 से उपर वाले 90 से नीचे वाले पढ़के देखो and the number of person using iPhone who are above 80 year 80 से उपर होने चाहिए but below 90 लेकि 90 से नीचे होने चाहिए मतलब 80 और 90 के बीच वाले वही हमने लिख दिया 80 और 90 के बीच वाले वो कितने हैं 20% है 20% किसका 20% of the person using iPhone who are above 90 year मतलब 90 year के उपर वाले जितने भी लोग है इसका 20% यह लोग है तो इसका 20% कितना हो जाएगा भी? 15% का 20% कितना होता है? 13% 6.5, 6.5 इसका 10% 6.5 है तो 6.5 अगर 10% है तो 20% 13 तो यह 13% यहाँ पर आगे अब उसके होग क्या बोल रहा है? If the ratio of number of male to female using iPhone who are below 80 year old in Bihar is 3 is to 5 then find the number of male using iPhone in Bihar who are below 80 years तो भी देखो अब हमको 80-90 वाले मिल गए, 90-से उपर वाले मिल गए तो बाकी जो बच गए वो 80-से नीचे वाले होंगे तो देखते हैं कितने भी 80-से नीचे वाले तो 65% above 90 year वाले है 80-90 साल वाले 13% लोग हैं तो बाकी के जो भी बच गए, कितने बचे भई, 22% बचे ये होंगे below 80 वाले ये below 80 वाले होंगे 22% लोग तो अब आप क्या करोगे 2400 का 22% निकाल लो, कैसे निकालेंगे भई 24 into 20 तो ये आपका below 80 years वाले आगए पूरे अब इसमें ratio क्या दिया हुआ है आपको number of male to female तो male female का 3 is to 5 का ratio दिया हुआ है 3 is to 5 का male female का ratio दिया हुआ है तो क्या करते हैं भई, total को total से divide करते हैं और जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो हमको निकालना क्या था? find the number of male, हमको male निकालना है तो जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो यह आगया आपका answer 8 तिया 24, 3 तिया 9, 9 दुना 18 एक carry, 9 दुना 18 और एक 19 198 यह आपका answer थे उमीद करता हूँ समझ में आया होगा फिर से एक बार फटड़ फट repeat कर देता हूँ बही आपको बोल रहा है कि total बिहार में जितने भी लोग हैं तो 2400 लोग हैं हमने यहां से देख लिया उसमें बोरा 65% लोग जो हैं वो 90 years के above है 90 साल से उपर वाले हैं 65% लोग अब बोरा 80 से लेकर 90 साल वाले जो लोग हैं वो इस का 20% है तो इसका 20% 13% होता है तो अभी तक 65 और 13 मिलाकर 78 हो गया कोई भी value खुद में 100% होती है अगर ये दोनों मिलाकर 78 हो चुका है तो बचा कितना 22 तो वो 80 के नीचे वाले हो जाएंगे 22% अब पूरा add करोगे तो 100 हो रहा है मतला बिल्कुल perfect है तो ये 22% हमको पहले निकालना था क्योंकि हमको below 80 वाले ही चाहिए तो 22% अगर आप 24 होकर निकालोगे तो कैसे निकालोगे 24 into 22 करके तो ये total आ गया अब ratio दिया है male female का तो हम क्या करते हैं गाना लगाते है total को total से divide करते है तो इस total को इन दोनों के total से हमने divide कर दिया जो निकालना है हमको male निकालना था तो 3 से multiply कर दिया अगर female निकालना होता तो 5 से multiply करते है उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा चलिए next question इसका answer दीजिए जल्दी से झालना होता है झालना होता है झालना होता है चलिए बारा स्वस्थी answer दे रहें काफी सारे लोग देखें क्या बोल रहे हैं पर the ratio of the number of male to female using iPhone in all the states together is 3 is to 2 सब states में मिलाकर male female का जो रेशो है वो 3 is to 2 का है find the average number of female using iPhone in all the states together तो आपको पूरे states का female का average निकालना है तो क्या करेंगे बई सब को add कर लेते हैं तो यहाँ पर देखो कितना हो गया आपका 3600 ठीक है एक मेड़ दोस्तो कॉल आ रहा है एक सेकंड निलिश तो यहाँ पर देखिए दोस्तों यह आपको 3600 दिक गया इस वाले को देखो तो यह वाला आपका 3200 है इस वाले को अगर हम देखें तो 45, 46, 47, 48, 48 हो गया यह इस वाले को देखो तो यह 2000 हो गया इस वाले को देखें तो यह 2400 हो गया तो इन सब को add कर लेते हैं अब इन सब को add करोगे तो कितना हो जाएग अभी 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 और 5, 14, 15, 16, 160 मतलब 1600 या 16000 लिख लो अब 16000 को अगर आप 1, 2, 3, 4, 5 से डिवाइड करते हो नहीं पहले तो आपको male-female निकालना है ना तो 16000 में पहले male-female निकाल लेते हैं तो male और female का ratio कितना दिया हुआ है 3 is to 2 का दिया हुआ है तो 3 is to 2 का अगर ratio दिया हुआ है तो सबसे पहले तो female निकालेंगे हम तो कैसे निकालेंगे बढ़ी तोटल को टोटल से डिवाइड करते हैं तो 16,000 को 5 से पहले डिवाइड कर लो जो निकालना है उससे मल्टिप्लाइ करते हैं तो 32 को जब आप 2 से मल्टिप्लाइ करोगे 6400 आ जाएगा अब इसका average निकालना है तो भई टोटल कितने state थे 1, 2, 3, 4, 5 तो इसको 5 से डिवाइड कर दो तो 1280 आपका answer बन जाएगा फिर से repeat कर देता हूँ एक बार फटा फट भई पहले तो सब का total निकाल लो ठीक है पूरा total जब हमने निकाला तो हमको पता चल गया कि total कितने लोग है total मिला कर सारे states में 16,000 लोग है अब 16,000 में male female का आपको ratio दे दिया है कितना भी 3 is to 2 का तो गाना लगाना है गाना लगाएंगे तो गाना कैसे लगता है भी total को total से divide करते हैं तो 16,000 को आप 5 से divide कर लो तो ये आ गया जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो हमको female निकालना है तो female 2 है तो 2 से इसको multiply कर लो female आ गई 64 अब इस female का total पांचो state मिला कर आपको क्या निकालना था average तो भी total कितने state है 5 state है तो 5 से इसको divide कर दो 1, 2, 8, 0 1280 आपका answer next question हम वखको दो स्सक्टल हम ऊपका स्दोपगा Spreальव झाल झाल चलिए A answer आ रहा है तो गोवा में total कितने लोग है भई? 3600 लोग है तो 3600 लोगों में male और female का आपको ratio दिया हुआ है कितना दिया हुआ है? 11 इस टु 7 का तो क्या करते है भई? total को total से divide करते है तो 3600 को आप 18 से divide कर लो 200 आ गया जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो ये 22 सो आ जाएगा और ये 14 सो आ जाएगा अब क्या बोरे, what is the difference between the number of male and female using iPhone in Goa तो ये direct निकालने की ज़रूद नहीं थी, आप direct कर सकते थे, कैसे direct कर सकते थे जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो आप difference यहीं पर निकाल लो 11 और 7 का difference कितना होता है, 4 तो सीधा 200 को 4 से multiply करो, 800 आपका answer male निकालना है तो 11 से multiply करोगे, female निकालना है तो 7 से multiply करोगे difference निकालना है तो दोनों का difference देख लो 4 दिख रहा है उससे multiply करेंगे total निकालना है तो 11 और 7 हला कि total दिया है पर निकालना होगा अगर कभी ऐसा कोई case आता है तो 11 और 7 18 18 से multiply करोगे ठीक है जो निकालना है उससे multiply करते है next question आता है चलिए 260 अंसर आ रहा है काफी लोगों का देखते हैं तो भई प्रिविएस मन्थ की बात करें तो यह जैनवरी का डेटा है तो अगर यह जैनवरी का डेटा है तो आपको भोल रहा है कि फरवरी में 20% कोलकाता में बढ़ गया इंक्रीज हो गया तो कोलकाता में था कितना पहले 4800 था तो 4800 से यह 20% बढ़ गया मतलब 6 by 5 क्योंकि कोई भी वेल्यू खुद में 100% होती है 20% बढ़ गया मतलब 120% हो गया तो 120% यह होता है न भी तो 20 से काट होगे तो यह 6 हो गया यह 5 हो गया तो इससे लिए 6 by 5 कर दिया हमने तो 120% हो गया यह 20% बढ़ा दिया हमने इसमें अब आगे क्या वो रहा है एंड दे रेशो अब और एंड दे रेशो अफ नमबर अफ मेल तो फीमेल यूजिंग आइफोन इन कोलकाता इन फेबरी इस 5 इस तू 3 अब बोल रहा है कि इसमें जो मेल फीमेल का रेशो है वो 5 इस तू 3 का है तो find the number of female यूजिंग आइफोन इन कोलकाता इन फेबरी तो क्या करते है बई टोटल को टोटल से डिवाइड करते है जो निकालना है हमको female निकालना था उससे multiply करते है ठीक है 8 से काटेंगे इसको फिर 5 से काटेंगे इसको 6,3,18 into 120 इसको आप solve कर दो आपका answer आजाएगा 18 into 120 18 को आप पहले तो 100 से multiply करो तो 800 आ गया फिर 18 को आप 2 से multiply करो 18 दुना 36 तो याने 360 आप अब एड़ कर दो 0,6,8,3,11,1,2,1,6,0 सही है सर के गले में क्या है रुदराक्ष किमाल है और क्या है इसकी बात कर रहे हो गया माईक है नया पुराना वला खराब हो गया मै डर गया थे चीड़ा विड़ा तो नहीं आ गया चलिए तो ये आंसर नेक्स्ट जल्दी से एक बार देख लीजिए डेटा को अया हो ै येध राफ लीज़ाय बार हो हुआ आप पुरा जीज़ा हो अग शीज़ाब्स कर देख लीज़ाख meant building येटाना झाबस्ट और değer लीज़ाना थाव़ां मुआ येग highway उ़़ा हो येख लीज़ाबस्ट टो गया हो क्या है झाल झाल चलिए उम्मीद करता हूँ डेटा तो आप लोगोंने समझ लिया होगा पहले क्वेश्चिन का आंसर दीजिए फिर जल्दी से झाल झाल 54 आंसर दे रहे हैं काफी सारे लोग अब देखिए जिन से नहीं बना तो वो इधर ध्यान दीजे सबसे पहले तो दोस्तो इसमें समझो की बोल क्या रहा है तो बोल रहा है आंसर दे क्वेश्चिन बेज़ बेज वन दे इन्फरमेशन गिवन बिलो तो यह कल जैसा मेल फीमेल वाला बनाया थे यह उसी टाइप का है परसेंटेज आपको उसमें क्या कर दिया था भई परसेंटेज ओफ मेल दे दिया था और नमबर फीमेल दे दिया था तो यह बिलकुल सेम वैसा ही डियाई है बस मेल फीमेल की जगा वाइट और यल्लो रजगुला कर दिया है तो यहाँ पर देखो दोस्तों यह जो percentage दिया है यह percentage है यल्लो रजगुला का कोई भी value खुद में 100% होती है तो अगर यह 79 है तो यह 21 होगा अगर यह 64 है तो यह 36 होगा अगर यह 89 है तो यह 11 होगा अगर यह 68 है तो यह 32% होगा अगर यह 50% है तो यह भी 50% होगा तो बस इसके according आपको data निकालना था एकदम हलवा question चलिए बनाते हैं फटा फटा मंडे के दिन वाइट रजगुला जो खरीदता है चमन, रमन और कमल इन दे रेशो आठ साथ चै रस्पेक्टिवली find the number of वाइट रजगुला बॉर्ड बाय कमल तो मंडे के दिन वाइट रजगुला कितना है वही सबसे पहले तो आपको निकालना पड़ेगा तो number of वाइट रजगुला सोल्ड आपको दिया हुआ है मंडे की दिन 189 तो आपको बोल रहा है चमन, रमन और कमल C, R और K ये कितने रेशो में खरीद रहे हैं? 8, 7 और 6 रस्पेक्टिवली तो आपको बोल रहा है number of वाइट रजगुला बाट बाय कमल आपको कमल निकालना था तो बस गाना लगाना है गाना लगाना है टोटल को टोटल से डिवाइड करते हैं जो निकालना है उससे मल्टिप्लाए करते हैं तो 189 डिवाइड बाय 21 इन तीनों का टोटल और जो निकालना है हमको ये निकालना था इससे multiply करते है तो इससे अगर आप काटोगे तो यह 9 times जाता है 9 is the 54 यह आपका answer next question answer दीजिए फटा फट बनाते जाएए दोस्तों एक दम हलबा question है यह आगे बढ़ेंगे फिर next GI पर जाएंगे पुषपेंदर जी अभी तक तो नहीं हुआ है उस पर काम पूरा टाइम लगेगा पुआ है 2, 6, 8, 9, 5 answer दे रहे हैं कुछ लोग देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है इसको देखते हैं आपको पुरह प्राइज ऑफ इच वाइट रजगुला एच येलो रजगुला एच येलो रजगुला एच ट्वेंटी एच ट्वेंटी फाइफ तो वाइट और येलो वाले का प्राइस दे दिया है आपको वाइट वाले का 20 और इसमें कलर करने का 5 रुपए एक्ट्रा ले रहा है वो येलो कलर करने का 5 रुपए एक्ट्रा ले रहा है तो 25 रुपए अब आगे आपको क्या बोल रहा है भाई find the total revenue generated by the shopkeeper on Wednesday, तो Wednesday की दिन आपको निकालना है भी कि कितना revenue इसने generate किया होगा तो भई अगर ये 89% है तो ये 11% होगा तो हमको इसका number अगर निकालना है कैसे निकालेंगे जो दिया है गाना हमेशा लगता है, हर जगा लगता है उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आईगे, इसे भी ये गाने ही लगते हैं और कुछ नहीं लगता, और कोई concept नहीं होता percentage ratio में जो दिया है, उसको उसी के percentage से divide करते हैं और जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं और जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो यहां से यह कट जाएगा 11 times और इसको जब आप multiply करोगे तो यह आजाएगा आपका 979 979 ठीक तो 979 क्या है यह यलो वाले रजगुले है और वाइट वाले रजगुले कितने 121 है तो आप करना क्या है आपको वाइट वाले को आप 20 से multiply कर दो और यलो वाले को आप 25 से multiply कर दो फिर दोनों को add कर दो आपका answer आजाएगा तो यह कितना हो गया भई 2420 2420 इस वाले को multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा करो भई जल्दी से इसको multiply 979 को 25 से multiply करो और total करके बताओ तो इससे आपका answer आजाएगा 24475 और total बता दो फिर कितना आ रहा है 24475 है तो मतलब यह वाला आएगा फिर आपका answer 26895 ठीक है सभी का यही आ रहा है answer 26895 चलिए फिर next question पर चलते हैं दोस्तों next का answer दीजिए जल्दी से दीजिए भी हलवा question है if each रजगुला contains 20 gram of चाश्णी then find the total weight of चाश्णी used by shopkeeper on Wednesday वैंजडे का अब भी हमने total निकाला था Wednesday का data हमने अब भी total निकाला था वैंजडे का डेटा हमने अब भी total निकाला था निकाले थे ना देखो यह तो 121 है white वाले यह तो हमको पता है और यह 89 को 11 से multiply करके हमने निकाला था ना कितना आया था भी देखो पीछे चलते हैं तो यह देखो 979 आया था मतलब हम बोल सकते हैं कि यल्लो वाला जो है वो 979 है इनको add कर लो कितना हो जाएगा 1100 तो भई 1100 केजी में अगर 20-20 ग्राम के हिसाब से हम निकालेंगे तो 11 दुना 22 होता है 22 केजी आपका अंसर भई इसको आपको 20 ग्राम से multiply करना है ना तो 20 ग्राम हर उसमें 20 ग्राम है तो 20 ग्राम है मतलब आप इसको 2 से multiply कर दो यह 0 को हटा दो तो 11 दुना 22 यह 22 केजी आ गया 22 केजी चाश्ट नहीं था खुलबा पॉर्शन है तो ratio number of yellow रजगुला sold on Tuesday to that of Thursday निकालो है पॉर्शन हमें नहीं है अरे भाई एक केजी में 20 ग्राम है चाश्टनी तो 10 केजी में 200 ग्राम होगी तो 100 केजी में 2000 ग्राम होगी एक एक जीरो बढ़ाते जाओ देखो एक केजी में बीस ग्राम दस केजी में दो सो ग्राम सो केजी में दो हजार ग्राम अब दो हजार ग्राम का मतलब दो केजी होता है तो हम बो सकते हैं सो केजी में दो केजी तो अगर सो केजी में दो केजी तो इस 2 को भी 11 से multiply कर 12 kg तो 1100 kg रजगुला में 22 kg चाशनी थी चलिए तो यहाँ पर क्या बोल रहा है दोस्तो ratio of find the ratio of number of yellow रजगुला sold on Tuesday तो Tuesday का yellow वाला रजगुला कैसे निकालेंगे अगर यह 64 परसेंट है 64 तो यह 36 परसेंट होगा होगा ना तो 216 जो दिया है उसको उसी के परसेंटेज से divide करते हैं और जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो यह निकल गया यहाँ का यलो वाला रजगुला इसका ratio निकालना था किसके साथ ratio निकालना था Thursday के yellow वाला रजगुला के सांथ तो यहाँ पर देखें दोस्तों अगर यह 68% है तो यह 32% होगा अगर यह 68% है तो यह 32% होगा ठिक फिर वही गाना लगाओ जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते है और जो निकालना है उससे multiply करते है बस यह आपका ratio निकल जाएगा इसको card pit के निकाल दो भई आप card pit के इसको बराबर कर दो अच्छा यह वाली value ऐसे उपर जाती है तो पलट जाती है पता है न तो वैसा पलट के भी आप कर सकते हो आपकी choice है तो इसको पलट देते हैं यह देखो नीचे वाली value उपर जाएगी तो यह क्या हो जाएगा भई यह 32 और 68 जो है वो उपर की तरफ चला जाएगा ऐसा ठीक है और यह 688 जो है वो यहाँ पर आ जाएगा यह 688 जो है वो यहाँ पर आ जाएगा तो यह ऐसा हो जाएगा अब इसको solve कर लो तो 36 से काटेंगी यह 6 टाइम जाएगा और दो से काट लेते हैं इसको दी हो जाएगा 16 3,4,4 और कट रहा है कहा 16 दूना 32 चौब इस नहीं फिर 2 से काट लेते हैं एक साथ दो अभी भी नहीं काट रहा है अब 2 से काटेंगे तो 8 आठ और 6 चार अच्छा यह दो ध्यानीं गिया इसको काटेंगे 4 से एक और 6 एक और 7 तो बस यह आपका बन जाएगा आप आंसर 16 दूना 32, 16 तिया 48, 48 इंटू 4 48 इंटू 4, 192 यह वाला आपका आंसर बनेगा देख लो भई, सभी लोगं का सेम आंसर आ रहा है यूर मार्क्स इन RRB क्लर्क मेरे मार्क्स हैं 75.5 75.75 एप्रोक्स ऐसे कुछ मार्क्स आए है आउट और 80 चले आगे find the difference between number of yellow rasgullas sold by the shopkeeper on Monday and that on Friday तो इसमें yellow वाले rasgullas का आपको difference निकालना था Monday और Friday के आपको दिफ्रेंस आपको दिफ्रेंस निकालना था ठीक है तो Monday और Friday तो yellow वाला निकालना है तो देखो भई यहाँ पर तो आपको सीधा सीधा दिख रहे है कि 600 ही हो जाएगा yellow वाला इसका बस आपको निकालना है तो अगर यह 79 है तो यह 21 होगा मतलब यह 9 टाइम कटेगा तो जो दिया है उसको उसीध परसेंटे से डिवाइड करते है 9 जो निकालना है उससे मल्टिप्लाइ करते है तो 9 को इससे मल्टिप्लाइ करोगी तो कितना हो जागा 8 निम 72 720 में 9 कम कर दो याने 711 तो 600 इसमें वाइनस करोगे तो 111 आपका आंसर सही है दोस्तों इस क्वेशन को स्टार्ट करने से पहले एक इन्फोर्मिशन आप सभी के लिए कि डेली मीटप होने वाला है दोस्तों इस 16 तरीक को इस 16 सेप्टेंबर को 16 सेप्टेंबर को डेली मीटप होने वाला है तो बैंकिंग केटिगरी से मैं कपिल सर और निमीशा मैं आने वाले हैं तो आप लोग अगर मिलना चाहते हैं, अपने educators से और कुछ doubts अगर पूछना चाहते हैं, तो ये meet-up होगा शाम 4 बजे से, शाह auditorium ऐसा करके कुछ नाम है, हाला कि उस सब का detail आप लोगों को मिल जाएगा, तो Delhi में है ये, जो भी आना चाहते हैं, आसपास के जो भी area के students हैं आना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप 16th of September को आईए वहाँ पर, limited हमने seats रखी हुई है, 1000 seats हैं, जो कि बहुत जादा ही है, 1000 seats बहुत जादा है, लेकिन उसके लिए आपको अपनी seat book करनी होगी, जो कि free है, आपको अलग से कोई charge वार्ज देने की जरूरत नहीं है, एक Google form है, बस उस form को आपको fill कर देना तो आपकी seat फिल, आपकी seat जो है, वो book हो जाएगी, तो आप इस 16 September का जो meet up है, उसके लिए अगर आ रहे हैं, तो जरूर चार बजे, शाम को चार बजे, चार बजे से होगा, साथ आट बजे तक, ठीक, चलो, question बनाईएं जल्दी से, अच्छा, Unacademy Plus पर 20% का discount चल रहा है, और मेरे 3 courses आने वाले हैं, AL10 ये code लगा लिजेगा दोस्तों, आपको 20% का discount मिल जाएगा, 3 courses मेरे कौन-कौन से हैं, एक तो Prelims Reasoning का course स्टार्ट हो रहा है, 15 तरिक से, एक Mains Reasoning का course स्टार्ट हो रहा है, 22 September से, और एक Mains D.I. का course स्टार्ट हो रहा है, 19 September से, तो ये 3 courses मेरे स्टार्ट हो रहे हैं, अभी back to back, उमीद करता हूँ, ये data समझ गया होगे, चले, पहले question का answer दीजिए, झ्यार्ट प्रमोगगई झाल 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 चलिए, स्टार्ट करते हैं, पैन कहां गया है, कुल पैन चुरा लिए अमरा, चलिए, मिल गया, पैन, स्टार्ट करते हैं, पहले इसका डेटा समझते हैं, तो डेटा में क्या बोल रहा है यहाँ पर, डेटा में बोल रहा है, गिवन लाइंगरा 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 रह तोटल नम्बर आफश लोड शोड नहीं है आपको यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर आपको क्या बोल रहा है नहीं नम्बर आफशोड दिया है और यह टोटल कितना 860 है बुला है मेरे खाल से कितना 860, तो अगर इसकी value 860 है तो आप यह सब values निकाल सकते हो, पूरा जो x, x दिख रहा है क्या करना है, simple सी चीज है, यह सब को add कर दो, मिला कर 860 आना चाहिए add करते हैं भई तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 20, 30 40, 50, 60, 70 75 75 और 85 86 86, तो 8, 6, x is equals to 860 होना चाहिए 86 से इसको काटोगे तो 10 आ गया x की value अब अगर x की value 10 आ गई, तो आपको पता चल गए अभी यह 24, यह 240 हो जाएगा यह 110 हो जाएगा, यह 180 हो जाएगा 130 हो जाएगा, यह 200 हो जाएगा और उसके बाद का पूरा question बस बिलकुल जैसे आप इछला question किये थे वैसे ही है, नहीं थोड़ा सा different है, percentage by which number of packets of detergent sold is less than number of soap sold ठीक है, तो कितना percent कम है यह आपको यहाँ पर बताया गया है तो भी सबका data दो हमारे पास आ गया क्योंकि x की value 10 आ चुकी है, यहाँ पर लिख लेते हैं x is equal to 10 कितने लोगों से नहीं बना पहला question जल्दी से एक बार no लिख दीजिए फटा-फट ताकि मुझे समझ में आए कि कितने students हैं जो नहीं बना पाए इस question को जल्दी से एक बार no लिख दीजिए फटा-फट और जो भी no लिख रहे हैं यह x वाला तो समझ में आ गया होगा क्योंकि आपको क्या है number of sop sop total बता दिया 860 है और यहाँ पर x x में उनकी values दे दिया है मतलब सबको add करके 860 आना चाहिए तो simply सबको add कर दो is equals to में 860 रख दो और equation solve कर दो 86 से 860 कर जाएगा 10 आ जाएगा x की value 10 आ भी अब देखों यहाँ पर क्या बोले find the difference between number of soaps sold by c तो number of soaps sold by c and number of packets of detergent sold by a और a के packet of detergent आपको निकालना है तो भाई c के soap कितने 180 यह c के soap निकल गए अब a के detergent निकालना है तो क्या करोगी भी पहले तो a का यह निकालोगे 240 यह soap है अब boral detergent 20% कम है इससे 20% कम है तो इससे 20% कम मतलब इसका 20% कितना होता है 48 उस 48 को इसमें minus कर दो 192 तो दोनों का difference आपका कितना आ रहा है एकदम लूल question था समझने की जरूरत थी बस और कुछ नहीं करना था चले next झालोगे की जरूरत रहा है एक सोबासट आंसर दे रहे हैं कुछ लोग देखे क्या बोरा find the sum of number of soaps sold by b तो b के soaps कितने है भई b के soaps है 110 and the number of packet of detergent sold by d तो d के detergent कैसे निकालोगे भई पहले तो यह देखो 13x याने की 130 अब 130 अगर यह है तो आपको बोरा 60% कम 60% कम क्या होगा detergent होगा तो 60% कम मतलग 70-80 इसमें कम कर दो 70-80 इसमें कम करोगे तो 52 इन दोनों क्याट करोगे तो 162 आपका अंसर next 162 आपका का तो 172 आपका प्तिशों करोगे तो 80 इसमें कम प stakeholder ça encolo 163 आपका की 1 आपका क्या दो 161LY आपका 162 आपका 162 आपका देखें क्या पूर है अबर दर नंबर ओफ पेकेट और डिटर्जेंट सोल्ड बाई A तो A के डिटर्जेंट अगर आपको निकालने है तो 240 में 20% कम किये थे हम तो आया था ना 192 डिटर्जेंट का Is how much percent more or less than number of soap सोल्ड बाई E तो E के soap कितने है भी E के soap है 200 तो यह 200 से यह 192 कितना कम है आठ कम है 200 से कम है multiplied by 100 2 0 2 0 कट गया 2 से कटो 4 4 आपका percent आगया कर तो आपैंगानिे कर दिक है कै करहा? स्भंटने है ऐसकासे क्पाउड़ ग्रस यह जिर देया गाभाफे कितने हैं यह कितना को अवाड़िदा आपकापश conserve, क्रांपन थे क्ढ़गा, च Cave जिक हुआ है find the total number of soaps and packets of detergent sold by B and D total number of soaps and packets of detergent तो पूरा पूरा निकालना है तो भी यह देखो यह 110 आ गया और D की बात करें तो D में 130 आ गया 130 में 60% कम मदला 78 कम करेंगे तो 52 आ गया इसमें 10% कम करेंगे तो 11 कम कर दिया 99 आ गया इन सब को एड कर देते हैं तो 240 240 और 105 59, 59 इसमें और एड कर दो 193, 391 आपका आंसर सबका यही आया है हलवा था यार यह प्री मेरे को तो लग रहा है कि यह क्लरक प्री का लेवल क्वेस्चन है क्लरक प्री लेवल क्वेस्चन है यह 100 इस भी हलवा क्लर्क लेवल क्वेश्चन, पीरो समझ के मैं इसको बना रहा था लेकिन यह है क्लर्क, आचा किसी को समझ में नहीं आया, पिछला क्वेश्चन एक बार बता देता हूं, देखो इसमें क्या करना था, इसमें आपको बुला था, आपको B और D का टोटल निकालना है, B का पूरा ये दोनों मिलाकर और D का पूरा टोटल दोनों मिलाकर, तो इसमें देखो, ये 11X मतलब 110, इधा 13X मतलब 130, ठीक है, अब डिटर्जेंट कितना है, 60% कम है इससे, तो इससे 60% कम मतलब इसका 40% निकाल लो, तो इसका 40% कितना होता है, 52, अब यहाँ पर देखो, ये 110 है, डिटर्जेंट कितना है भई, 10% कम है, तो 10% कम, इसका 10% कम कर दो, ये 90% निकाल लो, 99, अब इसको, इसको, इसको और इसको एड कर दो, तो एड करोगे 390 बना जाएगा, इस question में क्या किये थे, ratio of number of soap sold by A, तो A के soap कितने दिख रहे हैं, देखो, 24x दिख रहे हैं, मतलब 240, क्योंकि x की value 10 आई थी, शुरुवात में निकाला था हमने, number of packet of detergent sold by E, तो E के detergent कैसे निकालोगे भई, पहले तो देखो 20x हैं, मतलब 200, अब 200 का 75% कम करना है, तो 200 में 75% कम करो, या फिर इसका 25% निकाल लो, बात तो यह की है, तो 25% इसका कितना हो जाएगा, 50, तो बस इन दोनों का आपको ratio बताना था, तो 0 और 0 कड़ीया, 24 और 5 आपको अंसर आ गया, graph shows the number of students attended English seminar, and table shows the ratio of English to Hindi seminar from all cities, तो यहाँ पर आप लोगों को बता रहा है कि English seminar attend करने वाले कितने लोग हैं, और यहाँ पर आपको English और Hindi का ratio दिया हुआ है, सबसे पहले चीज़ तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आप लोगों को ratio निकालना सिखा देता हूँ, क्योंकि बहुत से students ऐसे होते हैं, जिनको ratio निकालना ही नहीं आता है, तो यहाँ पर देखिए, जैसे अगर मैं A की बात करूँ, तो A में English वाले कितने हैं, मैं यहाँ पर पूरा एक एक चीज़ लिख के बता रहा हूँ, ध्यान से सुनने की कोशिश करना यही basic है, इसके लाब और कुछ basic नहीं होता है, तो A अगर यहाँ पर आपको English वाला दिख रहा है, 630, और English और Hindi आपको total city A में दिख रहा है, देखो city A में English और Hindi दोनों है, तो English हो गया, Hindi हो गया, अब English और Hindi का ratio कितना दिया है, 9 और 7 का, तो एक गाना याद रखिए, जो दिया है, उसको उसी के ratio से divide करते हैं, और जो निकालना है, उससे multiply करते हैं, तो यह वाली value आपकी आ जाएगी, तो इसको अगर आप 9 से divide करोगे, और इससे multiply करोगे, कितनी आएगी value, जल्दी बताईए, 490, तो बस, ऐसे आपको value निकालना है, आप सारा value निकाल सकते हैं, तो उमीद करता हूँ, यह data निकालना समझ में आ गया होगा, ratio कैसे निकालते हैं, यह समझ में आ गया होगा, अब देखें क्या बोल रहे हैं, आपर question number 1 में, number of students attended seminar in English from A, तो English में जो A वाले है, is what percentage of Hindi seminar from D, तो Hindi वाले D के आपको निकालना है, तो D का Hindi कैसे निकालेंगे, देखो फिर से बता रहा हूँ, D में English और Hindi लिख लेते हैं, D वाले में देखो English वाले कितने 840 है, ठीक है, 840 है, और Hindi वाले देखो, यहाँ पर ratio दिया हुआ है, English Hindi का, 6 to 5 का, तो यह 6 है, और यह 5 है, तो फिर से वही काना लगाएंगे, जो दिया है, उसको उसी के ratio से divide करते हैं, और जो निकालना है, उससे multiply करते हैं, तो आप क्या करोगे, 840 को divide कर लो 6 से, और 5 से multiply कर दो, तो यह 700 आ जाएगी value, निकल गया, अब आप से पूछा क्या था, ध्यान से सुनिएगा, पूछा क्या था, कि यहाँ चो English वाले हैं, English seminar, ठीक है, attended English seminar, और टेबल, नहीं यार कहा था, यह, number of student attended seminar in English from A, तो English from A वाले जो हैं, is what percentage of Hindi seminar from D, तो D के हिंदी वाले का, यह कितना percent है, ठीक है, तो कैसे निकालते हैं भई, 630 is what percent of 700, multiplied by 100, यह वाली value, इसका कितना percent है, याद रखिएगा, यह वाली value, इस value का कितना percent है, तो 630 is what percent of 700, तो बस इसको काट दो भई, अगर आप इसको 7 से भी काटोगे, तो यह आपका 90 percent आ जाएगा पूरा, देखों, यह 2-0 से, यह 2-0 कट जाएगे, 7 से इसको काटोगे तो 90 आएगा, 90 percent आपका answer, उमीद करता हूँ दोस्तों समझ में आया होगा, बिल्कुल एक दम basic level से मैंने बताया है, काफी लोगों का answer आ चुका है, और अभी एक किसी का comment आ रहा था, हाँ, सुमिद का, हलवा डियाई भी एक्जाम में 4-5 मिनिट ले लेता है, सुमिद जी वो इसलिए क्योंकि आप orally calculation नहीं कर रहे हो, जब आपकी calculation speed तेज होगी आप fast-fast calculate कर पाऊगे, तो आप answer भी जल्दी-जल्दी दे पाऊगे, for example, मैं यहाँ पर आपको इसको solve करके बताता हूँ, पूरी values निकाल के बताता हूँ आपको, अभी तो मैंने क्या किया, आपको पूरा लिख-लिख के बताया कि ऐसे से निकालते हैं, बट उसी चीज़ को आप जल्दी-जल्दी भी निकाल सकते है, 630, 9 से divide करेंगे, 9, 7, 63, 7, 7, 49, 490 यहाँ पर आगया, 640 को अगर मैं 5 से divide करूँगा, तो 5, 1, 2, 7, sorry, 8, 128 को 3 से multiply करना है, अगर 128 को 3 से multiply करूँगा, तो 12, 2, 24, 36, 8, 8, 24, यानिकी 384, 384, ठीक है, थर्ड वाले को देखो, 25 और 21, इसको अगर मैं 25 से divide करूँगा, 30 को अगर मैं 21 से multiply करूँगा, तो 21 इंटू 3 कर लो, 630, ठीक, इस वाले को देखो, अभी ज़स निकाले थे, 700 आया था, इसकी अगर मैं बात करूँ, इसको 17 से divide करना है, 17 दूना 34, 5, 6, 26, 26 इंटू 21 करना है कितना हो जाएगा, 260, 260 और 26 फिर से उसमें add कर दो, 21 उसमें add कर दो, 281, सही है ना, 26 इंटू 21 करेंगे ना, अच्छा, ठीक है, मैं 11 से कर दिया था, ठीक है, कितना 576, मैं 11 से multiply कर दिया था, तो 26 इंटू 21 करना है, तो 26 का डबल, 520 तो ऐसे ही हो गया, अगर मैं 26 को 20 से multiply करूँ, तो 520 तो ऐसे ही हो गया, फिर 520 में 26 और add कर दो, क्यों गलत हो रहा है, मैं कुछ गल्टी कर रहा हूँ, 260, 260, वही ना, 546 होगा, ठीक कर रहा था मैं, सहीं कर रहा था, चलो, तो यह उमीद करता हूँ, दोस्तों समझ में आ गया होगा, डेटा तो ऐसी ही निकालें, कि यह वही चीज़ें, जो अभी तक मैं बता रहा था, पहले question में, बस थोड़ा सा fast किये है, पहले question में बहुत आराम-ाराम से बने बताया था, यहाँ पर थोड़ा सा fast करके बताया हूँ, तो यहाँ पर आप देख लो, आप सबसे ज़्यादा किस में दिख रहा है आपको, यही दिख रहा है सबसे ज़्यादा 700, तो बस यह आपका answer बन जाएगा, क्या है, डी, महिंद्र जी, एक मन्त का सब्सक्रिप्शन नहीं मिलेगा, और अगर मिलता भी तो एक महिने में में मेंस नहीं होता है, आपको अगर मेंस करना है, तो मेंस के लिए कम से कम आपको 6 महीने लगेंगे त्यारी करने के लिए, चलिए, यहाँ पर क्या बूरा है, ठीक है, और इंग्लिश फ्रॉम कौन से हम बोल रहा था, इंग्लिश फ्रॉम सी, तो इंग्लिश सी वाला कितना दिया हुआ है, 750, तो 750 और 490 दोनों का सम आपको बताना है, 1240 आपका अंसर, अब भाई, टोटल करके बताने की जरूरत तो नहीं है न, साड़े 700 में 500 और गर लो, इसको 500 मान लो, साड़े 700 में 500 और गरोगे, साड़े 1200 हो गया, और उसमें फिर 10 कम कर दो, क्योंकि आपने इसको 10 एक्स्ट्रा लिया था, तो 1240 आपका अंसर, कब ठीक होगा ये खासी, परचान हो गया हूँ ये खबतों से, देखें, इस क्वेस्ट्चन, में थोड़ा साना दिमाग लगाना था, प्रेजन्स ओफ माइंड जिसका अच्छा होगा एक्जाम में, वो इस क्वेस्ट्चन को जल्दी कर लेगा, कैसे क्योंकि अभी जस्ट्चन हमने पिछले एक क्वेस्ट्चन में निकाला था, अभी थोड़ी देर पहले ही हमने सारी वेल्यूज निकाली थी, बस उसको एड़ करके आपको एवरेज निकालना था, कुछ लोग फिर से निकालने लग जाते हैं वेल्यू, जब आपने अल्रड़ी वेल्यू निकाल लिया एक बार तो बार बार क्यों निकालना, आपने तो सारी वेल्यू पहली निकाली हुई थी, बस उन वेल्यूज को ही आपको एड़ करना है, और डिवाइड बार फाइफ कर देना है आपका एवरेज आ जाएगा, तो जैसे कि मैं पिछले कोशन पर चलता हूँ, तो यहाँ पर देखो हमने यह सारी वेल्यू निकाली हुई है, अब इन वेल्यूज का आपको एवरेज निकालना है, ठीक, तो एवरेज निकालने के लिए सबको आड़ करना है, अब आड़ करने का भी एक तरीका बताता हूँ कि मैं कैसे आड़ करता हूँ, आप चाहो तो वो तरीका follow कर सकते हो पहले इधर वाली values को add करो मैं यहाँ पहले अलग से लिग देता हूँ ताकि आप इसको देख सको अच्छे से clearly 630 ये तरीका जो मैं follow करता हूँ बहुत लोग follow करते हैं और इससे बहुत जल्दी-जल्दी calculation होता है सबसे पहले आपको इस वाले को calculate करना है बच्पन में हमको सिखाया जाता है इससे calculate करना लेकिन अब आपको इधर से calculate करना है अगर आप जल्दी करना चाहते हो तो दूसरी चीज बेस value लेके base value वाला अभी मैंने ही बताऊंगा पहले आभी इसको देख लेते हैं अब इसको देखो 90 और 80 90 और 80 मिलाकर 170 हो गया 170 में 30 एड करोगे तो 200 हो गया 200 में 40 एड करोगे तो 240 हो गया अब आखरी वाले को देखो 6 और 4 दस तो बस यह आपका आ गया 27,50 तो 27,50 को अब आप 5 से divide कर लो 5,5,25 फिर 5,5,25 और 0 तो 550 आपका answer एक होता है base value लेकर base value लेकर भी अगर आपने किया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं वो भी अच्छा तरीका है बहुत बढ़िया तरीका है वो भी ठीक है वो भी तरीका मैं बता दूँगा continuous classes करते रहिए समझ में आ जाएगा तो चलो इसका भी answer आ गया आगे बढ़ते हैं इसका answer दीजे जल्दी से मेरे ख्याल से आकरी question है उसके रगले प्लस पर class नहीं होगी क्या होगी ना प्लस पर है ना अच class देखो क्या आपरा find the ratio of number of students from D and C attended seminar in English D और C में English वाले याने 840 और 750 तो 840 और 750 ठीक है two number of students from B and E attended seminar in Hindi तो B और E के हिंदी वाले मतलब ये वाला और ये वाला तो ये value हमने अभी निकाली थी भाई पीछे वहाँ से add कर लेंगे और इसको यहीं से add कर लो तो यह होगया पांच, चार, नो, आठ, साथ, पंद्रा 159 जो है दोस्तों इसको अगर आप तीन से divide करो तो कितना आता है? 35, 33, 53 आपको दिख रहा है क्या? ये दिख रहा है ये आपका answer यही है, दूसरी value निकालने की जरुबत भी नहीं थी, इसी से आप कर सकते हो हाँ, अगर none of दीस रहेगा तो फिर दूसरी value को भी निकाल लेना ताकि आपको डर ना रहे कि भी गलत हो गया तो क्या होगा? चलिए, तो चलते हैं दूसरे value पर इसको जल्दी से देखिए, ये income expenditure वाली डियाई है, जिसमें की काफी लोगों को दिक्कत आती है, हाला कि simple डियाई है, बहुत जादा hard नहीं है, एक beginner student की हिसाब से समझने के लिए income expenditure को बहुत बढ़िया है ये, डियाई, तो जल्दी से देखिए question को समझ के बनाने की कोशिश करिए, कि बनाने के लिए ये मैं डिए ये recur टाराने का समझने का लड़िया है हम ऌनाने ची मैं बनाने को ऑला किता सकते से अचल tara को ङली सिर खलाने के बनाने के का समझने у passwords sizes झाल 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 चलिए तो स्टार्ट करते हैं उमीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा जिनको नहीं आया इधर ध्यान दीजेगा सबसे पहले तो इस डेटा को समझेगे क्या बोल रहा है टेबल शोस्ट डिस्ट्रिबूशन ऑफ इंकम of different person in the year 2010 difference between income of गौरव and करती is 8100 it also shows the percentage saving of the person देखे एक बंदे की जो भी income होती है उस income से सिर्फ वो दो ही चीजे कर सकता है मैं हाँ पर समझा देता हूँ इसको income income मतलब जो भी इसको salary मिली ठीक है उससे ये दो ही चीजे कर सकता है या तो उसको खर्चा करेगा या तो वो save करेगा इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकता बई जितने भी पैसे उसके पास से जा रहे कहीं भी जा रहे हैं वो मतलब उसके खर्चे हो गए वो उसके खर्चे में आ जाएंगे और saving मतलब जितने पैसों को उसमें सेव कर दिया तो वो उसकी सेविंग हो गई बस यही दो चीजें होती है ठीक है अब यहाँ पर देखो आपको बोलें जो दिया है उसको उसी के परसेंटेज से डिवाइड करते हैं जो निकालना है उससे मल्टिप्लाइ करते हैं ठीक है हमको क्या दिया है difference between income of गौरव और कृति डिफरेंस दिया है गौरव और कृति के इंकम का तो जो दिया है उसको उसी के परसेंटेज से डिवाइड करेंगे तो अब गौरव और कृती के income का difference percentage में देख लो भई कितना है 22.25 और 17.75 कितना difference दिख रहा है 2, 2, 4, 4, 5.5 5.5% का दिख रहा है 5.5% दिख रहा है तो गाने में क्या लगेगा भई जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करेंगे और जो निकालना है उससे multiply करेंगे तो 100 निकाल लेंगे तो क्या हमको पूरा 100 पता चल जाएगा फिर उस total से आप सब का निकाल सकते हो 15%, 25%, 20% जो भी दिया हुआ है सब निकाल सकते हो ठीक है तो ये आप इसको solve करो अब यहाँ पर तो क्या हो जाएगा इसका अगर point अटाएगे उपर 0 लग जाएगा इसको card fit के solve करके बताओ कितना आ रहा है 18,000 अब ये उमीद करता हूँ आप कर लोगे ठीक है इसको पूरा नहीं करके बता रहा हूँ मैं तो इसको जब आप solve करोगे तो आ जाएगा 18,000 18,000 है की एक लाग 80,000 है एक लाग 80,000 होगा ठीक है समझ में आया जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं हमको दिया क्या था? difference दिया था income का इन दोनों का तो income का ही जो percentage में difference है वो हमने निकाल लिया साड़े चार percent फिर जो दिया है उसको उसी एक percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं total हमको पता चल गया कि पूरी income सब की मिला कर कितनी है 18,000 बस अब ये percentage आप निकाल लो तो आपको सब की income पता चल जाएगी समझ में आ गया सभी को ये solve करके बताओ ना सर पहले पूछ लेते मैं उसी समय बता देता कितना लिखे थे यार 81,000 ने 8,100 upon 4.5 और क्या था multiplied by 100 देखो जब आप यहां का point हटाओगे इसका point आप कैसे हटा सकते हो 10 से multiply करके तो अगर आप नीचे 10 को multiply कर रहे हो तो उपर भी 10 को multiply करना पड़ेगा तो नीचे का अगर point हटाना है तो मैंने 10 से multiply कर दिया तो हो गया 45 और उपर भी 10 से multiply करेंगे तो 10 extra लग जाएगा अब उसका 9 से काट दो तो 9,5 जा 45 इसको 9 से काटोगे 9,9,81,1,2,3 अब 5 से इसको काटोगे तो यह कितना आ जाएगा 1,8,0,0 और ये वाले 2,0 और लगा दो हो गया पूछ लिया करो पहले ही शरमाय मत करो ये मत सोचा करो कि लोग क्या सोचेंगे लोग तो सोचते ही रहते हैं उसका काम है सोचना आप अपना काम करो आपको सीखना है तो आपको पूछना पड़ेगा तो 1,8,000 आ गया टोटल इंकम अब परसेंटेज निकाल लेंगे सबका ठीक है? question देखते हैं the expenditure of which person is maximum किस बंदे का expenditure maximum है तो पूरा डिटा निकालना पड़ेगा तभी आप पता पाओगे कि किसका expenditure जाता है ठीक है? तो यहाँ पर देखो दोस्तों जो ये percentage निकालना है अब ये कैसे निकालना है? percentage भी मैं बता देता हूँ बहुत से beginners होते हैं जिनको percentage भी नहीं निकालना आता ठीक है? तो यहाँ पर देखो भई 1,80,000 का 15% निकालना है तो 1,80,000 का 15% कैसे निकालेंगे? 1,80,000 का 15% ये 2,0 ये 2,0 कर दिए multiply करके निकालना एक तो ये तरीका हो गया अब ऐसी 15 की जगह पे आप 25 रग दो तो 25% निकल जाएगा फिर इस 15 की जगह पे आप 20 रग दो तो 20% निकल जाएगा 22.25 रग दो 22.25% निकल जाएगा 17.75 रग दो वो निकल जाएगा and so on सारी चीज़े निकल जाएगी ठीक है? तो पूरा मैं नहीं बता रहा हूँ पूरा आपको करना है अब यहां पर मैं इसको थोड़ा शॉर्टकट भी बताता हूँ कि परसेंटिज शॉर्ट में कैसे निकालते हैं 18,000 का 10% कितना होता है? 18,000 का 10% कितना होता है? 1,08, 2, मतलब 10% आगया यानि की 18,000 अब अगर 18,000 10% है तो 5% कितना होगा? अगर 18,000 10% है तो 5% उसका आधा 9,000 होगा तो 10 और 5 दोनों को एड़ कर दो यानि 18 और 9 दोनों को एड़ कर दो 27,000 निकल गया यहां पर वैसी 25% निकालने तो 18, 18, 36 और 9, 45 तो यह 45,000 होगया 18,26 यह 36,000 होगया ठीक अब यह वहाल कैसे निकालोगा अब इसमें काफी लोग को अरे इससर अभी इसको कैसे निकालेंगे तो यहां देखो 20% निकाल सकते हो 20% कितना? 18,000, 18,000 यानि 36,000 तो 20% होगया ठीक? 5% आपको पता था 9 है तो 5 का आधा कितना होथा? या 0.25 है यहां पर तो confused होने की जरूत नहीं है कि सार यह धाई नहीं है यह तो 0.25 है तो कैसे निकालेंगे? आप इसको fraction में convert कर लो आप इसको fraction में convert कर लो तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी आप आसानी से कर पाऊगे इसको fraction में कैसे convert कर सकते हो भी अगर आपको 22.25% निकालना है सबसे पहले तो मैं यह बोलूँगा जितने beginners हैं आप एकदम बिल्कुल ऐसे निकालो ताकि आपको दिक्कत ना हो कुछ दिनों तक ऐसे निकालो धीरे धीरे चीज़े समझ में आएंगी 22.25% निकालना है मतलब 22.25 डिवाइड बाइ 100 आप ऐसे करके निकालो इससे क्या होगा देखो यह 2 0 यह 2 0 कट गए यह वाले 2 0 से यह पॉइंट हट जाएगा हट जाएगा नब एक पॉइंट हट आने के लिए 10 से मल्टिप्लाइ करते हैं यह 2 0 दिखरा है मतलब 100 है तो 100 से इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा तो बस 22.25 को 18 से मल्टिप्लाइ करना है 22.25 को 18 से मल्टिप्लाइ करना है यह तो कर सकते हो अब आसानी से कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो अब जब ये चीज समझ में आ गई तो आपको ये भी सीज समझ में आ गई होगी कि ये निकालने के लिए क्या करना है ये निकालने के लिए आपको करना है 1775 multiplied by 18 खतम कर लो भी multiply तो कर लो गिए उम्मीद करता हूँ थोड़ा calculation तो करना पड़ेगा बिल्कुल सोचोगे कि एकदम calculation करना ही ना पड़े तो ऐसा नहीं होता है थोड़ी बहुत चीज आपको करनी पड़ेगी तो ये दोनों कर लो आपका इससे ये दोनों की value आ जाएगी किती किती आ रही बता दो एक बार 450 450 और ये वाले का कितना आ रहा है तो ये तो हो गया दोस्तो आपका income अब आपसे पूछा क्या था question में the expenditure of which person is maximum किस person का expenditure सबसे जादा है किस person का expenditure सबसे जादा है तो आपको saving निकालनी पड़ी कि तो expenditure अपने आप निकल जाएगा या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो कि कोई भी value खुद में 100% होती है saving अगर 32% कर रहा है तो 68% वो expand कर रहा होगा खर्चा कर रहा होगा यहाँ पर देखो अगर अपनी salary का 32% वो save कर रहा है तो 68% खर्चा कर रहा होगा यह 45,000 का 28% save कर रहा है तो बाकी का 72% खर्च कर रहा होगा तो इस तरीके से आप बाकी सब का परसेंटेज निकाल सकते हो लेंदी तो है लेंदी तो है भई एकदम हलवा नहीं है मतलब समझने के लिए हलवा है कि हाँ करना क्या है पता है सब को लेकिन calculations है इसमें थोड़े ठीक है तो इस question को मैं पूरा नहीं करवा रहा क्योंकि सब के percentage निकालने पड़ेंगे तो time लग जाएगा बहुत इस से अच्छा आगे चलते हैं समझ में तो आ चुका होगा कि करना क्या है तो आगे बढ़ते हैं next question पर चलते हैं ठीक है मैं एक बब फिर से शौर्ट में बता देता हूँ जिसको नहीं समझ मैं 27,000 का 68% निकालना है 45,000 का 72% निकालना है 36 का 65% निकालना है इसका 60% निकालना है और इसका 80% निकालना है और उसके बाद फिर आप decide करिएगा कि कौन सी value जो है वो maximum है observation से करने की कोशिश मत करिएगा गल्ती होने के chances बढ़ जाते हैं ठीक है यह नहीं कि देख देख के हाँ यह value अच्छा यह बड़ी है इसमें का मैं ऐसा करके मत करना गल्ती होने के chances होते हैं अच्छा बड़ी है झाल चलिए उमीद करतों आंसर आ गया होगा दिखिए यहां पर क्या बोल रहा है थोड़ा सा लेंदी डियाई है दोस्तों इसलिए काफी लोगों को लग रहा होगा अकसर यह एकलर्क लेवल है या नहीं है कोई टेंशन मत लीजिए एकाथ क्वेशन और बना लेते हैं और छोड़ देंगे ठेंशन मत लो और भी डियाई है दूसरा डियाई कर लेंगे बट इस ताइप के डियाई आपको करने चाहिए कैलकुलेशन आपकी अच्छी होती है इससे ठीक है इस क्वेशन को जरूर बनाईएगा मैं सारे क्वेशन दिखाऊंगा आप लोगों को एक्स्पेंडिचर और गौरव का एक्स्पेंडिचर निकालना है गौरव का सबसे पहले तो एक्स्पेंडिचर इसका कितना हो जाएगा 60% मदब इसका 60% में निकालूँगा तो 3 by 5 करके निकालते है 60% क्यों करते हैं 3 by 5 क्योंकि 60% का मतलब होता है यह अब इसको आप 20 से काटोगे तो यह 3 आ जाएगा 20 से इसको काटोगे तो 5 आ जाएगा ठीक है तो इसलिए 3 by 5 करेंगे तो यह हो गया इसका 60% अब उसके आग बोल रहा है is what percentage of ये वाली value कितना percent है income of समर्थ हिन 2010 तो समर्थ का जो income था तो समर्थ का income कितना था 36,000 बस ये आपको solve करना है तो ये देखो ये दो 0 से ये 2 0 कट गए इस 5 से इसको काट लो 8010 ये 3 से इसको काट दो ये 0 से ये 0 काट दो 12 से इसको काट लोगे तो कितना हो जाएगा 12 सत्य 84 होता है याने की 12 6 72 फिर बचा 81 एक्यासी फिर 12 6 72 फिर 81 बचा फिर 12 6 72 ये 66.75 ये ही आ रहा है 66.75 ये ही आ रहा है सभी का तो कोई बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव तो नहीं था सिंपल था 20-30 सेकंड लगते 40 सेकंड लगते जादा जादा ठीक है प्रताप जी हाँ परसेंटेट से भी हो जाएगा आपको वैल्यू रखने की ज़रुवत नहीं है बट बिगिनर्स के एसाब से वैल्यू रख के अगर वो करेंगे तो उनके लिए आसान होगा बाद में फिर वो जाकर डारेट परसेंटेट से कर सकते हैं बाद में बाद में बाद में बाद में बाद में परसेंटेट से कर सकते हैं बाद में बाद में एक अगर KH design aパंद तो उनके बाद में बाद में परसेंट Aww चलिए बी आंसर दे रहा है दे रहें काफी लोग बी आंसर एक बार परसेंटेज से भी बताओ ठीक है बता दे रहा हूँ देखिये पिछले क्वश्टन को परसेंटेज से कैसे कर सकते थे इस चीज को धिहान से सुनिएगा ठीक है ये तो मैंने वैल्यू से बताया अगर आप वैल्यू नहीं निकालना चाहते परसेंटेज से भी हो जाएगा क्योंकि आपको आंसर परसेंटेज में देना है जब भी यहाँ पर देखू इस question में क्या बोला था? expenditure of Gaurav, तो Gaurav का expenditure कैसे निकालोगे भई? इस value का 60% हाँ या ना? भई ये इसकी income है, जिसमें से 40% वो save करता है, मतलब 60% खर्च करता है, expenditure 60% हुआ, इस value का 60% आपको निकालना है, तो मैं इसको लिख देता हूँ, 22.25 multiplied by 60, is what percent, मतलब ये कितना percent है, किसका income of summerth in 2010, income summerth की कितनी दिख रही है, 20% यानि कि 20, तो अब 20 से इसको multiply करोगे, तो ये कितना जागा, 20, 3, 60, अब 22.25 को आब 3 से multiply कर लो, तो 3 से इसको multiply करोगे, कितना हो जाएगा, 22, 22 को 3 से multiply करो, 66, 0.25 को 3 से multiply करो, 75, direct answer, क्योंकि into 100 का मतलब तो percentage है, तो ये percentage जो लगा हुआ है, उमीद करता हूँ, समझ में आया हुआ, चलो, इसमें क्या बोराता है, what is the ratio of income of किरन और समर्थ टुगेदर, तो income of किरन और समर्थ टुगेदर, किरन और समर्थ के, एक साथ अगर बात करें, तो 20, 35 परसेंट है, वो ठीक है, to the expenditure of dhaman and समर्थ टुगेदर, तो dhaman और समर्थ का expenditure, तो dhaman और समर्थ का expenditure, परिचर कितना कितना है भी देखो 25% का 72% और 20% का 65% तो 25% का 72% कर दो कितना होगा 72 इंटो 25 करोगे तो कितना हो जाएगा भी 7272, 36 6, 2, 8, 2, 10, 1, 10, 7, 7, 14, 15, 16, 17, 18 1, 8, 0, यहनी 18 18 आ गया इसका 65% 13 तो टोटल हो जाएगा 10, 20, 31 35, 31 आपका अंसर यह चीज किसको समझ में नहीं आई एक बार 9 लिख दीजिए तो मैं समझाऊंगा इसको नहीं आई ठीक है देखो दोस्तों आपको निकालना क्या है आपको निकालना है रैशियो बार 9 अपको निकालना है इंकम ऑफ कीरन और समर्थ कीरन और समर्थ का आप देखो income कितना है, इसका 15% है और समर्थ का 20% है तो 20 और 15 मिलाकर हो गया 35 ठीक है, तो ये तो हमने लिग दिया उपर अब नीचे की बात करते हैं तो भई नीचे अगर हम देखें तो हमको 25% ये इसकी income है 25% income है, जिसमें से 28% ये save करता है तो अगर 28% save करता है, मतलब 32% वो खर्च करता है expenditure 72% 20% में 35% वो save करता है, मतलब बचा हुआ 65% वो खर्च करता है याने expenditure, हमको इन दोनों के expenditure निकालने थे 20 का 65% निकालोगे तो कितना आएगा आप यहाँ ऐसे निकाल के देख लो भी अगर दिक्कत है तो 20 का अगर मैं 65% निकालोगा तो कितना आएगा 20 से काटोगे तो 5 5 से काटोगे 13 आ गया 13 आया 13 अब दूसरे वाले का वे ऐसी निकालो भी एक तो 13 आ चुका है दूसरा वाले कितना था 25 परसेंट का 72 या 72 का 25 परसेंट बात वे की है 25 परसेंट का 72 परसेंट निकालो या 72 परसेंट का 25 परसेंट निकालो बात वे की है तो अगर मुझे 72 का 25 परसेंट निकालना है मतलब आधे का आधा 25 परसेंट क्या होता है 31 आपका आणसर यह थोड़ा सा लेंदी है दोस्तों इसको आप लोग एक बार बना लीजेगा ठीक है इसको छोड़ देते हैं आगे शलते हैं नेक्स्ट बडियाई करते हैं क्योंकि समय खतम हो चुका है नहीं समय खतम हो चुका है इसी को कर लो फिर खतम करेंगे क्योंकि 10 बज़े से प्लस क्लास है तो इसमें बोला है what is the average of saving made by all the person together तो सबकी saving आपको निकालनी है सबकी saving निकालनी है तो दोस्तों देखो हमने यहाँ पर 25% 28 का या 28 का 25% निकाल लो मैं वही तरीका apply कर रहा हूँ दोस्तों जो पहले किया था ठीक है 20 का 35% निकालूँगा तो कितना आजाएगा 7% 28 का 25% निकालूँगा तो आजाएगा 7% 15 का 32% निकाल लो या 32 का 15% निकाल लो कितना आएगा भई 3.2 और 1.6 यानि 4.8 यही आएगा अब इसका 40% निकालना है और इसका 20% निकालना है तो इसका अगर मैं 20% निकालना चाहूँ तो 17 दुना 34, 35.5 35.5 मतलब 3.5 3.55 और इसकी अगर बात करें 40% निकालना है तो 4 से multiply कर दूँ कितना हो जाएगा 89, 89 मतलब 8.9 अब यह सारी values को add कर दो और 1.8000 का उतना परसेंट निकाल दो answer आ जाएगा तो इन सब को add करो भी कितना हो गया 7, 7, 14, 14 और 8, 22, 22, 24, 26, 27, 28, 29, 29 तो ऐसे ही हो गया उसके बाद 9 और 8, 9 और 8 आपका हो गया 17, 17, 5, 22, 22 और 5 तो यह हो जाएगा आपको 31.25 31.25 परसेंट आपको निकालना है 1,8000 का आपका answer आजाएगा यानि आप simply क्या कर सकते हो 3, 1, 2, 5 को 18 से multiply कर दो इस से आपका answer आजाएगा तो 8, 5, 40, 8, 2, 16, 4, 20, 8 और 2, 10, 8, 3, 24 और 1, 25 3, 1, 2, 5, 0, 5, 2, 6, 7 क्या गड़ बढ़ हुआ है यार multiplication गलत किया हूं क्या 3, 1, 2, 5 multiplied by 18 अच्छा average निकालना है ठीके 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 what is the average बोला था ना तो इसका average भी निकालना है कितनी values है 5 value है पहले इसको 5 से मैं divide कर देता हूं तो यह हो जाएगा 6, 30, 2 और 5 625 को आप 18 से multiply करो तो 625 को 18 से multiply करेंगे 8, 5, 40, 4 carry 8, 2, 16, 4, 20, 2 carry 8, 6, 48, 2, 50 और 625 तो यह हो गया 0, 5, 2, 6, 5, 11 11, 250 11, 250 यह आपका answer कत्र यह चीज कितने लोगों समझ में नहीं आई पूछिए जल्दी से no link दीजे एक बार बहुत कोई बड़ी चीज नहीं थी दोस्तों अगर आप calculation ओरली कर सकते हो तो आप ऐसे ही जल्दी निकाल सकते थे मैंने क्या ही किया है मैंने कुछ भी नहीं किया यह सकतो मैंने ओरली किया था सिर्फ इतने को मैंने multiply किया है 625 को 18 से बस बाकी मैंने और कुछ भी नहीं किया है बाकी तो ओरली मैंने percentage निकाले है तो देखो करना क्या है दोस्तों यहां पर नए एक चीज को समझने की कोशिश करिए यह इसकी income है जो भी value आएगी हमको क्या करना है उस value का 32% saving है यह पता है हमको तो आप simply यह देखो नो भी कि 15% का 32% निकालना है या फिर 32% का 15% निकालना है तो अगर मैं 32% का 15% निकालना चाहूं तो 10% इसका कितना होता है 3.2 और अगर 10% 3.2 है तो 5% 1.6 होगा तो 1.6 इसमें एड कर दो तो 4.8 हो गया निकल गया अब यहां पर बस आप लिख लो 4.8% यह इतनी इसकी saving है ठीक सेकंड वाले को देखो 25 का 28% निकालो या 28 का 25% निकालो बात एक ही है तो 28 का 25% या ले आधे का आधा तो 28 का आधा 14, 14 का आधा 7% तो यह आगया 7% सेम चीज इसमें देखो 20 का 35% निकालो या 35 का 20% निकालो बात एक ही है तो 35 का अगर मैं 20% निकालूँगा तो 10% होता है 3.5 तो 20% हो जाएगा 7% अब इसका मुझे 40% निकालना है तो 40% कैसे निकालूँगा इस value को 4 से multiply कर दो आ जाएगा तो इसको अगर मैं 4 से multiply करूँ तो कितना आएगा 22 into 4 करोगे 88 हो गया और 0.25 को 4 से multiply करोगे तो 1 यानि 89 तो 89 नहीं वो 8.9 होगा क्योंकि 22 का 40% निकाल रहे हो न तो 89 कैसे हो सकता है वो 8.9 होगा तो यह आपको समझना पड़े गए इतना सा ठीक है अब यहाँ देखो 17.75 का अगर 20% निकालना है या फिर 20% का 17.75 निकालना है बात एक ही है तो सीधे आप इस वाली value को double कर दो 2 से multiply कर दो 17 दुना 34 17 दुना 34 और 0.75 0.75 मिला कर होता है 1.5 तो कितना होगा 35.5 तो यह 35.5 नहीं है यह 3.55 है क्यों 3.55 है भई जैसे इसमें बताया मैंने इसमें भी वही चीज है भई 17 का 20% जब निकालोगे तो 17 का 20% 35 कैसे हो सकता है 17 से तो कमी होगा ना इसलिए 3.55 तो यह पूरे percentage आ गए सबकी income 100% थी उस 100% का इतना percent saving है तो जब आप इसको पूरा total करोगे तो कितना आ रहा था 31.25 आपको बस 31.25% निकालना था पूरी income का और पूरी income हमने पहले में ही देख ली थी भई शुरू में निकालके कितना था 1,80,000 तो 1,80,000 का आपको इतना percent निकालना है तो ये 2,0 से ये 2,0 कट गए ठीक है अब ये वाले 2,0 को इसमें multiply करोगे तो point हट जाएगा point हट जाएगा मतलब 18 into ये वाली value 3,1,2,5 ठीक है और आपको निकालना था average तो 5 value है तो इसको 5 से divide कर दो 5 से divide करोगे 6,2,5 तो बस अब 18 को 625 से multiply कर दो आपका answer आगिया उमीद करता हूँ समझ में आया होगा तो क्या बोल रहा है answer the question based on the information given below the table given below shows the number of cars manufactured by 5 different companies in 3 different years some of the data in the table are given while some are missing simple कुछ data दिया है कुछ data missing है बस missing table वाला question है बही है तो अब यहाँ पर क्या करना है दोस्तों सबसे पहले तो आपको data निकालना पड़ेगा तो data निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा कोई अलग से information तो दी नहीं है बस आपको क्या दिया है total दिया है तो total से आप निकाल सकते हो total से आप कैसे निकाल सकते हो दोस्तों यहाँ पर देखते हैं अब total करके देखलो 125, 150, 270 तो 545 आएगा करके देखलो एक बार अब इसके बाद क्या कर सकते हो दोस्तों अब हमको पता है भई ये देखो ये वाली value पता है ये पता है ये पता है ये चारो को add करो 1055 में minus करो तो e की value आ जाएगी तो चलो निकालते हैं भई इसको total करके 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 910, 910 हो रहा है कैल्कुलेट करके बताओ भई 910 हो रहा है ये पूरे का 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 910 ठीक है तो 910 को अगर मैं 1055 में minus करू तो 145 e की value आ जाएगी अब दोस्तों ये देखो ये 320 है ये 145 है टोटल हमको 490 चाहिए था तो ये दोनों को add करो इसमें minus करो दो तो c की value आ जाएगी तो total करो भई 3, 4, 465 465 को अगर मैं इसमें minus करूँगा 465 को इसमें minus करूँगा तो 25 value आ गई c की अब ये वाले को पूरे को total करो 810 होना चाहिए तो भई D की value आपको पता चल जाएगी total करते हैं 300, 400, 500, 600, 690, 700, 735 735 अगर मैं इसमें minus करूँगा तो 65 और 10, 75 value आ गई इसकी 75 आएगी सभी की value 75 D की ठीक अब इसके बाद देखो दोस्तों कौन सी value निकाल सकते हो आप ये देखो इन तीनों को total कर दोगे तो h आ जाएगा 120 और 180, 300 हो गया, 375, h की value हो गया, 375 क्या बच गया भी अब हमारे पास? अब बचा हुआ है B ठीक है तो B निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों? B निकालने के लिए सबसे पहले हमको G निकालना पड़ेगा G कैसे निकालेंगे? यह देखो, यह वाली 4 values को add करके 2940 में minus करो यह वाली 4 values को add करके 2940 में minus करो तो G की value आएगी करके बताओ भी जल्दी से मैं कोशिश करता हूँ ऐसे ओर लिए करने की इसको, तो 5, 5, 10, 5, 5, 10, 4, 11, 15, 16, 17, 18, 16, 1905, 1950 1950, 1950 हो रहा है? अब 1950 को अगर मैं minus करूँ, यह पूरा 1950 हो रहा है? अगर इस 1950 को मैं इस मैं minus करूँ, तो 990 बचेगा? यह G की value आ गई, अब हमको पता है यह तीनों टोटल करके 990 आना चाहिए और calculation orally करने की कोशिश किया करो दोस्तों खासकर घर में जब आप प्रेक्टिस कर रहे हो जो भी students बोलते हैं कि सर स्पीड नहीं बढ़ रही, मैं बार बार आप लोगों को समझा रहा हूँ इस चीच को घर में बैठ कर यह मत सोचो कि मुझे जल्दी बनाना है, यह सोचो कि मुझे अपनी स्पीड कैसे बढ़ानी है आप इस question को 15 मिनट में बनाओ, कोई फरक नहीं बढ़ता, उस 15 मिनट में आपने क्या सीखा यह important है तो इसे लिए calculation करते से मैं orally करो, फिर भले उसको cross check कर लो आप पर orally करने की calculation आदर डालिये, बहुत जल्दी-जल्दी calculation होता है इससे 3, 4, 5, 570, 570 इसमें अगर minus करेंगे 670, 770, 870, 970, 420 आगया? तो सारी value निकल गई, बस A बचा हुआ है मेरे ख्याल से अब और तो कुछ नहीं बचा अब A value कैसे निकालोगे दोस्तों? यह सब को add करना है तो चलो add करना चालू करते हैं भई तो यह कितना हो जाएगा आपका? 4, 3, 7, 8, 9 उसके बाद 10, 50 और 75 यही है, 1075 तो यह सारा value निकल गई, अब आपको क्या बताना है भई? अब आपको यहाँ पर question दिया हुआ है which of the following is correct relation, correct relation कौन सा है यह आपको देखना है तो H is equal to D plus E है क्या? D plus E, दोनों को add करके क्या 345 आ रहा है? नहीं आ रहा है, यह तो नहीं होगा F और E का difference देखो, तो F और E का अगर हम difference देखेंगे, तो कितना आ जाएगा भी? 145 से 245 और 25 यहने 125 का difference आ रहा है क्या B और C का भी difference भही आ रहा है, तो B और C का वो difference नहीं आएगा, बहुत बड़ा difference आ रहा है 5B, मतलब 5 बार इसको करोगे, प्लस C करोगे, तो बहुत ज़्यादा हो गया, यह भी नहीं होगा सिर्फ यह वाला बच रहा है, तो इसको चेक कर लो भी, G, G की value कितनी है भी? G की value 990 is equal to 6B, मतलब B को 6 बार multiply करना है, 624, 621, 2520 यह होगा, 624, 621, 2520, ठीक है, माइनस 1530, इसमें 1530 माइनस कर दो आगे 990, यह वाली value आपके बिल्कुल perfect है, आगे answer तो data निकालने में जो समय लगा-लगा, इसमें कितना समय लगा? भी question बनाने में कोई बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा, 30-40 seconds, maximum बस data निकालने में आपको एक देड़ मिनट लगेगा, एक देड़ दो मिनट लग सकता है, ठीक, चलते हैं आगे next question answer दीजिए, what is the value of h-d, अब तो आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हो, h-d का difference कितना था, बस data ही निकालना था दोस्तों, इस di में और कुछ नहीं था, तो फटा-फटास का answer बताते जाहिए अब, h और d का difference बताना है आपको, h-d, तो यह देखो, h की value है 375, d की value है 75, तो 375 में अगर 75 minus करोगे तो आजाएगा 300, यह आपका answer, next, what is the value of b plus f is to e, b plus f का ratio बताना है e के साथ, चलिए, तो यहाँ पर देखते हैं दोस्तो, b plus f की value कितनी है, तो b और f की value है 420 और 270, तो यह हो गया 690 और e है 145, तो 690 और 145 का अगर आपको ratio बताना है 5 से काट दो, 5 दोना 10, 5 दोना 45, 5 से इसको काटेंगे 1, 3, 8, 138 और 29 यह आपका answer, next, what is the value of a plus g, सारा data मैं निकाल चुका हूँ दोस्तो, जाधा कुछ करना नहीं है अब, तो बस यह आखरी बना लिजे, इसके बाद फिर बढ़ते हैं आगे question पर, चलिए, 2500 आंसर दे रहे हैं लोग, सही ही होगा, मैं check नहीं कर रहा, तो आगे बढ़ते हैं, चलिए, next है दोस्तो, case lit di, इसको जल्दी से बनाने की कोशिश करिए, चार मिनिट का मैं समय दे रहा हूँ आप लोगों को, try कीजिए, एक बार नहीं बनेगा, तो फिर मैं explain करूँगा, कर दोस्तों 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 क झाल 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 तो झाल घढ़ा कर आपावाज आ रही है कि नहीं, यहां तो नैट बंद हो गया है, मंचे तो नहीं दिखे रहा कमेंट, दो म्यंट करेंड को किसे को तो यहां पर देखें दोस्तों कि आप को अगर तो मान लिजे कि सिर्फ ख्रिकेट बास्केट बल्र टेपल तनीस होता. अगर इस question में सिर्फ cricket, basketball और tennis होता तो हम इसको wind diagram से बनाते बट ये 3 के साथ 2 और चीज़े जोड़ दिया है अब आवाज आ रही है कि दोस्तों थोड़ा सा net में गड़वड है आज शायद ठीक है अब आवाज आ रही है अब clear है ये question करके खतम करेंगे दोस्तों ठीक है देखे यहाँ पर क्या बोला था फिर से समझा देता हूँ cricket, basketball, tennis, Kolkata, Lakhnao, Mumbai ये हमने set कर दिया अब हमको बोल रहा है कि जितने भी basketball खेलने वाले लोग है वो cricket खेलने वाले लोगों से 25% जादा है अब उसके बद आपको क्या बोल रहा है the total number of candidates who participated in all three sports together is 1350 ये तीनों मिलाकर जितना भी आएगा तो ये आएगा आपका 1350 अब भी अगर 1350 आपको निकालना है तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पर इन सभी को एड़ कर दो कितना हो गया 100, 200, 300, 350X माइनस 50 तो ये जो माइनस 50 है वो इस तरफ जाकर एड़ हो जाएगा इसमें 50 माइनस 50 जो है वो इस तरफ जाकर एड़ हो जाएगा तो ये 1400 हो जाएगा तो 1400 is equal to हम बोल सकते 350X तो 350 से अगर इसको आप काटोगे तो ये हो जाएगा 4 X की value आपकी आगई 4 और अगर X की value आगई 4 तो ये पूरी value आपकी निकल जाएगी चलो निकाल लेते हैं भाई अगर X की value 4 आगई तो तो X की value 4 ये हो गए आपका 100 अच्छा दोस्तों ये सिर्फ Kolkata का दिया है ठीक है ठीक है मैं total का लेके बना रहा था कोई दिक्कत नहीं तो ये तना Kolkata का हो जाएगा ठीक है ये सिर्फ Kolkata का हो जाएगा मैंने यहाँ लिख दिया है इसको यहाँ लिख लिजेगा तो बस सेम यही चीज को हम यहां पर लिख देंगे, बस और कुछ नहीं करना है, तो x की value अगर आगई 4, तो यह कितना हो गया, 400, यहां लिख देते हैं 400, इसको 4 से multiply करोगे, तो यह हो जाएगा 500, और यह 500 में 5 कम याने 495, यही value आईए, सभी की एक बार लिख दीजिए, yes, स यह हो गया 400, अब देखो लखनाओ की बात अगर हम करें, तो लखनाओ में क्या बोल रहा है भी, बोल रहा है the number of candidates who participated in cricket from Kolkata, the number of candidates who participated in cricket from Kolkata is 20% less than that from लखनाओ, तो यहां से 20% यह कम है, मतलब यह 500 होगा, उसके बाद बोल रहा है and the number of candidates who participated in basketball from Kolkata, तो बास्केट बॉल में जो Kolkata वाले हैं, वो 25% more than that from लखनाओ, तो यह लखनाओ वाले से कितना percent ज्यादा है, 25% ज्यादा है, तो यह हो गया 400, कि 400 का 25% ज्यादा 500 होता है, the number of candidates who participated in tennis is 100 more than that from मुंबई, तो मुंबई वाले जितने भी होँगे, इससे यह 100 ज्यादा होगा, तो इससे यह plus 100 होगा, अब मुंबई का देखते हैं, तो मुंबई का बुरत the respective ratio of number of candidates who participated in cricket, basketball and tennis is 6, 5, 4, तो यह 6, 5 और 4 के ratio में हैं, तीनों, ठीक है, the number of candidates who participated in basketball is half of the number of candidates who participated in basketball from Kolkata, तो बास्केट बॉल में Kolkata वाले जितने भी होँगे, उससे यह half होगा, तो half होगा मतलब यह 500 हो गया, तो अगर 5 यूनिट 500 है, तो 6 यूनिट 300 हो जाएगा, और 4 यूनिट 200 हो जाएगा, तो 200 से 100 जादा मतलब यहा 300 हो जाएगा, हो गया solve, खतम, तो एकदम हलवा डिय था, हलवा कैसलेट जैसा कि आपके क्लेरिकल में आता है, यह तो फिर भी मतलब मैं इससे इससे भी एकदम गया गुजरा टाइप का आपको डिय कैसलेट वाला कैसलेट वाला देखने को मिलेगा, तो इस पर based up questions आप बना सकते हैं, चलिए answer देजे एक दो question के, उसके बाद फिर हम चलेंगे next डिय पर, नहीं next डिय नहीं दोस्तों खतम करेंगे, net का problem हो रहा ह झाल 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 एजी एजी कहकर RRB में धोका दिलवा दिया सर, सौरब जी ऐसा कैसे बोल सकते हो, मैंने तो पूरा बना के आया है, असी में असी बनाया था मैं RRB clerk में, RRB PO में भी मैंने काफी अच्छे questions बनाया हैं, और DI तो बहुत हलवा थे, arithmetic मैंने छोड़ दिया था पूरा, हलवा म बनाया हैं बहुत सारे लोग, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या बोरा, find the ratio of number of candidates from Kolkata who participated in cricket, तो Kolkata के cricket वाले का ratio आपको निकालना है, tennis Mumbai वाले का, तो Kolkata के cricket वाले और tennis Mumbai वाले का आपको ratio निकालना है, तो यह आजाएगा 2 is to 1, यह आपका answer, 2 is to 1, next if the match fee of cricket is sponsored, then find the money received by the candidate who participated from Kolkata and Lucknow together. Kolkata और Lucknow के जो participants होंगे, cricket में उसका आपको निकालना है, तो Kolkata और Lucknow क्रिकेट वाले देखो भी कितना है, 5, 4, 9, 9, 5, 45, मतलब 45,000, तो 45,000 आपका, मतलब 45,000 आपका, यह आपका answer. चलिए, यह सब question तो अब आप बना लोगे, और बनाना है question की खदम करें, क्या बोलते हो, अभी 12 बजे फिर से class है. दो डी आई तो आपके आएंगे ही, आएंगे मान के चलिए, किसी-किसी shift में simplification approximation जादा आजाएगा, तो एक डी आई आएगा, नहीं तो डो डी आई मान के चलो, जिसमें simplification approximation 10 तक आएगा, तो उसमें मान के चलो कि 10 नंबर की डी आई, किसी में simplification approximation 15 नंबर का आएगा, तो उसमें मान के चलो एक डियाई आ रहेगा और करवाएं चलो एक और फिर बनाई लो यार अब इतना चलो पहले डेटा देख लो जल्दी से झालो झालो एक अजड़ इतना बेख अपुरिए से लो जड़ें लो जड़ा हाँ चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ डेटा समझ में आ गया होगा तो चलते हैं पहले question पर इसका answer दीजिए झाल समझ में आ भी हुआणि हैं ननन आ गया हैं है झाल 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 पेपरमें बेसिक ही क्यों याद आता है क्यूंकि बेसिक की प्रैक्टिस सबसे ज्यादा हुई होती है बज़पन से आप वसी चीज से कर रहे हो आप चार दिन की प्रैक्टिस में यह नहीं सोच सकते ना कि जो आप पिछले चार साल, आठ साल, दस साल उसे कर रहे हो वो छूड जाएगा चले, कुछ लोग आंसर दे रहे हैं तो सबसे पहले तुम्हें यहाँ पर डेटा समझा देता हूँ दोस्तों देखें, डेटा में क्या बोल रहा है, आंसर दे क्वेस्टिन बेस्ट बेस्ट ऑन दा इन्फोर्मेशन गिवन बिलो, बार ग्राफ गिवन बिलो शोज दे नंबर अव ट्रेंस cancelled from 4 different stations during the winter season of 2012 and 2013 2012 और 2013 में कितनी कितनी trains cancelled हुई हैं, तो उसके बारे में डेटा आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है अब क्या मुराइब, if the average number of people affected from each train cancellation from Allahabad इन 2013 वह साथ सो पचास, तो Allahabad से 2013 में 2013 में साथ सो पचास लोग effect हुए थे हर एक train से, तो आप से पूछ रहा है, then find the total number of people affected then find the total number of people affected from all the trains cancelled from Allahabad in 2013 तो Allahabad में पूरी trainों से जो effect उनको हुआ है, जितनी लोगों हुआ है वो आपको निकाल रहा है, बड़ा simple और 240 इंटू, तो आप सीधा सीधा 75 को भी 24 से multiply कर सकते थे, 00 को हटा दो अभी, ठीक है तो मैं इसको ऐसी लिख जाता हूँ, 24 इंटू पचात्तर नेक्स्ट इसका अंसर दीजिए झाल, कि तू लिख भीजूर्बड़ मितने क्सत्ततत्र दूर्प कर दो आपको आदाग है, तो visitorsब… क skills on嗎? क पहीं सकती, तो इसकी आपर, कि जूर अग्aoट कर रहा है, यह आपको हैंवाल, बसकी है अजेक्स रहाए colors 55 बिना पैन पेपर वाला कॉस्टिन चलो बनाते हैं फिर फटा फट बिना पैन पेपर बिना पैन पेपर बनाएंगे चलो फायंते लिए नुमररो टरेंस चैंसर फ्रम लकनाव यह Actor बडो डोक बारा लगनाव बडोड़ा ऑजावरा थ Mehr जासर बारा दोच्टा व draußen ऑपतर चालेश अश्टन WAS हलवा है हलवा है देखे क्या बोल रहा है इस question मी is if 20-25% of transfer cancelled in 2012-2013 respectively तो अलाबाद में जितनी भी शेडियूल हुई है उसमें से कितना 20% और 25% ट्रेंज जो है वो कैंसल हुई है ठीक है तो बोरे दिन फाने ट्रोटल नुम्बर ट्रेंज शेडियूल इन बोथ एस तोगेधर फॉम अलाबाद स्टेशन तो आपको बोल रहा है भाई 2012 में अगर 20 परसेंट कैंसल हुई है मतलब यह जो 30 है वो 20 परसेंट है तो क्या करते है जो दिया है उसको उसी के परसेंटेज से डिवाइट करते है जो निकालना है उससे मल्टिप्लाइ करते है तो गाना याद रखना है यह वाला अब इसके लिए क्या बोला है भी यहां पर देखो 2013 वाले के लिए 25% बोला है जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं तो यह कित्ता हो देगा 48, 4.16, 960 इसको काटोगे तो 5, 3, 15, 500 960 और 960 अगर करोगे तो 1110 यह आपका answer Find average number of trades cancelled from all the given stations in 2013 2013 वाले का आपको average निकालना है base value से कर सकते हो या direct total करके कर लो कोई बहुत बड़ी value नहीं है क्योंकि यह ऐसी निकल जाएगा 200, 200, 500 में 10, 560, 560 को divide कर दो 4 से 14, 56 होता है यह आपको answer तो हलवा था percentage decrease in number of cans नहीं बनाये जा रहा हूँ यह आपलों भी बनालों पोड़ा जह हो थाएगा झालों पोड़ा झाल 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 कितना कम हुआ है 40 और 50 याने 90 कम हुआ है किस से कम हुआ है 240 से कम हुआ है multiplied by 100 तो कितना अपन किस से multiplied by 100 20 से काटोगे तो यह हो जाएगा 12, 20 से काटोगे हो गया 5, फिर 9, 5, 45, 12 से divide कर दो, 12, 36, बचा कितना है यार, 5, 4, 9, 12, 87, 84, यह, sorry 37. इस पॉइंट कर जाता है यार, यह जो बर दस ती तरह लंबा चौड़ा कर दिया मैं, डायरेट डायरेट यह 3, 8 हो रहा है, डायरेट डायरेट 3, 8 हो रहा है दोस्तों, इसमें इतना सब करने की जरूती नहीं थी, 90 बटा 240 जो है, यह 3, 8 हो जाए, 30 से कट रहा है सीधा, य यह 30 से 8 टायरेट जाएगा, तो इतना लंबा चौड़ा मैंने कर दिया था, तो यह ऐसी हो जाएगा, 3 by 8, 37.50 होता है इसका आंसर, ठीक है, चली तो इसी के साथ खदम करते हैं, दोस्तों, उमीद करता हूँ, समझ में आये होंगे, डियाई बिल्कुल क्लेरिकल लेवल के इसे ही लेवल के डियाई आपको एक्जाम में देखने को मिलेंगे, इजी इजी तो ज्यादा टेंशन लेने की ज़वत नहीं है, डियाई जरूर बनाएगा, हाँ, यह है, क्वेश्चन थोड़ा सब घुमाफिरा के दे सकता है, तो उसमें कन्फ्यूज नहीं होना है, तो अगर डेटा समझ में आगया, तो क्वेश्चन कितना भी घुमाफिरा के दे आप बना सकते हैं, कलिए दोस्तों तो यहाँ पर आंसर आ रहे हैं, काफी सारे लोग होगे, तो दोस्तों देखो, सिंपल सी चीज है, यह क्वेश्चन मार्क मतलब क्या है, यह X है, अब यहाँ पर देखिए, एप्रोक्सिमेशन की बात हो रही है, तो भई, इसको आप 45 मान सकते हो, मल्टिप्लाइट बई यह 18 हो गया, माइनस, इसको आप 15 मान सकते हो, इसको आप 52 मान सकते हो, और यह 40 का स्क्वेर आपको लेना है, तो यह हो जाएगा 1600, तो बस आपको यही करना है, ह amigo, गयां पत्टिप्लिकेशन के ट्रिक, ट्रिक तो नहीं बोलेंगे, हेरा सिम्पल चीज है, जैसे आगर आप 15 इंटू 52 कर रहे हो, कितना आता है, 15 इंटू 52 करके बताई यह कितना आता है, जल्दी से मल्टिप्लाइ करो। और बताओ कि 15 इंटू 52 कितना आता है, आप देखे इसको अगर multiply करने में आपको दिक्कत हो रही है तो एक चीज को समझेगा अगर कोई भी ऐसे 5 से end ओने वाली value है ठीक है जैसे 15, 25, 35 आप इसको double कर लो double करने से क्या होता है कि ये जो value है ये बन जाएगी 30 और इसको आधा कर दो तो आधा करने से हो जाएगा 26 तो 26 तिया 78 ये तो सभी को पता होता है और 0 लगा लो तो ये हो गया इसका मल्टिप्लिकेशन 1600 इसमें आप एड़ कर सकते हैं ये माइनस है इधर प्लस 1600 को वैसे ही रहने देता हूं अभी इस वाले को देखो इसको भी करना है तो इसमें भी आप सेम चीज़ कर सकते हो इसका मल्टिप्लिकेशन कितना आता है जल्दी बताओ 45 इंटू 18 करोगे कितना आता है इसका भी सेम चीज़ 45 है डबल कर दो 90 और यह चीज़ दिमाग में करने है ठीक ऐसे लिखना नहीं है पैतालिस का डबल 90 हो गया अठारा का आधा 9 हो गया तो 991 आने 810 खतम तो बस अब 810 को इसमें एड करो 2410 2410 में अगर 70 आप माइनस करोगे तो कितना बचे बचेगा आपके पास 2410 में 780 माइनस करोगे तो कितना बचेगा आपके पास 1630 यह आपका अंसर सही है सभी का चलते आगे देखो सेशन थोड़ा सा स्लो आपको लग सकता है क्योंकि मैं दोस्तों सिखानी की कोशिश करूँगा यहाँ पर यहां हम सिर्फ प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं मैं सिखानी के लिए आया हूँ तो आज का सेशन अगर आप यह सोच के आएंगे बस इसका अंसर दीजे जल्दी से 704 आंसर यहां पर आ रहा है तो दोस्तों देखें सिंपल से चीज बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा अगर आप इसको इस तरफ लेकर आते हो और इसमें 232 को माइनस करते हो तो 132 बचेगा यहां उसमें यह 32 एड करोगे तो 164 बचेगा 540 को इसमें एड करों तो आपका आंसर आ जाएगा 4,6,4,10,1,704 नहीं समन में आए एक बर फिर से समझाता हूँ ध्यान से सुनिएगा यह वाली वेल्यू को आपको सबसे पहले देखना है 800 का 25% निकालना है 25% का मतलब क्या होता है 1 by 4 होता है तो आप सीधा-सीधा 800 को देखो यहां पर यह 800 दिख रहा है डिवाइड बाइड बाइड अच्छा डिवाइड करना है परसेंटेज नहीं है 800 का 800 डिवाइड बाइड बाइड 25 करना है तो अगर 100 को आप 25 से डिवाइड करते हो 4 आता है तो 800 को पच्छी से डिवाइड करोगी तो कितना आएगा 8, 4, 32 आएगा इसमें अब इस वाली वेल्यू को देखो आप 5, 6, 7, 704 यह आपका आंसर बड़ा सिंपल है यार कुछ नहीं है नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी बनाईए आंसर दीजे चलिए तो यहाँ देखते हैं दोस्तों यह देखो यह question mark जो है इसका मतलब क्या है ठीक है multiplied by यह root over 49 मतलब यह 7 हो जाएगा 175% का fraction value क्या होता है एक सबसे पहले important चीज होती है calculation अगर आपको fast करना है तो आपकी fraction value जो है आपको पता होनी चाहिए जितने ज्यादा से ज्यादा fraction value आपको पता होगा उतना आपके लिए calculation जो है वो आसान होते जाएगा तो अगर 175% की हम बात करें तो total कितना होता है 175% fraction value बताओ 175% कितना 25% कितना होता है 1 by 4 तो 25-25 करते-करते-करते 7 times आप करोगे तो 175 होता है तो 7 by 4 ठीक यह हो गया इसका यह इतनी value को हमने लिख दे 7 by 4 यह 76 है यहां लिख दो 76 आप देखो इसको डिवाइड करना है यह जो डिवाइड करना है 38 से तो यहां पर इसे 38 से डिवाइड कर दो मल्टिप्लाइड किस से करना है भई 72 से और डिवाइड किस से करना है 9 से अब देखो यह simple से यह 2 time कट रहा है यह 9 से 8 time कट रहा है यह 4 से 2 time कट रहा है 7, 2, अच्छा यह 7 को इस तरफ लिया हो नीचे में यहां पर तो इस 7 से 7 कट जाएगा दो इंटू दो चार आपका आंसर नेक्स्ट देखें दोस्ते यहां पर क्या करना है इस तरफ की value जो है यह बड़ी आसान दिख रही है आप ऐसे ओरली calculate कर सकते हो 148 में 20 add करना है तो 168 हो जाएगा अब यह 136 को अगर आप 168 में माइनस करोगे तो कितना होगा क्योंकि इधर यह जो 136 दिख रहा है इस तरफ लेकर जाओगे तो माइनस हो जाएगा ओरली करने की कोशिश करिएगा ठीक है यहां कितना हुआ 148 और 20 यानि 168 दिमाग में रखो 168 168 में अगर मैं 36 68 में 36 माइनस करो कितना होता है 68 में अगर मैं 36 माइनस करता हूँ 32 आता है तो आपको यहां पर क्या बोला गया है 16% of x is equal to 32 ऐसी कौन सी value है जिसका 16% 32 होता है 200 100 का 16% 16 होता है तो 200 का 16% 32 होगा simple सी चीज बिल्कुल exam level के question करवा रहा हूँ दोस्तों mock test program में आपको ऐसे question नहीं मिलेंगे क्योंकि mock test में थोड़े से calculated questions होते हैं पर आप exam देने जाओगे guarantee देता हूँ ऐसे ही questions आपको देखने को मिलेंगे 100% guarantee warranty भी नहीं है और 99.99% भी नहीं है पूरी की 100% की guarantee है ऐसे ही simplification आपको या approximation आपको exam में देखने को मिलेंगे इसी level के अब देखे दोस्तों मेरा यहां पर ना थोड़ा सा तरीका डिफरेंट रहता है क्यों रहता है उसके पीचे का reason बताता हूँ क्या है cubes और squares तो हरको याद करता है banking exam के लिए जैसी हम गुस्ते हैं तो जब भी हम quant की class में जाते हैं मैंने 2016 में जब coaching की थी तो class में जाते साथ पहले दिन हमारे teacher ने बोल दिया कि भाईया 30 तक का cube याद होना चाहिए और 50 तक के square याद होने चाहिए वरना bank exam नहीं निकलेगा तो मैं पहले दिन ही डर गया था तो याद करने बैड गया था नहीं हो पाया तो इसका तरीका में बता रहा हूँ मुझे याद नहीं रहता मैं इसलिए अगर आपको याद नहीं है क्यूब अगरा तो भी आप solve कर सकते हो कैसे कर सकते हो ध्यान से सुनिएगा यह जो value दिख रही है कितनी दिख रही है आपको 12 दिख रही है 12 का cube है आप तीन बार लिख लो ऐसा थोड़ा सा समय जादा लगेगा दूसरों से अब्यस्सी बात है भई क्योंकि आपको याद नहीं है तो थोड़ा समय तो जादा लगेगा तो यह तीन बार इसको लिख लो multiply by यह 15 दिख रहा है आपको और divide किस से करना है यह 18 से divide करना है प्लस वाली value जो भी है x मान लेते हैं तो यह प्लस वाला जो है इसको रहने देते हैं और इधर 14 का cube है मतलब हम बोल सकते है 14 इंटू 14 इंटू 14 आप इसको इस तरीके इससे भी solve करोगे तो कोई बहुत दिक्कत नहीं आएगी हाँ calculation थोड़ा सा आप लोगों के हो करना पड़ सकता है ज्यादा महनत लग सकती है बस और कुछ नहीं तो तीन से इसको काटेंगे 5 3 15 और 6 हो गया 6 से इसको काट देंगे 2 हो गया 5 2 10 हो गया अब 12 का square तो पता होता है भी सभी को 144 होता है 12 का square 144 होता है और 5 2 10 तो 1 0 इसमें add कर दो यही value आई थी हाँ या ना इस तरफ जब आप solve किये थी यही value आई थी easy हो गया calculation हमारे लिए अब same चीज उस तरफ आपको करना है तो आप क्या करोगे इस वाली value को इसको तो आपको करना पड़ेगा भी 14 का square कितना होता है स्क्वेर तो पता होना चीज अटलीस बीस तक 14 का square कितना होता है 1 96 multiplied by 14 करो कितना होता है भी मुझे cube नहीं पता है इसलिए बताईए 27 4 4 चलो अच्छी बात है याद है जिनको भी जिनको याद नहीं पुशिश करिए याद करने कि नहीं होता है तो टेंसे लेने की ज़रूरत नहीं है बिना याद कि यह निकलते हैं पेपर ठीक है मैंने निकालें बहुत सारे और इस बार भी निकालूंगा चैलेंज है यह 1440 इधर माइनस करो कितना अंसर आ रहा है वह 1440 माइनस करेंगे चार वाला अंसर यानिकी यह अपका आंसर वनेगा 1304 अच्छा आज मैंने जो मौक दिया है दोस्तों ऐसे कैल्कुलेशन करकर के दिया हूं कि इतने माच थे 67.5 आउट ओफ 80 अठारा का स्क्वेर निकाल रहा था अठारा का स्क्वेर भूल गया था मैं अठारा का स्क्वेर अठारा करके निकाला हूं फिर भी इतने नंबर है तो में चीज यह होती है कोई आपको यह बोल दे कि आरे ऐसे नहीं होगा करके दिखाना है चलिए तो यह क्वेश्चन है यह क्लास चलिए दोस्तों कुछ क्वेश्चन से अर्फमेटिक के बनाते हैं इसको जल्दी से बनाएं 30-40 सेकंड का समय आप लोगों के पास ट्राय कीजिए एक बार फिर मैं प्राय समझाता हूं इसको अब बिल्कुल बेसिक से समझाओंगा जिसको नहीं आता है तो भी टेंशन लेने जौरत नहीं है आज तो पूरे मूड में आया हूं सारे भाग भी जाएंगे दोस्तों भी पढ़एंगे तो भी मैं बढ़ एक दम पूरे दिल से पढ़ाऊंगा प्राय समझा. कि काफी सारे लोगों के आंसर आ गए जिनके नहीं आया दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको मैं एक ही चीज बोलूँगा कितने लोग हैं यहाँ पर जिन से नहीं बनाई है जल्दी से एक बार नोगों लिख देजिए जल्दी से एक बार नो लिख दीजिए जिनको शमझ नहीं आ यह सोब्ड हो पाया आपको सिर्फ ओर आपको आफ्शिस के बाप कुछ समय समय UC अब सिर्फ और सिर्फ आप अपनी copy में सिर्फ देखना नहीं है, जो मैं कर रहा हूँ, जो मैं लिख रहा हूँ, जैसा लिख रहा हूँ, बिल्कुल ऐसा लिखना है। 18% students failed in Hindi and 32% students in history 20% students failed in both the subjects इस आप यहां पर देखों दोस्तों हमको दो सब्यक्त दिख रहे हैं कौन कां से दो सब्यक्त दिख रहे हैं भाई एक तो हमको दिख रहा है Hindi और एक हमको हमको दिख रहा है हिस्ट्री एक हमको दिख रहा है हिंदी एक हमको दिख रहा है history अब यहाँ पर आपको बोल रहा है 48% कोई भी value खुद में 100% होती है ठीक है कोई भी value हिंदी वाला अपने आप में 100% होगा history वाला अपने आप में 100% होगा और ये दोनों मिला कर भी अपने आप में 100% होगे ठीक है तो कोई भी value खुद में 100% होती है, अगर बोल रहा है कि हिंदी वाले, 48% students failed in हिंदी, तो हिंदी में fail होने वालों की संख्या कितनी थी, 48% थी, तो pass कितने हुए होंगे, 52% हुए होंगे pass, सेम चीज, history की अगर हम बात करें, तो history में कितने लोग fail हो गया है, 32% लोग fail हो गया है, तो pass कितने लोग हुए होंगे, वह कोई भी value खुद में 100% होती है, अगर 32% fail हो गया है, मतलब 68% pass हो गये थे, अब दोनों मिलाकर भी तो 100% था, मतलब टोटल, जिसको हम बोल सकते हैं, टोटल, बोथ, ऐसा बोथ लिख लो, बोथ मिलाकर खुद में 100% था, अब बोथ मिलाकर आपको क्या बोला, 20% of students failed in both the subjects, दोनों मिलाकर ये भी अपने आप में 100% होता है, ठीक है, तो इसमें अगर fail होन होने वाले लोग 80% होंगे, हाँ या ना, recorded है, सौरब जी नहीं, live चल रहा है, अब इसकी बाद आप लोगों को क्या बोला, if the number of students who passed the examination was 880, if the students who passed the examination was 880, 880 लोग हैं, जो examination को pass किये हैं, how many students appeared in the examination, if the examination consisted only of these two subjects, तो दोस्तों आप लोगों को बोल रहा है कि जितने भी लोग पास हुए हैं, वो सिर्फ और सिर्फ 880, अब यह जो पास हुए हैं, वो किसकी बात कर रहा है, इस line का मतलब बताईए मुझे, यह क्या बोल रहा है, if the number of students who passed the examination was 880, इसका मतलब क्या है, वो 880 कौन है, क्वालिटी दोस्तों क्वालिटी तो बहुत बढ़िया चल रही है, मैं भी यूट्यूब पे ही देख रहा हूँ, इंदर कमेंट्स अगरा आपके, तो रिजॉल्यूशन थोड़ा सा बढ़ाईए, रिजॉल्यूशन थोड़ा सा बढ़ाईए, सही हो जाएगा, चेक कर लो यार एक बर रिजॉल्यूशन कितना है, अपना कितना रिजॉल्यूशन दिखा रहा है, दोस्तो क्वालिटी तो बढ़िया है, 360 में भी अच्छा चल रहा है, 480 में भी अच्छा चल रहा है, दोस्तो क्लियर है, बिल्कुल सब कुछ सही चल रहा है, ठीक है, तो रिजॉल्यूशन थोड़ा सा बढ़ाईए, सब सही चल रहा है, सब बढ़िया है, 4K कैमरा यूज़ कर रहे हैं भई, ठीक है, तो यहाँ पर कहा थे भई, हम कौन सी लाइन पूछ रहा था, मैं हाँ, यह देखो, यह जो बोला है आपको यहाँ पर, if the number of student who passed the examination was 880, तो यह 880 कौन से लोग हैं, जो दोनों सब्जेट्ट पास की हैं, एक गाना लगाना पड़ेगा, एक गाना मैंने आपको बताया, परसेंटेज का, जो दिया है, उसको उसी के परसेंटेज से डिवाइड करते हैं, जो निकालना है, उससे मुल्टिप्लाय करते हैं, तो यह 880 का परसेंटेज कितना होगा, सोचिए थोड़ा सा दिमाग लगाईए तीनों चीज़े मैंने यहाँ पर लिखी हुई है थोड़ा सा दिमाग लगाईए इसमें देखी आंसर आपका इसी में छुपा हुआ है कितना परसेंट ऐसे लोग हैं जो 880 के बराबर होंगे काफी लोग बोर रहें 40% बिल्कुल सही है असी कैसे बोल सकते हैं दोस्तों आप एक चीज़ समझिए देखो जितने भी बच्चे पेपर दे रहे हैं यही दो सब्जेट दे रहे हैं ठीक है एक एक जामपल के तौर पर आपको बताता हूँ कि जो भी पेपर देने जा रहे हैं वही लोग हिंदी का भी पेपर देंगे वही लोग हिस्ट्री का भी पेपर देंगे ठीक है तो अगर हिंदी वाले लोग जो पेपर दे रहे हैं उसमें से 48% फेल हो गए तो पास कितने हुए? 52% लोग पास हुए है हम यह बोल सकते हैं कि total student जो थे वो एक ही subject में पास हुए 52% लोग इसमें और वही चीज अगर हम बात करें यहाँ पर history की तो history में किते हैं 32% लोग फेल हुए 38% लोग पास हुए है तो भई अगर मैं यहाँ पर देखू passing percentage पासिंग percentage अगर मैं देखूं तो यहाँ पर कितने लोग पास हो रहे है यहाँ पर कितने लोग पास हो रहे है 52% लोग यहाँ पर कितने लोग पास हो रहे है 68% लोग दोनों को अगर हम add कर देते हैं माल लेते हैं double कर देते हैं इसको बही ये जितने भी लोग पास हुए हाला कि ये बच्चे वही है same to same है ठीक है बच्चे चेंज नहीं हो रहे बच्चे वही लोग है जो हिंदी का पेपर भी दे रहे और वही बच्चे है जो हिस्ट्री का पेपर दे रहे ये 52% लोग है जो पास हो रहे हैं ये 68% लोग पास हो रहे हैं दोनों मिलाकर कितना होता है 120 लेकिन जब दोनों मिलाकर हम देख रहे हैं तो यहां तो हमको 80 दिख रहे है जब आप यहां पर दोनों को मिला रहे हो तो यह आ रहा है 120 लेकिन जब हम यहाँ पर देख रहे हैं दोनों को मिला कर तो यहाँ पर आ रहा है 80 और यह बोल रहा है आपको कि पास होने वाले जो लोग हैं वो 880 है अब बताईए कितना परसेंट होगा जो भी लोग 80% बोल रहे थे अब सोच के बताओ आंसर जल्दी 40 होगा बिल्कुल सही है दोस्तों जितने भी लोगोंने बोला देखो क्योंकि यहाँ पर क्या कर रहे हो आप यह वाले भी पास हो रहे यह वाले भी पास हो रहे दोनों को एड कर दिया मतलब हमने यह मानले डबल हो गया बट actual में pass कितने हुए थे 80% हमको वो 120 दीख रहा है मतलब extra कितने थे 40% थे उस 40 को इसमें से हटा दो मतलब सिर्फ और सिर्फ 40% ऐसे बच्चे हैं जो दोनों सब्जेट में pass हुए है जो दोनों सब्जेट में pass हुए हैं मतलब एक तरीके से पास हुए हैं बोल सकते हैं क्योंकि यहां पर क्या बोला है अगर 880 जो दिया है उसको उसी के percentage से multiply करेंगे और जो निकालना है उससे multiply करेंगे तो आप कांसर आजाएगा वाइस सोब प्लस पीड में कीजिए दोस्तों प्लस की class में नहीं करवाता नहीं प्लस की questions है तो मैंने जितने भी प्लस वाले students उनको मैंने पहले बोला था कि मैं आराम से समझाओंगा एक एक चीज समझाओंगा तो wait करिए थोड़ा आराम आराम से समझेंगे कितने लोगों को समझ में नहीं आया नो लिख दीजे इसका एक और तरीका है वेन डाइग्राम वाला उससे भी मैं समझाओंगा देता हूँ अब तक बाकी लोग आगे चलो अगला question बनाईएगा इसको मैं लिख लेता हूँ बाकी लोग next question बनाऊ जिनको नहीं समझ में आया वो इधर ध्यान दीजेगा दो subject है बाकी लोग question बनाऊ ठीक है ये है हिंदी और ये है history ठीक है कितना कितना percent थे देख के बताओ तो निरेश Hindi pass वाले कितने थे अगर बावन और 68 ठीक है अगर दोस्तों जो pass होने वाले थे नहीं यहाँ पर देख लो यह जो pass होने वाले थे यहां के बावन परशंट थे यहां के 68 परशंट थे अगर मैं सिर्फ यह pass का यहां पर दोनों का बनाता हूं कुछ लोग हिंदी में पास होने कुछ लोग हिस्ट्री में पास होने कुछ दोनों में पास हुए होंगे तो अगर हिंदी वाले बावन परशंट थे और यह वाले 68 परशंट थे हमको तो टोटल 100 परशंट बच्चे तो बढ़ नहीं सकते हैं बच्चे तो सिर्फ 100 परशंट ही हो सकते हैं तो यहां पर common area में कितने लोग आएंगे यह हम कैसे निकालते हैं यह कैसे निकालते हैं आपको क्या करना है बस यह देखना है कि टोटल कितने पास हुए हैं वो आपको यहाँ पर दिख रहा था 80% लोग पास हुए हैं पर जब आप देख रहे हो कि यहाँ पर यह 68 और यह 52 दिख रहा है 68 और 52 को जब आप एड़ करते हो तो होता कितना है 120 अगर उसमें आप टोटल वाले को माइनस कर दोगे 80 को तो बचता है 40 ठीक यह 40 को अगर आप यहाँ कॉमन रखते हो ना अब देखो 52 में से 40 इस सरकल में है हिंदी के 12 लोग यहाँ आ जाएंगे इस 68 में से 40 लोग यहाँ पर दिख रहे है 28 लोग यहाँ पर आ जाएंगे अब आप पूरे को अड़ करके देखो 80 दिख रहा है 28, 12, 40 और 40 80 दिख रहा है यह टोटल तीनों मिलाकर मतलब 80 लोग पास हुए थे जिसमें से हिंदी में 52 लोग पास हुए है हिस्ट्री में 68 परसेंट लोग पास हुए है इस वाले सरकल को देखो 12 और 40 यह लोग पास हुए हिंदी में यह भी ठीक है और टोटल भी एक सांथ देख लो आप 40, 28 और 12 असी जो कि आपको बोला था टोटल में 80 लोग पास हुए है इसलिए ऐसा किये थे हम समझ में आया आब तो जो common value आई थी ना वो 40 कैसे आई थी उम्मीद करता हूँ इसके थुरू आपको समझ में आ गया हो चलिए इस question को बनाईए अब जल्दी से यह basic तरीका होता है Venn diagram वाला हाला कि यह चीज मैं आप लोगों को casulate में सिखा दूँगा casulate पूरा इसी से बनता है इसका आंसर कितना आ रहा है जल्दी बताईए 330 काफी लोगों को आंसर दे रहे हैं किन से नहीं बना भे जल्दी से no लिख दीजिए जल्दी से no लिख दीजिए जिनका आंसर नहीं आया कर दूँए जल्दी बताईए चलिए तो उसको स्टार्ट करते हैं इसको थोड़ा सा भी स्पीड बढ़ाएंगे ठीक है जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे स्पीड बढ़ाएंगे एक ही क्वेशन हुआ है स्टूदेंट से यहां लिख देते हैं रुंग्टा कॉलेज भी मेरा ही कॉलेज था जहां पढ़ा था साथ परशन ऑफ दे स्टूदेंट सार्ट जो हैं वो क्या हैं भी बॉइज है टेक है गल्स कितनी हो जाएंगी क्योंकि कोई भी वेल्यू खुद में 100 परशन होती है साथ अगर बॉइज है तो 40 गल्स हो जाएंगे आगे आपको बोल रहे हैं दे रेस्ट आर गल्स फर्दर 15 परशन ऑफ दे बॉइज और साड़े साथ परशन ऑफ दे गल्स अर गेटिंग अ फी वेवर अब बोल रहा है 15% of the boys कोई भी वेल्यू खुद में 100% होती है अब आपको क्या बोल रहा है 15% boys जो है उनको फी वेवर मिल रहा है तो या तो आप 60% का पंदरा निकालो वही आसानी होगी आपके लिए तो 60 का 15% निकालो कितना होता है 60% का अगर मैं 15% निकालो तो 6 और 3 नौ होता है मतलब हम बोल सकते हैं कि boys जो है उनको 9% को फी वेवर मिल रहा है तेम चीज क्या बोला है आपको 1.5% of the girls are getting फी वेवर तो अगर 40% का हम 1.5% निकालना चाहें तो कितना हो जाएगा 3% लड़कियों को फी वेवर िजो है माफ हो रही है या छूट मिल रही है इब the number of those getting a फी वेवर is 90 जिनको फीस की छूट मिल रही है वो टोटल मिलाकर 90 है ठीक है? तो यह देखो, इतने लोगों को fees की छूट मिल रही है, इतने लोगों को fees की छूट मिल रही है, टोटल मिलाकर 9 और 3, 12 परसेंट लोगों को fees की छूट मिल रही है, और उसकी value आपको कितना दिया हुआ है, 90? अब लिए, find the total number of student getting 50% concession, if it is given that 50% of those not getting a fee waiver are eligible to get half fee concession, भई अगर 12% को fees की छूट मिल रही है, तो बचे कितने? कोई भी value खुद में 100% होती है, अगर 12% लोगों को fees में छूट मिल रही थी, तो बोल रहा है बचे हुए लोग जिनको fees में छूट नहीं मिल रही थी, कितने बच 88, उसके आधे लोगों को, यानि 44% को 50% का concession दिया जाएगा, मतलब हमको ये value find करनी है, गाना लगाना है, जो दिया है, उसको उसी के percentage से divide करते हैं, और जो निकालना है, उससे multiply करते हैं, कर दो भी, कितना हो जाएगा, इसको 6, 6 से काट देते हैं, 6, 2, 12, 15, 2 से काट देते ह 23, कितना है, 330, है simple, देखके बहुत बड़ा लग रहा है question, बहुत लोगों ने नहीं बनाया होगा इसको, देखके बहुत बड़ा लग रहा है, यह बापरे पतनी क्या आ गया, कुछ नहीं है, बड़ा simple है, यह ऐसा flow chart छोटा सा बना लिया करो, कभी भी अगर दिक्कत होती ह तो इससे आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, next question चलिए जल्दी से बनाईए, राधिकाची पूछ रही है, 44 कैसे, 44 कैसे, देखो, जो 44 आया है ना, आप सबसे पहले तो यह देखो, 60% boys थे, और 40% girls थे, इसके 15% को छूट मिल रही है, 15% इसका होता है, 9%, इसके 7. साड़े साथ परसेंट को छूट मिल रही है, तो साड़े साथ परसेंट इसका होता है, 3%, मतलब इतने लोगों को छूट मिल रही है, पूरे 100 में से 9 और 3, 12% लोगों को छूट मिल रही है, तो 88% लोग ऐसे होंगे, जिनको छूट नहीं मिल रही है, तो question के आखरी दो लाइ क्वेशन हम दे रहे हैं उनकी संख्या बताओ कि कोई कह रहा था ऐसे क्वेश्चन प्री में नहीं आते कि इससे भी हलवा आते हैं क्या कि इससे हाड तो नहीं देखता है मैं तो नहीं देखा इससे हाड कभी मॉक देते समय लोग दो बहुत हाड होते हैं आप स्मार्ट के अर्थमैटिक देखें कभी थर बोलने वालों को बोलने टो इजांने जाएंगे न मैं भी झाओंगा आप भी जाओंगे देख लिए PO में भी RRBPO में तो आते हैं भई IBPS PO में भी आते हैं SBI PO का नहीं बोल सकते हैं IBPS PO में भी आते हैं ऐसे ही question easy easy RRBPO में भी आते हैं तभी तो भई इतने लोग नंबर बनाते हैं वरना इतने नंबर कैसे आएंगे 70-80 तक नंबर आते हैं लोगों के आई बी पी एस पी ओ में जल्दी इसका आंसर दीजिए चलिए दोस्तों काफी लोगों के आंसर आ रहे हैं बी चलिए जितने लोगों से बन गया बहुत अच्छी बात है जिनसे नहीं बना इधर ध्यान दीजिएगा तो यहां देखे दोस्तों क्या question क्या पूछ रहा है आपसे machine depreciates in value each year at the rate of 10% of its previous value अपनी value की जो भी values की होगी वो 10% से depreciate करते जा रहा है हर साल ठीक है उसके बाद बोल रहा है however every second year there is some maintenance work so that in that particular year depreciation is only 5% बोल रहा है कि every second year हर दूसरे साल में कुछ maintenance का काम चल रहा है जिस वज़ा से 5% का depreciation होता है depreciation मतलब गिर रहा है price गिरने को बोलते है depreciation ठीक है of its previous value ठीक है if at the end of the fourth year चौते साल के end पे the value of machine stands at 146205 then find the value of machine at the start of the first year कोई भी value खुद में 100% होती है ये line को याद रखो भई इसको ना अपने मतलब अपने जहन में बसा लो कोई भी value खुद में 100% होती है मान लेते हैं कि पहले साल जब वो company ठीक है अब पहले साल क्या होगा 10% से उसका depreciation होगा मतलब 100% में 10% कम करेंगे तो कितना होने वाला है 90% होगा होगा 90% कोई भी value अपने आप में 100% होती है उसमें जब आप 10% की depreciation करोगे तो कितना हो जाएगा 90% अब इसका भी आपको 5% गिराना है तो ऐसे करते करते किया यह सब point में आएगा तो यह मत करो तो क्या करना है इसके अलावा यह नहीं करना है तो अगर यह नहीं करना है तो क्या करेंगे हम ऐसा मान के चलते हैं कि जब वो company start हुई तो उसकी एक कुछ valuation होगी हमको नहीं पता और जो चीज हमको नहीं पता उसको हम क्या बोलते हैं ठीक है अब क्या बोरा second year कुछ maintenance होगा तो सिर्फ 5% से value गिर रही 5% से value गिर रही है मतलब कोई भी value अब यह पूरी value है ठीक है एक साल के बाद तो यह value पूरी अपने आप में 100% है अब 5% की गिरावट होगी मतलब सौ में 5% गिर गया मतलब 95 तो multiplied by 95 by 100 आप इसको 19 by 20 भी लिख सकते हो 5 से काटके आपकी चौइस है ठीक है मैं beginners के हिसाब से बता रहा हूँ अब यह पूरी value अपने आप में 100% है यह पूरी value अपने आप में 100% है ठीक है अब फिर से 10% गिरेगा 9 by 10 लिखो ठीक है मैं beginners के साब से बता रहा हूँ दोस्तों जब आपके practice अच्छी खासी हो जाएगी न तो आप इतना लंबा चौड़े words यह नहीं लिखो गया इतना सब कुछ होने के बाद बोल रहा है कि चार साल के बाद जो यह valuation थी वह कितनी हो गई 146205 तो आपको x की value निकाल नहीं है तो निकाल सकते हो भई इसको सब पूधर ले जागे काट पिट बराबर कर दो तो simple सी चीज दोस्तों जो मैंने बोला आपको इतना सब ना लिख कर हम क्या करते हैं जब हमारी practice अच्छी हो जाएगी तो हम सिर्फ 9 by 10 लिखेंगे यहां भी 9 by 10 लिखेंगे और इसको हम क्या लिखेंगे जब 5 से काटते हैं तो या आता है 19 by 20 या दोना चाहिए ठीक है या दोना चाहिए कि 19 by 20 होता है 19 by 20 होता है 19 by 20 होता है तो यह चीज को आपको solve करना है आपका answer आ जाएगा तो करके बताईए दोस्तों जल्दी से कितना आएगा calculation करिए फटा फट 5% 2 बार क्यों देखंए 5% क्या है वो आपको क्या बोला हर second year, every second year बोल रहा है every second year, मतब एक साल 10% होगा, उसके अगले साल 5% होगा, फिर 10% होगा, फिर उसके अगले साल 5% होगा, तो भई एक बार 10%, फिर 5, फिर 5 हो गया, चार बार का करके उतनी value आनी चाहिए, अभी इसको solve करो, कौने CND वाला, calculation नहीं करना चाहते, तो CND बोल दे रहे हो, गलत बात है अब ही है, देखो इसको, जल्दी solve करो, आगे चलेंगे फिर, दोस्तों, कुछ लोंग ये बोल रहे है, आंसर, कुछ लोंग ये बोल रहे है, calculate करके देखिए, इसको जल्दी से कितना आ रहे है, तब तक चलते है, next question पर, जल्दी बनाईए, question देखकर डरना नहीं है, दोस्तों, आप लोगों को, ठीक है, बहुत बड़ा दिखने में सिर्फ हो सकता है, बनाने में बहुत आसान होगा, फोली speed बढ़ाते जाएंगे, दोस्तों, धीरे-धीरे जैसे-जैसे समय बढ़ते जाएगा, ठीक है, दोस्तों, आंसर सहीं दे रहे थे, बिल्कुल दो लाग वाले जादा लोग थे, और आंसर सहीं था, ये वाले जितने भी दे रहे थे, गलत दे रहे थे, calculation एक बड़ चेक करिएगा, अपनी, कुछ लामबा ही ले ले लेते हैं, मेरा भाई ही है, एक शित लामबा, कजिन है, इकाद question बनाके अब थोड़ा सा डियाई वगर करते हैं पहले उसके और फिर से arithmetic पर आएंगे, पूरा इसको जो भी काम दिया गया है, तीन काम, 5 is to 4 is to 2 के ratio में time इसको दिया गया, यहाँ पर लिख देते हैं time, time जो allot किया गया है, 5-4-2 के ratio में allot किया गया है, अब बोल रहे हैं पर jobs are needed to be done individually, हर काम को अलग-अलग उसको करना है, but due to some technical snag, 10% of the time allotted for each job gets wasted, 10% जो है हर उस चीज का time जो है वो waste होते जा रहा है, हम ऐसा मानके चलते हैं, जिसमें percentage calculate करने में हमको आसानी हो, क्योंकि 5 का percentage अगर आप निकालना चाहोगे, तो वो point point में आएंगे, चार के में भी percentage calculate करोके point point में आएगा, तो हम क्या करते हैं, इसको ऐसी value ले ले लेते हैं, जो हमारे लिए आसान हो, इसका 10% कितना होता भी 5 होता है वो वेस्ट हो गया तो बचा कितना 45 इसका 10% 4 होता है तो बचा कितना 36 इसका 10% वेस्ट हो गया तो बचा कितना 18 तो हम बोल सकते हैं कि अब इनका ये इतना इतना समय बचा है बोल सकते हैं ऐसा हाँ या ना आगे आपको क्या बोल रहे है there after owing to the lack of interest he invested only 40% 30% and 20% of the hours of what was actually allotted to do the three jobs individually find how much percentage of the total time allotted is the time invested by Akshit Lamba अब आपको क्या बोल रहे है भी repeat करना फिर से कर देते हैं देखो आपको बोल रहे है कि Akshit Lamba को तीन काम दिये जाते हैं ठीक है और उन तीन काम के लिए अलग-अलग उसको individually time दिया जाता है 5, 4 और 2 के ratio में हमने उसको 50, 40, 20 मान लिया अब और है कुछ technical issue की वज़ा से काम जो है वो 10% का जो समय है वो waste हो गया तो भई 10% इसका waste कर दो, हटा दो, 45 बचा, इसका 10% हटा दो, 36 बचा, इसका 10% हटा दो, 18 बचा इतना समय waste हो गया, अब ये समय बचा है बट अब भई 10% समय waste हो गया, ठीक है, उतना time waste हो गया और irritated भी हो जाता है बंदा रहे, time waste हो गया तो अब lack of interest आगया, भी मन नहीं कर रहा हो करने का काम he invested only 40%, 30% and 20% of the hours of what was actually allotted to do the three jobs तो इसने जो भी time आपको दिया हुआ था, उसका कितना कितना समय उसने invest किया है 40%, तो इसका 40% कितना होता है, आच बचा, 20 दूसरे वाले में देखो 30%, इसका 30% कितना होता है, चारतिया, बारा and 20% of the hours, तो 20% इसका कितना होता है तो बोल रहा है, उसने बस इतना इतना काम किया, उसने सिर्फ इतना काम किया तो actual मैं आपसे पूछ किया रहे है हाँ पर find how much percentage of the total time allotted is the time invested by अक्षित लांबा तो उसने invest कितना किया भी, इतना time invest किया है उसने और total time allotted कितना था, ये था ये total कर लो, इतना time allotted किया गया था, 50, 40, 90, 20, 110 इसको time allotted किया गया था, और इसने काम कितनी देर किया है कितना इसने time invest किया है find how much percentage of the total time allotted is the time invested by अक्षित नामबा तो इसने कितना समय इंवेस्ट किया जल्दी बताओ 36 divided by 110 multiplied by 100 ऐसी बोल रहे हूँ कुछ लोगों के दिमाग में यह चीज भी आ रही होगी अब बताइए आंसर क्या है आप लोग को बताना है कौन सा सही है हुं आ बता हूं आप लोगों में तो अतर दोस्तों ठीक है और अप 32.72 सम्थिंग कुछ आ रहा है बिल्कुल सही आंसर है 32.72 देखे यह कैसे कुछ लोगों में आता है यह वाला डाउट इसलिए मैं यह चीज को लिखाता है यहाँ पर क्या डाउट आता है न कुछ लोगों को यह लगता है सर जो टाइम वेस्ट हो रहा है जो इंटरनेट बंद नीं इंग नष्ट कौन को आप लोगों को इस व को इसे इतना ही इन्वेस्ट किया Ugh वह उसको केस्व करना है ठीक है चलिए तो एक दोस्तो में डी आइए दिखाता हूँ आप लोगों को इसको बनाने की कोशिश करिएगां अब यह सब बनाएंगे हम इसका data देखो, समझो, इसके अगले questions आप लोगों को दिखा रहा हूँ, हर थोड़ी थोड़ी देर में question आपको दिखाये जाएंगे, हर एक मिनट, देड़, दो मिनट के बाद डंडन आने लगेगा, तो question next, next करके दिखाया जाएगा, पूरे 5 questions आप लोगों को बनाने और उ इसमें वोग, एक मिन वेट करिए दोस्तों, जल्दी data देख लीजिए, समझ लीजिए, चल्दी question दिखा रहा हूं दोस्तों, झाल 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 । झाल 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 करने की कोशिश करते रही है कि यहां पर क्या बोला गया है नो वाले हैं दो चार लोग है ठीक है तो यहां पर बोल राट रीड दे टेबल केरफुली और आंसर गिवन क्वेस्टिंस बिलो जो भी है टेबल किवन बिलो शोस परसेंटेज अफ टोटल नंबर ऑफिसे इन फाइफ दिफरेंट बैंक इन अ सिटी टोटल नंबर ऑफिसे इन फाइफ बैंक इन सब की वेल्यू आपको नो हजार बता दिया गया है निकाल सकते हो इजी है बई अब यहां पर क्या बोला टोटल नंबर ऑफ स्केल वन ऑफिसेर्स तो दो टाइप थी भी हो सकते हैं ठीक है आगे आपको क्या बोल रहे हैं पर देखो नोट में दिया टोटल ऑफिसर इस इकल स्केल उन प्लस स्केल टू तो अगर टोटल ऑफिसर में से स्केल वन वाले को माइनस कर दोगे तो scale 2 वाला जाएगा जैसे अगर मैं 9000 का 12% निकालू तो 1080 आता है उस 1080 में से अगर मैं 500 scale 1 वाले officers को हटा दू भगा दू तो बचे हुए जो 580 होंगे वो scale 2 वाले होंगे तो बस ऐसे ही करके आपको data निकालते जाना था ऐसे ही करके पूरा data निकाल लेते नहीं करना है दोस्तों गलती है यह देखो एक चीज़ बता रहो clerk का exam होगा ना कभी भी निकाल लो data लेकिन PO के exam में अगर आप data निकालने बैड़ गए तो मान के चलो कि आप बहुत बड़ी बेवकुफी कर रहे हो यहां पर स्टार्ट करते हैं यह तो बड़ा सिंपल है कि आप और है scale to officer in bank M हमको bank M का scale to officer निकालना है is what percent more than scale to officer in bank K तो हम दोनों का हमको क्या निकालना है इसका तो मैंने अब भी ज़स निकाल दिया पांसो असी ठीक है इस वाले का निकालते हैं तो 900 का 9000 का 27% कितना होता है 900 का 27% कितना होता है तो 27 इंटू 9 कर लो 27 इंटू 10 करोगे 270 होता है 270 में अगर आप 27 कम कर लो तो कितना होता है 243 आया ना 243 0 243 0 में से अगर 1000 scale 1 वाले हैं तो यह आपके scale 2 वाले होंगे तो अब आप से पूछा क्या है M वाले जो हैं वो K वाले का कितना परसेंट है What percent more than M वाले जो हैं वो इस वाले से कितना ज्यादा है तो गाना कौन से लगाते हैं कितना पॉण किस से multiplied by 100 कितना ज्यादा दिख रहा है ऐसे माइनस करके निकाल लो 0 13 में 8 के 5 13 में 5 के 8 850 क्या करेंगे कितना पॉण किस से अभी 850 ज्यादा दिख रहा है किस से ज्यादा है 580 से ज्यादा है multiplied by 100 00 कट गया 146.55 परसेंट आपका आंसर उमीद करता हूँ सभी का यह यह आंसर आया होगा next find the ratio between scale 1 अच्छा जो हमने निकाला वो लिख लिख के रखते जाना ठीक है उसको आप वो मत करना जैसे हमने यहाँ पर क्या निकाला था 1430 जो value आप निकाल रहे नो उसको लिख लिख के आप रखते जाओ 1430 यहाँ पर था 580 चलो अब क्या बोला है आगे देखते हैं find the ratio between scale 1 officer in L तो scale 1 L के कितने है 700 और O के कितने दिख रहे हैं भी 840 दोनों मिलाकर होता है 1540 इसका ratio आपको निकालना है किसके साथ scale 2 officer in bank L scale 2 officer कैसे निकालने है ठीक है scale 2 officer कैसे निकालेंगे देखो 9000 का 21% कितना होता है 9 दुना 18 और 9 याने की 1890 बोल सकते हैं 1890 में 1 8 9 0 का अगर 700 लोग जो हैं वो scale 1 वाले हैं तो हम बोल सकते हैं 1190 लोग ऐसे होंगे जो scale 2 वाले होंगे तो आपको 1190 के साथ इसका ratio निकालना था 00 कट या और यह किससे कटेगा 9 10 11 5 6 4 10 किसे कट रहा है यार यह 11 से तो कटेगा नही 5 साथ से कट रहा है साथ से कट रहा है दोस्तों मैंने कैसे चेक किया मैंने option से चेक किया 11 से नहीं कट रहा 5 से नहीं कट रहा साथ से कट रहा है यह आपका नहीं साथ से काटेंगे साथ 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 उन्चास 22 सत्रह ठीक यह आपका अंसर चलते हैं next question पर इसमें देखें क्या वरा out of total scale to officer in bank n तो अब हमको n वाले का निकालना है तो n वाले का कैसे निकालेंगे देखो भई आपको बोल रहें 9000 का 18% निकालो 9000 का 18% निकालो तो भई अगर मैं इसका 20% निकाल दू तो कितना होता है 9000 आठारा ययनि 1800 यजिए बीस परसेंट होता है एक परसेंट 90 है तो 2 परसेंट कितना होगा 180 तो अठारा सो में 180 माइनस कर दो 1620 आप का जाएगा भई तुरंत तुरंत अब इस 1620 में से 900 लोग जो है वो scale 1 वाले है 1620 में से 900 लोग जो हैं वो scale 1 वाले हैं तो हम बोल सकते हैं 720 लोग जो होंगे वो scale 2 वाले होंगे जितना orally calculation करोगे उतना ज़ाद आपकी speed बढ़ेगी काफी लोग बोलते हैं speed नहीं बढ़ेगी क्या करे orally calculation करो और कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप जो जितना orally question दिमाग में करोगे ना गलतियां होगी शुरुवात में मुझसे बहुत गलतियां होती थी पाट-पाट-छे-छे question गलत कर दो के 15-20 question बना के लेकिन कोई दिक्कत नहीं है डरना नहीं उन गलतियों को सुधार हो धीरे-धिरे की शुधरिए्ट की सारी चीजे़ साथ-सोबीस आ गया है आग्र पर देन टोटल नंबर फीमेल इसकी अचा 35 percent डाल मेल बोल रहा है ठीक है इसमें से 25 percent जो मेल हैं इसमें से 25 percent मेल है तो तो आपको बोल रहा है find total number of female scale to officer in bank end तो अगर 720 जो है वो इसमें से 25% male है तो 75% female होंगी 75% कितना होता है इसका 540 होता है कैसे निकाला मैंने कैसे निकाला मैंने इसका 25% कितना होता है 72 जो है वो 18 into 4 करने से आता है 25 25 25 25 25 के 4 portion अगर आप बनाते हो 18 18 18 तो 3 18 को अगर आप एड़ करते हो तीन बार 18 को एड़ करते हो 54 होता है यह सब चीज़े calculation दिमांग में करना है आप total number of scale to officer in all bank together तो भाईया अब तक हमने 4 लोगों के निकाल लिये हैं 4 के हम निकाल चुके हैं देख लो भी पीछे जाके यहाँ पर इसमें आया था 720 इसमें आया था 580 1190 और 1430 1190 और 1430 तो यह लिख लिख के रखते जाने हैं अपने पेज में एक सांथ सारा डेटा नहीं निकालना है अलग लग करके निकालना है अब क्या बोल रहा है आपको total number of scale to officer in all bank together मतला हमको इसका भी निकालना पड़ेगा तो इसमें भी सेम वही चीज़ करेंगे हम क्या करेंगे आपके पास कितना बच जाएगा यानि कि यह करना है जैसे मैं किया भी वैसे ही आपको करना है स्पीड अपने आप आएगी धीरे-धीरे करते-करते आएगी ठेक है इसके लिए तो हो गया 1140 सही है ना कुछ गलत तो नहीं है तो यह हो गया data निकल गया इसका तो क्या बोले total number of scale to officer in all bank together is how much more than total number of scale one officer in all bank together अब आपको यह पूरे को total करना है कि 120 आ रहा है कैसे नौदुन अठारा नौदुन अठारा नौदुन अठारा हाँ ठीक है यार मैंने एक चीज़ गलत लिखी कि एक मिनिट कि 1980 तो था और सुआ काउन था भी गयारा भीस फाला जबर्दस्ति कंश्यूस करते हो आंसर दे रहे हैं 1120 भाई यह 1140 सही है कुछ नहीं है सही है तो सही किया था मैं जबर्दस्ति अब देखो यहां पर क्या बोले आपको यह पूरा टोटल करना है यह पूरा टोटल करना है डिफ्रेंस आपको बताना है तो दोस्तों आप क्या कर सकते हो आप यह इस चीज कर सकते हैं कि आप डिफ्रेंस लेते जाओ जो मेरा तरीका है वाकी आपकी चॉइस है कुछ लोग क्या करते पूरा इसको एड करते है और उसके बाद फिर डिफ्रेंस निकालते वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, हर किसी की अपनी choice होती है, मेरी choice यह है, कि भई मैं direct difference निकालूंगा, 80 ज्यादा है, साथ 3, 4, 490 ज्यादा है, 14, 30 में 430 ज्यादा है, यह कितना है, 900 में 180 कम है, 11, 40 जो है, वो 840 से 940 से 1400 ज्यादा है, इतने को मैं पहले add कर लेता हूँ, इसको minus कर दूँगा, तो कितना हो गया भी यह हमारा, 4, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 1300, 1300 में 180 आप minus कर दो, यह आ गया आपका 120, answer, ठीक, चलते हैं आगे, मेरी खाल से आखरी question is, scale 1 officer in bank k, is what percent less than scale 2 officer in bank m, तो k का scale 1 कितना है, 500, scale 2 किसका बोल रहा है, n वाले का, अब भी जस्ट हमने निकाला है, n वाले का scale 2 कितना है, 720 है, तो आप से पूछा क्या है, scale 1 k का is what percent less than यह, तो इससे कितना कम दिख रहा है आपको, कितना कम दिख रहा है, 220 कम दिख रहा है, 720 से कम दिख रहा है, multiplied by 100, अब 20, इसको पहले 00 काट दो, इसको 11 कर दो, और इसको 36 कर दो, यह हो गया, 1100 divided by 36, और जाहो तो और काटते जो, और फिर निकालो, इसका कितना आएगा भी, देखो मेरा तरीका मैं बताता हूँ, मैं क्या करता हूँ, 36 तिया, 108 होता है, 36 into 3 करोगे, 108 होता है, मत्दद 30 के आसपास आना चाहिए, क्या हो रहा है, कुछ गलत कर दिये क्या मैं, कि सही है, 30 आ रहे हैं, हाँ, ठीक है, होता है यार, इक्जाम में भी ऐसा, कई बरना इदम फड़ाक से आंसर आ जाता है, उसका फिर सोच पर इतनी जल्दी कैसे आए, मैं नहीं कुछ गल्ति की होगी, इतनी जल्दी कैसे आगए, इतना असान थोड़ी ना आएगा एक्जाम में, अब फिर चेक करते हैं, जब कि हम उस चीज को 4-5 सेकेंड में कर चुके थे, फिर भी 20 सेकेंड उसको सोचने में हम वेस्ट कर देते हैं, सही है यह, तो जो तरीका बता रहा हो, वही है, देखो 36 इस इंटू 3 करके 108 आता है, 108 आता है ना, मतलब कि इंटू 3 और यह 0 का 0 लगा, तो मतलब 30 पॉइंट सम्थिंग सम्थिंग कुछ आंसा राना चाहिए, औप्शन कहीं नहीं दिख रहा है, मतलब नन ओप इस आपका आंसर, चलो एक डिय और बनाते हैं, या रुख जाओ, प ये बनाओ चलो, जल्दी से झालो, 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 जएता हैं, जलो, एकक री झालो, जल जलो, तो मतलब 30 यपकराइं, या या जब कहाई हैं, वuck झाल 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 बैटरी डाउन हो गई थी चलिए तो फिर से स्टार्ट कर देते श्याद नहीं सुनाई दिया होगा तो इसका आंसर कितना आया है इसका आंसर आया है फोर यर्स कुछ लोग दे रहे थे अंसर ठीक है तो देखो यहां पर क्या बोल रहा है जिनसे नहीं बना नो लिखने मैंने कहा था पता नहीं आपने सुना कि नहीं आ एक जन नो तो आ गया प्रगतिजी का और और ही है क्या तो यहां पर देखो बोल रहा है प्रेजेंट कि इसकी जो भी एज है फ्ल्ळाना धिंकर 10 माल लो अभी इसकी एज माल लो 10 है इसकी चार साल जादा है मतब 14 हो गई ऐसी होगा न तो अभी दोनों की एज जो है वो चार साल जादा है इससे अभी के बारे में बात करा अभी present के बारे में आगे आपको क्या बोल रहा है यहाँ पर if ratio of age काईरा to रमेश is decreased by 25% in next 4 year जब 4 साल के बाद इनकी age का ratio निकाला जाएगा तो वो 25% गिर जाएगा वो 25% कम हो जाएगा then find the present age of रमेश अब देखो इसको बनाने के बहुँँ से तरीके होते हैं मैं अपना अगर तरीका बताओ दोस्तों तो मेरा तरीका रहेगा हिट एंड ट्राइल ऑप्शन के थोग मेरा तरीकर है गा और बहुत सारे तरीके होते हैं से 50 तरीके होंगे हर टीचर आपको अलग-लग तरीके से बता देगा हर स्टूडेंट अपने अलग-लग तरीके लगाएगा इसमें कोई है ना चार साल मानता अगर मैं इसकी वैल्यू को दो मानता तो इसकी वैल्यू छह होती होती चार साल के बाद अगर हम बात करेंगे तो चार साल के बाद ये जो दो है ये बढ़के कितना हो गया ये जो दो है ये बढ़के कितना होता चै होता और ये जो चै है ये दस होता आपको बुला क्या गया है यहाँ पर अगर हम उनकी एज के रेशियो को 25% से डिक्रीस कर दें क्या हो रहा है यहाँ पर दिख रहा है आपको यह तो हमने दो साल का चेक है वैसी अब चार साल का चेक करूँ मैं और भी तरीका एकाद बता दूँगा वेट करू थोड़ा सा जिनको यह नहीं समझना रहा है मैं दूसरा तरीका भी बता दूँगा जैसे अभी चार साल को अगर आप मानते हो तो चार साल में क्या है इसकी एज अभी प्रेजेंट में चार साल है तो इसकी चार प्लस चार याने आठ हो गई मतला हम बोल सकते हैं वन बाइटू का इनका रेशियो था आफ्टर फोर इयर्स इसकी एज आठ हो गई आफ्टर और फोर इयर्स इसकी एज आठ हो गई इसकी जो है वो बारा हो गई लाई, मता हम यह बोल सकते हैं, चार से काटो, कि तो यह 2 हो गया, यह 3 हो गया. वह इसको हम कितने % से कम कर रहे हैं? 25% से आप इसको कम करते हो, तो कितना हो जाएगा यह? यह नहीं करेगा, परके देख लो, को ही नहीं सकता. जल्दी बताओ 25 परचेंट इसका कम करोगे वन का तो कितना हो जाएगा जोसको एक सेकंड रोपको एक डाउट आ रहा है मुझे कि जो रेश्यो दिया हुआ है हमको कायरा और रमेश का उसको डिक्रीस करने बोल रहा है 25 परसेंट से मतलब 1 बाइ 4 और 4 साल का डिफरेंस है यहां पर एक चीज को देखो दोस्तों फिर से बता रहा हूँ यह चीज में बहुत लोगों को नहीं समझ में आ रहा है यहां पर आपको बोल के रहा है प्रेजेंट डेज ऑप कायरा जो है वो चार साल ज्यादा है रमेश से मतलब का इसकी कायरा की जो एज होगी वो रमेश से अभी चार साल जादा है बंदब रमेश की जितनी भी एज होगी जैसे मालो की इसकी एज एक्स है और इसकी जो है वो एक्स प्लस फूर है अभी इनका जो भी रेशियो बन रहा है इसको बोल रहा है कि अगर हम 25% से डिक्रीस करते तो decrease करने के बाद जो इनकी age बन रही है वो कितनी बन रही है भई हम बोल सकते हैं कि यह जो है यह x प्लस 4 हो जा रहा है और यह जो है यह x प्लस 8 हो जा रहा है यही चीज बोला है आपको अभी इनकी 8 जो है प्रेजेंट की बात कर रहा है X और X प्लस 4 है यहाँ पर क्या हो जाएगा अभी 4 साल के बाद यह भी 4 बढ़ गया यह भी 4 बढ़ गया तो यह X प्लस 8 हो गया और हमको बोल रहा है कि इसके रेशियो को 25% से हम decrease कर रहे हैं तब यह value आ रही है equation solve करके X की value बताईए एक बार आठ बोल रहे हैं कुछ लोग यह से साब से तो यह गलत हो जाएगा फिर चार अंसर कैसे दे रहे थे पिर कर देख लेता है यहां पर साइड बें एक प्लस 4 में अच्छा चोटा सा क्वेश्चन यार बड़ा दिमाग ही ला देता है दोस्तों अगला एक क्वेश्चन वनाओ मैं एक बार इसका देख लेता हूं तक तक मुझे भी डाउट आ रहा है इसमें क्वेश्चन में और एक क्वेश्चन दे देता हूं आपको यह डियाई दे देता हूं तब तक इसको आप बनाईए मैं एक मेंट चेक कर लेता हूं उस्टो कि अगा ज़न दोटे आए कर दो कि अगा जब सा दो में एक कर दो दो आपको यहा ज़िया प्सका दो विबनाए कर दो दोटां ऊपको कर दो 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 एक बादिए झाल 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 इसको बनाते रहे हैं दोस्तों आंसर लिखते रहे हैं कमेंट में एक सब मैं explain करूँगा एक सब बनाते रहे हैं कमेंटा पॉड़े रहे हैं कर दते रहे हैं झाल को खचखे रहे रहे हैं आंसर नहां करूँगा अशना रहे हैं झाल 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 चली दोस्तों कमेंट दिखाओ स्टार्ट करते हैं इस डियाए को उसमें दोस्तों मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है उस्वेशन में उसमें यह डाउट लग रहा है जिसका भी बन गया बहुत अच्छी बात है कि चार आपने लेकर आया के हिसाब से अगर दिखा जाए तो एक क्वेशन बन रही ही क्वाडिटी को बना के बता नहीं क्या क्या कर रहा है लेकिन आंसर जो है वह एक्स का फोर आ रहा है मुझे बस एक चीज़ का डाउट हो रहा है जिसने भी फोर किया है अगर देखो रमेश की एज अभी फोर है तो यहाँ पर इनका रेश्यो टूबाइ थरी का है तो क्वेशन में बोला है कि रेश्यो को 25 परसेंट से हमको डिक्रीज करना है तो रेश्यो कहाँ डिक्रीज हो रहा है बोला है ना डिक्रीज कर रहा है तो मुझे थोड़ा सा डौट है चलो ठीक है होता है यार मुझ से नहीं बन रहा मैं सिंपल से यहीं बोलूगा मुझ से नहीं बन रहा मैं एक बर और इसको ट्राय करूंगा question को तो छोड़ते हैं तब तक इसको बनाते है time waste होगा वरना उमीद करता हो यह अभी तक आप लोगों ने इतने question solve किये होंगे जिनसे भी नहीं बना दोस्तों अभी धर ध्यान दिजेगा तो यहाँ पर क्या बोल रहा है the bar graph and table carefully and answer the question given below given below bar graph shows total number of calls in 100 received by 5 mobile तो 5 mobile company को कितने कितने call मिलते हैं यह आपको पूरा डिटा यहाँ पर दिया हुआ है आगे आपको क्या बोल रहा है नेटवर्क अमेंटेबल शोस पर्षेंटेज ऑफ पॉल्स received by female फीमेल ने कितने calls received किये हैं वो आपको यहाँ पर दिया हुआ है ठीक है और यहाँ पर percentage of calls received by females मन्दब अगर 75% calls female ने received किये हैं तो बचे हुए 25% जो होंगे वो males ने किये होंगे तो चलते हैं पहले question पे यहाँ बोल रहा है total calls received by male in company A and D तो A और D में males हमको निकालने हैं कैसे निकालेंगे 70 का 25% मन्दब 7000 का 25% आपको निकालना है तो 3500 का आधायने 1750 यह आगए males एक बड़ चेक कर लीजेगा मैं जो calculation कर रहा हूँ गलती हो सकती है मुझसे ठीक है उसके आद बोल रहा है कि D के भी आपको निकालने है so D के males कितने निकलेंगे भी D के 40% आपको निकालना है तो 9400 का 40% कितना हो जाएगा 9400 का 40% निकालने के लिए 2 by 5 करना होगा तो 5 से इसको काड़ देते हैं एक आठ चालिस फिर आठ चालिस 188 इंटू करोगे तो 8 गुना सोला 1 कैरी 8 गुना सोला 2 और 1 3 376 मन्दब 3760 3760 ठीक है ये निकल गया हमारा A और D का सही है इसके बाद आपको क्या बोल रहा है and calls received by female in company B and E तो B और E के female आपको बताने तो B और E के female अगर आपको निकालने तो क्या हो जाएगा भी इसका 58% और E का कितना हो जाएगा 35% तो हमको इसका क्या बोला था तो हमको total करना है पहले इन दोनों को total कर देते हैं दोस्तों तो 1750 इसमें एड़ कर दो 0 हो गया 6 5 11 11 7 14 15 11 11 14 4 और 5 5 5 10 ये तो males आगए अब female निकालते है पूरा calculation वाला डियाई है और कुछ नहीं है इसमें पूरा multiplication करकर के फटाफट निकालते जाना है बस पर क्या है ठीक है देखते है आंसर क्लास के बाद percentage of calls received by females B का और E का 65 का हमको निकालना है 58% मतलब 65 into 58 करना है हमको ठीक है और यहाँ पर E का कितना निकालना है 35% निकालना है मतलब 64 का हमको 35% निकालना है कितना कितना आ रहे है दोस्तों जल्दी बताईए सिर्फ आपको यह दोनों निकालना है जो value आगईगी इसमें add कर देना आपका answer आ जाएगा तो चलो मैं भी कर देता हूँ खोड़ा बहुत calculation 8.444 carry 8.484.52 8.252 carry 6.5.30 7.7.7.7.0 इसको करते हैं multiply 5.20.0.2 carry 6.5.30.2 32.3.8.4.12 192.4.9.3.12 2.2.4.0 0.7.4.11.1 carry 7.2.9.10.5.15 carry 5.3.8.9.10.11 11.520 20 या आपका answer सही है सभी का चलिए next question में क्या बोल रहा है find difference between total calls received by mail in company C and E तो C और E के आपको mail निकालने है तो C का 20% निकालना है और E का आपको 65% निकालना है ठीक है and total call received by female in company D तो D के female निकालना है तो D के female कितने है भी 60% इसका 60 निकालना है तो 62 इंटू 2 करोगे तो कितना हो जाता है 6 दूना 12 और 4 याने की ठीक है इसका 55% निकालना है तो इसको multiply कर लेते है 65 इंटू 64 और यार इसका एक तरीका होता था मल्टिप्लाइ करने का भूल गया मैं खैर ऐसे ही करना पड़ेगा चले और इसका भी multiply कर लो 26 चॉक 24 दो केरी 69 चॉवन और दो चपन 5640 उसको करो कितना रहा है अब भी तो इसको आधा करो तो आसान हो जाएगा पर मैं normally कर देता हूँ और नॉर्मल भी स्पीड बहुत अच्छी है पांचोग 22 करी 65 32 32 24 26 36 और अर्टिस 0 6 8 3 11 4 1 6 0 4 1 6 0 0 6 14 से करी 4 5 24 और 56 का डिफरेंस 240 ही आपका आंसर पड़ा पड़ केल्कूलेशन करते जाहिए तो मेरे से जादा जल्दी आप लोगों का होना चाहिए क्योंकि मुझे एक्जाम नहीं देना है मांदब मुझे एक्जाम क्वालिफाइ नहीं करना है आपको करना है तो मेरे से जादा स्विड आपकी होनी चाहिए जल्दी पताईए ratio between total calls received by female in company A A की female याने इसका 75% निकालना है ठीक है to total call received by male in company B तो male company B के कितने है 42% इसके इनका ratio निकालना है तो यहाँ पर दोस्तो ratio निकालते समय मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ जो continue classes देखते हैं आपको multiplication करने के ज़रूद ने सीधा काटो पिटो आपका answer आजाएगा तो इसको निकालो कि कैसे 75 into 70 divide by ये 65 into 42 बस आपको ऐसा करना है 5 से इसको काटोगी ये 13 हो जाएगा 5 से इसको काटोगी ये 15 हो जाएगा ठीक है उसके बाद देखो 3 से अगर इसको काटेंगे तो ये 5 हो जाएगा फादा से इसको काटेंगे तो ये 5 हो जाएगा 5 5 25 और 13 आपका answer ये बन जाएगा next question पर चलते है इसको बनाईए आपनों जल्दी से ये शुरू का छुप रहा है थोड़ा सा calls received in company app is 40% more than total अच्छा if बोला यहाँ पर if calls received in company app is 40% more than आप लोग बनाओ पहले फिर मैं समझाता हूँ प्राइ करो पहले क्योंकि ऐसा एक्जाम में आता है एक्जाम परश्चन अभी भी तुम रमेश का एरक पीसे पड़े हो यारभी कर दय है को क्वबड़े है नाध इसाϊ दाय है झाल झाल चलिए आंसर आ रहा है यहाँ पर डी आंसर दे रहे हैं कुछ लोग देखें दोस्तों यहाँ पर क्या बोला है इफ कॉल रिसीव इन कंपनी एफ तो यहाँ पर कंपनी आफ तो दी नहीं है अगर बोल रहा है एफ कंपनी में 40 परसंट ज्यादा होगा किस से मोर दें टोटल इन कंपनी ए तो ए में फीमेल कितनी रिसीव कर रही है बही 70 इंटू 75 इस 70 में 75 परसंट फीमेल है तो मल्टिप्लाइ कर देंगे तो निकल जाएगा ठीक है तो इससे 40 परसंट ज्यादा एफ में तो 40 परसंट ज्यादा है मतलब इसमें 40 परसंट ज्यादा क्या होता है साथ आगे आपको बोल रहा है इतना है तो अगर 64% फीमेल है तो 36% मेल होंगे तो इस वेल्यू का आप 36% निकाल लो इसी निकालेंगे 25 से काटोगे 4 25 से काटोगे 3 4 से काटोगे हो गया 9 5 से इसको काटेंगे हो जाएगा 14 42 9 7 63 3 2 6 4 3 12 6 2 12 6 24 और एक पच्चिस 6 4 6 2 यह आरे मेल्स उसके बाद बोल रहा है कि D के भी आपको मेल्स निकालने है तो D के मेल्स कैसे निकालोगे भई 94 का 60% 6 4 2 2 केरी 6 9 4 1 और 56 5 6 4 0 तो 5 6 4 0 मेट 2 6 4 6 सही है कुछ गलती तो नहीं है दोस्तों एक पर देख लीजिए Company F में प्रापकुल कॉल Company A में महिला द्वारा प्रापकुल कालों से 40% अधिक है कुल लिब्रेटी आई है लग तो वही रहा है 35 D आंसर आ रहा है 32 हाथ मैंने D ओके मैंने यहां पर 60% निकाल दिया रहा है मैंने female निकाल दिया हमको क्या बोला है male बोला था ठीक है मैंने यह गलत निकाल दिया है 40% निकालना था 40% निकाल देते हैं 40% अग इसको निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 9.36, 4.16 36, 37, 16 36, 37, 16 37, 60 पर अभी भी कुछ गड़बढ है यार इसमें कुछ गड़बढ है फिर तो पर बेन पाइंड एवरेज नमबर अच्छा एवरेज पुछा है पर एवरेज भी कैसे चलो देखते हैं 0, 6, 14, 1 कैरी 37, 14, 1 कैरी 5, 3, 8 और 1, 9 पर क्या गड़बढ है यार मेरे से 26, 46, अच्छा इधर के में लिए हैं और इधर के 37, ठीक है मैं इसमें कर रहा हूँ गलत कर रहा था दोस्तु मैं इधर एड़ करना था उसको 37, 60 को ठीक है अब आ जाना चाहिए तो यह हो गया 6, 6 का आधा करोगे 3, यही वाला आपका आंसर बनेगा खतम, पूरा करनेक ज़रोती नहीं है कुछ लोगों को लगता ऐसा तो फिर वो भी हो सकता है तो कर सकते हो पूरा तो 6, 6, 4, 10, 0, 1 कैरी 7, 7, 14, 4 हो गया तो 32, 3, 2, 5, 4, 1, 6 हो गया तो 32, 3, यह आपका आंसर बनेगा ठीक है, मैंने क्या-क्या गलती की इसमें बता देता हूँ एक बार किसी को confusion हुआ तो सबसे पहले तो मैंने यह D का female निकाल दिया था 60%, मुझे निकालना था 40% और जो पहले से आप टोटल करके रखा था उसमें मैं टोटल कर रहा था, वो नहीं करना था, मुझे इधर add करना था, क्योंकि यह यह निकल लेते हमारे F के mail ठीक है, तो हमारा आंसर आएगा 323, चलो, आगे चलते अब next question, A, C, E मिलाकर पुरुषद्वारा प्राप्त कालो की कुल संख्या ग्यात कीजिए, A, C, E मिलाकर पुरुषद्वारा, A, C, E दोस्तों हमने इसमें से बहुत सारी values तो पहले ही निकाल ली है, तो आप लोग बता दो भई इसमें से, मैं तो लिख के रखा नहीं हो, आप अगर लिख के रखे हो तो जल्दी से उनका तीनों का टोटल बता दो, कितना आ रहा है कैसलेट है, इसके बाद, जो लो देखते हैं कैसलेट पढ़ते हैं इसके बाद दोस्तों थोड़ा शेयर कर दीजाए आर सेशन को करीव 900 से 700 पर आ गया हैं लोग 100-200 भाग गया है पेशन्स नहीं है लोगों के अंदर एक question में फसते नहीं है कि लोग भाग जाते हैं मेंस में क्या होगा, मेंस में तो एक एक घंटे फसे रहते हैं कि किसी कुष्टन में काफी लोग का ये भी कहना होता है आप खुदी question बनाने में फस जा रहे हो तो हमको क्या सिखाओगे ऐसे लोगों को मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज बोलना चाहता हूं कि दोस्तों मैं class के पहले सारे question पहले से बना कर भी आ सकता हूं करते हैं बहुत सारे teachers पहले से बना कर आ जाते हैं इसलिए फसते नहीं है तो मैं वैसा नहीं करता लाइव बनाने का मज़ा ही अलग है पहले से बना कर आ गए और उस फिर उसको बस यहाँ पर छाप दिये तो क्या मतलब इसमें आपकी क्या understanding बढ़ेगी ब्रेक कर देंगे दोस्तों आधे पॉन गंटे में एक लास को जल्दी इसका आंसर दो बस 7150 चलो चलते आगे चलो यह है दोस्तों कैसलेट है क्या यह कैसलेट है पर इसको बनाने का जगा नहीं दिया गया है इस कैसलेट डियाई को बनाई है जल्दी से solve हो जाए तो done लिख दीजिएगा 3-4, 4 मिट का समय है सकते और है जल्दी से क्या संय है जल्दी झाल यह है जलते है और है यह झाल्य मैंजा है झाल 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 अजिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि साल हो गया होगा इसमें अजिए आप रहा हूँ चली इसमें आप रहा हूँ चली इसको बनाते हैं दोस्तों questions बग रहा हूँ अगर अपने बना लिया तो question बनी जाएंगे कितने लोगों से नहीं बना जल्दी से no लिख दे ख़टा पट पथा चलना चेह कितने लोगों से solve होगी कितने लोगों से नहीं हुआ है केसलिट समझ में नहीं आती आएगी आएगी वेट करो थोड़ा सा जन्दी से नो लिखे पहले तो जितन से नहीं बना है देखो बोल क्या रहा है टाटा मोटर्स अ कार मैनुफेक्चिरिंग कमपनी मैनुफेक्चर अनली टू ब्रेंड्स ऑफ कार्स ए और इंड यह दो हजार अठार है तो आपको बोल रहा है कहां के अजयर कई से कर दे रही है तो इसने दो टाइप की कारे बनाई है कार है ए और बी दो हजार अठारा में और दो हजार उन्निस में तो सबसे पहले तो टेवल बना लीजिए अब क्या बोल रहा है दोस्तों आगे देखिए आपको बोल रहा है इट इंट्रोड्यूजड न्यू ब्रैंड ऑफ कार सी अच्छा सी भी है तो इसमें या पर इन पार्टिशन कर देते हैं ए बी और सी तो बोल रहा है दे नंबर ऑफ कार्स ऑफ ब्रैंड ए और देट ऑफ ब्रैंड बी नहीं यार ऐसा नहीं है मैं गलत पढ़ा हूँ एक मट रुखो या बोल रहा है ओनली टू ब्रैंड ऑफ कार्स ऑफ ए और बी इन दे यर दोहजर अठारा मतलब 2018 में सी वाला नहीं है ऐसा बोला है मेरे ख्याल से आगे पढ़ेंगी तो पता चल जाएगा अब क्या बोल रहा है आगे अगे बोल रहा है आगे इन दोनों का रेशियो 5 इस तो 6 का है इन दोनों का रेशियो 4 इस तो 3 का है अब क्या बोल रहा है आगे इन दोनों का रेशियो 4 इस तो 5 का दिया गया है आगे बोल रहा फर्दर दोनों अब क्या बोल रहा है मतलब ये दोनों मिला कर 60 परसेंट होगा बस ये आपको निकालना था अब क्वेशन बनाने बुड़ेंगे तो अलवा था यार इसमें क्या नहीं बना इसका क्वेशन देखते हैं चलो क्या बोल रहा है अगर ये वाली वैल्यू फाइंड करनी है जल्दी करके बताओ बड़ा सिंपल है बहुत सिंपल है देखो कैसे होगा पंद्रा सो अगर पांच यूनिट है तो छे यूनिट कितना अठारा सो अब अठारा सो अगर चार यूनिट है क्यासे गाना लगाना बस अठारा सो को चार से डिवाइड करेंगे पांच से मल्टिप्लाय करेंगे इसको डिवाइट करोगे, तो 9, 4500, 4500 इंटु 5 करेंगे, तो 45, 25 हो जाएगा, याने कि यह हो जाएगा आपका, 250, ठीक, इसको कैसे निकालेगे, पंदरा सो अगर 4 यूनिट है, तो 3 यूनिट कितना, 1500 अगर 4 unit है तो 3 unit कितना कि रेशु मैंने हर जगा कि लिग दीए ना ऐसे 500 अगर 4 unit है तो 3 unit कितना कैसे निकालोगे duvaide by 4 multiplied by 3 4 से जब इसको divide करोगे 7500 का अधा कितना होता है 375 375 को 3 से multiply करोगे तो 9 और 220 1125 आज़ाएगा यहाँ पर अब ये दोनों को add करो तो कितना हो गया 23375 ये अगर पूरा 60% है तो 40% कितना तो 3 से इसको काटेंगे 1, 1, 2, 5 multiplied by 2 यानि 2250 ये आपका answer 2250 ठीक है 1500 कहां से आया सयाली जी 1500 यहां से आया अगर वो 1500 है तो ये आया तो ऐसी हर question में अलग-अलग data देगा और आपको हर बार अलग-अलग निकालना पड़ेगा जैसे एक question और करवाता हूं बाकी तो फिर आप बना लोगे what is the percentage increase in the total number of cars of all the brands manufactured in the year 2019 when compared to the total number of cars of both the brands manufactured in the year 2018 approximately 2018 में जितना भी उसने बनाया है फिर सेबर पड़ो क्या बोले what is the percentage increase in the total number of cars of all the brands manufactured in the year 2019 when compared to total number of cars of both the brands manufactured in the year 2018 आपको बोल रहा है इसका percentage increase इसमें तीनों के कितना होगा यह आपको पुछा है 2-3-Y अरे बैस आपको देखो कैसे करते हुए यार एक दाम आपको बुलाई यह वाली value अगर 60% है तो 40% कितना हम को यह 40% निकालना है न तो यह दोनों मिला कर 60% है हमने यह दोनों को add किया 3375 आ गया तो अगर यह पूरा मिला कर 60% है तो 40% कितना तो भाई इसको जब बीच से काटे तो यह 3 और 2 होता है तो मैंने direct card की ही लिख दिया था कर संक्षाए तो 50% कितना चरुब यह जब गयान रे pengवार 33、早ई झाल क्र दो 12.com रही प्भक्षाए चल से प्पूस पढहिंbug प्रहभब जास कितना आरी आवाज देखिए तो यहाँ पर क्या कर सकते हो दोस्तों आप इन दोनों को मिला कर बताओ कितना भी 15 और 18 33 हो जाता है 3300 यहाँ पर है इन तीनों को टोटल करके देखो कितना हो जाएगा तो 3300 से 5600 चथेसे तो कितना इंक्रीज हो रहा है वही माइनस करके निकालो कितना इंक्रीज हो रहा है 5232 2325 बढ़ा है ऐस कमपेर तू 3300 multiply by 100 2 0 से 2 0 कट गया इसको solve करो जल्दी से कितना परसंट आएगा 3.3 3.3 70 क्या सपस आए गई है कैसे किया मैंने देखो इसका 10 परसंट कितना होता है 3.3 और 33 से 23 जो है वो एप्रॉक्स 10 कम है तो 3.3 को मैं 3 बार multiply करूंगा 3.3 को मैं 3 बार multiply करूंगा 30 से multiply करूंगा तब जाकि ये 10 होगा जीरो बात का बात में लगा लेंगी तो ये 3 बार multiply करूंगा 30 कम करना पड़ेगा आपको 100 में तो ये 70 क्या सपस आएगा ये आपका answer value नहीं है इसकी रुखसार अरे तो value तो question में देगा ना कैसे कर दे रहे हो value तो question में देगा ना आपको वो तो हर question में अलग value देगा यहाँ पर भी अलग दे सकता है तो depend करता है वो तो question के ऊपर ऐसा थोणी नहीं की value नहीं दिया तो answer नहीं आएगा आपको ratio अगर बता दिया value change होगी तो आप change करकर करके बना सकते हो उसको अब जैसे इस question को देखो क्या बोल रहे है in the next year that is in the year 2000b Tata Motors want to increase its car manufacturing capacity by 35% compared to the previous year but it doesn't want to make any changes in the number of cars manufactured in the previous year of any brand therefore it introduced a new brand D suppose Tata Motors had manufactured total number of 1200 cars of brand C in the year 2019 then it in the year 2020 how many cars of brand D should it manufacture तो ये आपको दोस्तों यहाँ पर देखो data इसने बता दिया है खाने के लिए time दो खतम करेंगे बस थोड़ा सा और जेल लो थोड़ा सा इतना जेल लो थोड़ा और जेल लो बस खतम करते हैं फिर तो यहाँ पर आपको क्या बोला Tata Motors Manufactured total number of 1200 cars of brand C in the year 2019 मतलब इसने data change कर दिया तो अब आपको क्या करना है भी यहाँ पर ये देखो चलते हैं पीछे कहां गया ये इसमें चलते हैं ये सबको मैं erase कर देता हूँ ये जितना भी value है ने यहाँ पर ये सबको हम erase कर देते हैं इसमें data आपको हर question में अलग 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 data देगा इसके according आपको पूरा data निकालना है इसका पूरा total करना है उसका 35% आपको बढ़ाना है चीक तो पूरा निकालने की ज़रोत नहीं है कैसे अगर ये 1240% है तो पूरा 100% कितना मतलब पूरा ये कितना तीन हजार आप यो प्री लेवल है तीन हजार अबर तीन हजार से 35% बढ़ाना है तीन हजार का 35% कितना होता है एक हजार पचास ये आपका अंसर हलवा क्वेशन दिखने में बड़ा है पर है हलवा समझ में आया ताफी लोगों को नहीं आया होगा मैं फिर से बताता हूं आपको इसने आपको क्या बूला यह तो हमने वह कैसलेट को पढ़के हमने यह तो पहले ही बना लिया था अब उसने बोला क्या है मैं पहले क्वेशिन को समझाता हूं आपको ताफी लोगों को समझ महीं नहीं पूछा क्या है वो क्या बोल रहा है कि ना जो ये company है Tata Motors इल लोग क्या चाह रहे हैं कि ये लोग 2020 में अपना 2019 का जितना भी कार इल लोगों ने बनाई है इससे हम 35% और ज्यादा कार यहां पर बनाएं लेकिन वो ये नहीं चाहते कि type A, type B और type C की कार जो पिछले साल बनी थी उसको हम बढ़ाएं वो उतनी की उतनी बनाएंगे वो लोगो लेकिन 35% वो जो बढ़ाना चाह रहे हैं तो वो 35% नए type की कार यानि की कार D वो बनाना चाह रहे हैं तो अगर आपको ये पता चल जाए कि 2019 का टोटल कितना है तो आप उसका 35% निकाल दो उतना D वाली कार बनाएंगे वो लोगो आया ना तो आपको सीधा सीधा बोल दिया कि अगर C ने 2019 में 1200 कार बनाई थी तो D का बताओ कितनी D कार होगी तो अगर चालीस परसेंट है तो आप पूरा 100% निकाल लो ना 2019 का पारा सो अगर 40% है तो पूरा 100% निकाल लो ये आगया 3000 अब इतनी अगर कार 2019 में 3,000 कार बनी है और बोल रहा है कि टोटल कार्स का 35 परसेंट वो बढ़ा रहा है और वो पूरी 35 परसेंट नई टाइप की कार है D तो आपको D बताना था इसका 35 परसेंट बता दो एक हजार पचास आगे हलवा कोश्चन देख दम देखने में बड़ा नाम बड़े दर्शन छोटे ठीक नेक्स्ट क्या बराएं इफ अन दे ये यर 2019 तो टारा थारा हजार कार्स वर मैनिफेक्चिर्टर बट टोटल नमर ओख कार्स मैनिफेक्चिर्टर इन दे ये 2019 तो इस क्वेश्चन में क्या बोला है दोस्तों इफ इन दिया 2019 टोटल अठारा हजार कार्स वर मैनिफेक्ट्ट्र हुई है लेकिन सी जो है वो सिर्फ परसेंट होगा इंस्टेट ऑफ चालिस परसेंट ठीक तो यह देखो डेटा तो हमारे यही रहेगा इसको डेटा को पूरा मैं यह सब हटा देता हूँ क्योंकि हर क्वेश्चन का डेटा जो है वो अलग रहेगा और अलग अलग आपको निकालना है सेम सेम चीज़े नहीं ले लेनी है ठीक है सिर्फ परसेंटेज रिश्यो में पू यह लोग मैनिफेक्चर करते हैं ठीक है वो टोटल 18,000 मैनिफेक्चर करते हैं मैं बता रहा हूँ देख लिए मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन क्या था 2019 में यह तीनों मिला कर यह लोग कार 18,000 मैनिफेक्चर करते हैं लेकिन यह 40% ना होके अगर यह 5% होता इस पूरे का तो एका दोहजार ठारा और निस मिलाकर यह वैल्यू कितनी होगी टोटल आपको यह बताना है यह जो वैल्यू होगी नहीं दोनों मिलाकर यह आपको बताना निकाल लिए कि सोचो निकालो कि सिंपल एकदम हलवा है कि इतना फोन आता है यार कि अप्या गजय कि इतना यू नहीं दोल ओदिकालो आता है कि एकि जए बताना यह उावी पrióता है यह हुआर वैक यह बताना है कि इतना लिए लगजार वावी वैंद्वाबर्यू अगर ये तीनों मिला कर अठारा हजार कार्स बनाते हैं पर ये जो C है वो C 40% ना होके सिर्फ 5% होगा तो आपको ये दोनों का वैल्यू बताना है एड करके निकालना था 8,550 कुछ लोग बता रहें देख लेते हैं भई आंसर कितना है इसमें तो 8,550 तो नहीं है और क्या बता रहें ये एक आंसर दिख रहा है मुझे कमेंट में ये आंसर दे रहें कुछ नहीं मनदब सहीं है तो चलो मैं बता देता हूं कैसे बनेगा तो यहां पर देखिए दोस्तों करना क्या था आपको बुले ये 18,000 है तो सत्रह हजार एकारट बचा वह नौशो तो इसको दिए दिया दिए तब सत्रह हजार एकारट बचा अब ये दोनों का रेशो आपको पता है कितना ही है दोनों का रेश्य ये दोनों मिलाकर 60% है शोLE कर देखिए रेशो कंबाइन करना पड़ेगा ऐसे मैं अगर मैं इसको बोल दूँ कि ये पांच चौक बीस है ठीक है एक तरफ से चालू करते हैं देखो अगर दोस्तों हम इसको यहाँ पर बोल दें कि ये वाली जो वेल्यू ये ट्वेंटी है वही पांच को अगर मैंने ट्वेंटी बनाया मतलब चार गुना किया तो इसको भी चार गुना करना पड़ेगा 24 चार को मैंने कितना गुना कर दिया वही चार को मैंने पांच गुना किया तब जाके 20 बनाये तो इसको भी पांच गुना करना पड़ेगा मतलब ये बन जाएगा 15 अब अगर 6 को मैंने 4 गुना किया है तो 4 को कितना गुना किया है 4 इंटू 6 किया हूँ इसको भी इंटू 6 करना पड़ेगा इंटू 6 करोगे तो कितना हो जाता 6 पंचे 30 यह हो गई 30 तो यह मैंने ratio पूरे combine कर दिये मतब एक साथ merge कर दिये अब अगर मैं देखूं दोस्तों कि यह 15 यूनिट और इस 30 यूनिट मतब 45 यूनिट की value जो है वो इतनी है तो जो दिया है उसको उसी के ratio से divide करते है और जो निकालना है हमको 15 और 20 यानि 35 निकालना था तो इससे multiply करेंगे 5 से काटों के 7 हो जाएगा 5 से काटों के 9 हो जाएगा 9 से इसको काटने 9 एकम 9, 9, 9, 81, 0, 0 7 से multiply करेंगे 9, 7, 63, बचा 6 7 एकम 7 और 6, 13 तो 13 और ये 200 यानि 13, 300 ये हमारों बनेगा answer नाम बड़े दर्शन छोटे तलवा question सही है काफी लोग नहीं कर पाए होंगे तो आफी लोग सोचने होंगे आपरे क्या question भूश है नहीं समझ में आ रहा है लेकिन है कुछ भी नहीं बड़ा simple था बस ratio combine करना था आपको एक बर मैं फिर से ratio combine करने का तरीका बता देता हूँ मैंने कैसे किया है देखो हमको क्या पता है इन दोनों के बीच का ratio कितना है चार और तीन का है इन दोनों के बीच का ratio कितना है पांच और छे का है किसी भी एक जगह से आप start करो किसी भी एक जगह से जैसे ये चार और तीन है तो यहाँ पर ये पांच होना चाहिए था मतलब 24 बना दो इसको, ठीक, अब इस 4 को अगर मैं 6 गुना किया हूं, तो इसको भी 6 गुना करना पड़ेगा, क्योंकि ratio का मतलब क्या होता है, एक तरफ multiple कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ भी करना पड़ता है, 4 को अगर 6 से multiply कियें, इसको भी 6 से multiply कर दो, यहाँ पर भी देखो, 4 को 5 से multiply करके 20 आया है, तो इसको भी 5 से multiply कर दो, 15 आ जाएगा, अब यह दोनों की value मिलाकर 45 है, 30 और 15, 45, तो जो निकाला था हमने, 17,100, वो अगर 45 unit है, तो हमको यह दो बताने थे न, तो 20 और 15 कितना होता है, 35, 35 से multiply कर दो, रेशो का गाना लगा, वांसर आ जाएगा, तो खतम करते हैं दोस्तों, बस एक last question बचा है, नहीं, एक यह बचा हुआ है, इस इन दे य यर 19, 2019, 1200 cars of brand B were manufactured, then find the sum of the total number of cars of all the brands manufactured in a year, 2018 and 2019, तो आपको बोल रहा है कि 19 में अगर बी बाला जो है, यह आखरी कर लेते हैं, इसके बाद पर बंद करेंगे, आपको बोल रहा है है यहां पर, वह वाली क्लास नहीं होगी अभी YouTube banking वाली क्लास नहीं होगी ठीक है काफी लोग सोच रहे होगे एक बज़े क्लास नहीं होगी कि काफी थकान हो गई है मुझे खड़े खड़े और पैर वगर दर्द हो रहे हैं तो मुश्किल है अब क्लास लेना भले इसको बोलोगे तो आदा गंट और पढ़ा दूंगा यहां पर और नहीं हो पाएगा खासकर ब्रेक लेने के बाद तो यहार और नहीं हो पाएगा तो यहां पर दोस्तों आपको बोला है कि बीने अगर 2019 में यह सब भी खटा दो इसको कुछ नहीं है यह सब भी हटा दो यह भी हटा दो किक यह सब मैं erase कर देता हूं यह हो गया यह हो गया यह हो गया यह यह इस centre कि अगर बीने 2019 में 1200 कार्ष्स बनाई है कर LOU तो टोटल बत झाल झाल अरे बैटरी नहीं खता मैं दोस्तों मैं श्याद म्यूट में बोल दिया था मैं एक बार क्वेश्चन फिर से बता दे रहा हूं जाया यार दिमाग काम करना बंद कर देता है वता है एक समय के बाद कंटीनियू क्लास लो तो यहां पर देको बोला है बारा सो कार्स अगर ब्रेंड बी की अगर बारा सो कार्स बनी है 2019 में तो आपको 2018 और 2019 का टोटल नंबर अफ कार्स बताने चलो बनाओ जल्दी से थोड़ों मैं बैठ लेता हूँ कि हैं कि यह है वो अभी न अर्थमेटिक बनाएंगे देखते हैं पेशेंस लेवल कि इसके अंदर कितना है दो चार अर्थमेटिक क्वेश्यंस दोस्तों अभी करेंगे इसके बाद ज्यादा नहीं करेंगे दो चारी बनाएंगे क्योंकि मेरा भी दिमाग काम करना धीरी धीरी कम होते जा रहा है रेस्ट की जर्वत है नाश्ता वाश्ता करना पड़ेगा जाके इन 5166 दे रहें आंसर 4760 भी आ रहें आंसर चलो तो यहां पर देखे दोस्तों यह 1200 इसका दिख रहा है तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि 1200 अगर 30 यूनिट है 1200 अगर 30 यूनिट के बराबर है तो यह 15 यूनिट जो है यह 600 होगा 20 unit और 24 unit दोनों को एक सांद निकाल लेते हैं तो 20 और 24 कितना हो गया 44 हो गया 44 से इसको multiply कर लो जो दिया है उसको उसी के ratios डिवाइड करते है जो निकालना है उसे multiply करते है 00 कट गया 3 से 4 0 40 से इसको multiply करो 4 14 4 14 यानि 176 1760 अब यह 1760 जो है यह तो भई यहां का आगया यहां 1200 और 600 अठारा सो तो आपको पता ही है तो भई अगर 12 और 6 यानि 18100 अगर 60 परसेंट के बराबर है तो यह 40 परसेंट कितना यह 2 यह 3 तीन से यह 6 6 दुना 12 तो बस अब सब को एड़ कर दो बाराद दुना 24 24 और 6 3,000 और 174760 आपका आंसर बनेगा 4760 आपका आंसर बनेगा यह आपका आंसर बनेगा तो देखते हैं भी अर्थमेटिक कौन कौन सा बजीगे शूरू से देखते हैं जो उसनों को पॉस्टिन छूड़ गे होंगे कुछ लेमिटेडी कुश्शन कराऊंगा यह तो हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया इसको इसको अ इसको बना सकते हैं चलो बनाओ तो इसको जल्दी से झाल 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 जादू नंदन 17 एक्जेक्ट आ रहा है या एप्रॉक्स आ रहा है जो भी 17 आंसर दे रहे है एक्जेक्ट आ रहा है या ऐप्रॉक्स आ रहा है कि मेरा कुछ और आ रहा है एक बार confirm कर दो भी झाल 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 चलिए दोस्तों 24 कैसे ले आ रहे हो यार देखो मुझे ये बताएं मेरा तो 16.something something कुछ आ रहा है मेरे हिसाब से जो मैं कर रहा हूँ देखते हैं तो question में क्या बोले था price of raw material has gone up by 15% मतला मान लो भई पहले 100% था 100 रुपय था अब 15% से बढ़ गया मतलब 115 रुपय हो गया चीक है आगे आपको क्या बोल रहा है labor cost has also increased from 25% of the cost of raw material तो 30% of the cost of raw material मतलब पहले जिस जो वो था क्या बोलते है raw material का price था उसका 25% देते थे labor को तो इसका 25% मतलब 25 रुपय देते थे labor को total हो गया 125 रुपय अब यह 25% से बढ़कर 30% हो गया मतलब हमको इसका 30% निकालने तो इसका 30% कितना होता है कितना हो जाएगा इसका 30% ग्यारत या 33, 34.5 तो total कर दो भई इसको इनका total कितना हो जाएगा 30, 40, 49, 149.5 तो आपको बोल रहे है कितना कम करना है कितना कम करना पड़ेगा अपने raw material को कितना percent कम करना पड़ेगा देखो मैंने कैसे किया था मैंने ऐसा कुछ किया था है प्रॉक्स अगर निकालना है तो यूट पॉइंट पॉइंट तो आप हट आ सकते हो इधर भी दस मनिटिपलाई करो इधर भी दस मनिटिपलाई करो दोनों कट जाएगा पॉइंट आब धर जाएगा ठीक है तो ऐसे या इसको पांट-पांट से कट हो देशा सोला पॉइंट चालिस या साड़े सोला के आसपस कुछ आ रहा है मेरा कि आप एक बाद चेक करो आपका कितना रहा है कि मेरे सबसे अंसर सही है कि prize of raw material में reduction पूछ रहा है हाँ तो तन्य तो price of raw material में ही तो होगा ना reduction और प्रॉक्स निकाला है हमने बस और कुछ नहीं है क्योंकि हमने जो भी value मानी है हमने क्या किया है लेबर को इंक्लूड किया हुआ है लेबर कॉस्ट भी तो उस प्राइस के हिसाब से बढ़ रहा है अगर यहां पर इस रोम अटिरियल के हिसाब से प्राइस बढ़ रहा है तो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा उतना एक्स्टीन पॉइंट सम्थिंग सम्थिंग कुछ आएगा ठीक है और क्वेशन बनाएं कि छोड़ें अब यह एक बना लो तो यार बस करें चालो खतम करते हैं यह क्वेशन बस कर लो करना है तो मैं भी बना लेता हूं इन लेफ्टिन 3 चंड़ेट A, B, A, G, A get 50 % more votes than B बदाद में 2-7-8-3-8 isa बदाद में 5% more votes than C and the number of voters on the voting list कर लें तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बैल आइक२ को प्रेस कर लीजिएगा अने कडमी प्लस का अगर आप सब्सक्रेपशन लेना चाहते दोस्तों, AL10, ये code इस्तमाल कर लीजे, 20% off चल रहा है,